दोस्तों मैं वो सूरज और स्वारत करता हूँ आपका आपके अपने चनल देशी पड़ागुपे आज की वीडियो बहुत अस्पेसल होने वाली है आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं नीतु मैम की बुक से जो वोकेबलरी का सेक्षन है उसमें टोटल जो है 722 वर्ड है और इसको हमाज कवर करने वाले हैं और 722 वर्ड को जो है हम बिलकुल निमोनिक तरीके से लाइफटाइम के लिए याद करने की कोसिस करेंगे और इसे हमेशा याद रख पाएंगे ऐसा हम क्या करेंगे वो आगे आप वीडियो में देखेंगे देखेंगे इसकी वीडियो में पहले भी बना चुका हूँ एक बार लेकिन उसमें बहुत सारी जो है बहुत सारे ऐसे वर्ड हैं जो मैंने छोड़े हैं जिसका नहीं करा पाया मैं और इसमें जो है बहुत सारी improvement मैंने करे हैं इस video में बहुत सारी words जो है उनकी maximum words की जो है मैंने निमोनिक बनाने कोसिस की है और आपको करना क्या है अब पहले एक मेंड मेरी बात सुन लेंगे आपको जो है इस video को देखना है पहले complete continue इस video को देखना है आपको पूरा खतम कर देना है जितने भी घंटे की वीडियो बने चार घंटे या पांच घंटे की वीडियो बनेगी आपको यह पूरी देखनी है और उसके बाद देखने के बाद ठीक है आपको कमेंट करना है कि हां मैंने वीडियो देख ली complete कर ली मैंने वीडियो उसके बाद जो है मैं इसकी pdf जो है upload कर दूंगा टेलिग्राम पे आप वहां से जो है pdf डाउनलोड कर लेंगे और pdf डाउनलोड करने के बाद जो है अप उसका अगर बेइड का मतलब क्या होता है तो डी ग्रेड देखो वर्ड है क्या डी ग्रेड आपने देख्यों ओक्रेडि अब रतो क्या होता है तो ओक्सक्राशी पढ़ा होगा मैत मैतumbledales क्या होगा मैत जी अब पढ़ना है base, hypotenuse और perpendicular, तो base का मतलब क्या होता है, अधार, यानि तला, नीचे का पार, मतलब नीचा दिखाना, अगर आप किसी को base पे ला रहे हो, जमीन पे ला रहे हो, मतलब आप उसको क्या कर रहे हो, नीचा दिखा रहे हो, तो base का मतलब क्या हो जाएगा, degrade करना किसी को तो ये word आपको याद हो गया, चलिए, second word देखेंगे, second word में है abass, अब इसमें abass था और इसमें abash है, और इसका मतलब होता है, किसी को embarrass feel करवाना, embarrass का मतलब होता है, हम बोलते हैं आना, कि बहुत जादा embarrass feel हो रहा है, मैं सर्मिंदगी महसूस हो रही है, लज्जा आ रही है embarrass feel हो रहा है, तो abass में एक word देखों, यहाँ पर आ रहा है, b, a, s, h, ठीक है, abass, अगर मैं इसको ऐसे, ज्यान देखें, सुनिए, a, starting का word क्या है, a है, फिर क्या है, b है, और sh, ठीक है, और sh है, तो अब आप यहाँ पर देख पा रहे हो, अगर यह दोनों word में, अगर आप को difference करना हो, तो आप क्या करोगे, तो देखो, a से always याद रहो, b से bring याद रहो, और sh, s, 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 मालूम कर पाओगे, अगला जो वर्ड है, ओ है, एप्टवार, देखी, एप्टवार, ये वर्ड बहुत अच्छा है, बहुत बार एजाम में पूछा गया है, एप्टवार, एप्टवार का मतलब होता है, कसाई खाना, या फिर बूचण खाना, place where animals are killed, आप हिंदी पर ज्या ंट करودंग किर अब तुवाइट करूं अब ठोषीर में निमोनिक बनाने कोजि़ भूँ तो मैं इसको लिखूँ अब तौहीर ने क्या कर लिया कशाइ खानाँ खोल लिया तोहीर नाम का कोई लड़का था उसने कसाइ खाना खुल लिया तो आप टवार का मतलब क्या हो जाएगा प्लेस वेर अनिमल्स आर किल्ड चलिए यह तीन वर्ड हो गए अब देखे फोर्थ वर्ड फोर्थ यह जितने भी मैं चीजे बोल ना हूँ ना निमोनिक इसकी जो है पीडियाप आपको मिल जाएगी इसकी टोटल मैंने 38 पेज की पीडियोप बनाएए आप आवाज से सुन पा रहे होंगे यह मैं कौपी ले के ही बैठाओ तो यह आपको 38 पेज की पीडियोप जो है मैं ऐसा ही अप लोड कर दूँँगा और आपको डाउनलोड कर लेना है टेलीग्राम से टेलीग्राम का लिंक में डाल बादोगा अगर लिंक ना खुले तो हÕप सरच मार सकते हैं डेसिपढ़ाकू तौ आ जाएगा चलिये फूर्थ वर्ट देखेए Bard好啦 Grade का मतलब होता है ट्याग देना Jaepol कर दिक्त है अब decade का मतलब त्याग देना Give up कर देना Abandon अब डिकेट को दो तरीके साफ याद कर सकते हैं या तो आप ऐसे बोलेंगे अब दिक्कत अब कभी-कभी देखा होगा आपने की जैसे कंट्री में कोई लीडर है जैसे परधानमंत्री है राष्टपती है या फिर चीफ मिनिस्टर है तो उनको जब भी कुछ दिक्कत आती है कंट्री को रन करने में चलाने में क्या करते हैं तो क्या करते हैं फिर प्र अतव करते हैं क्या करते हैं बंधन जो है तोड लिये किस से, रनवीर से और विकी कॉसल से साधी कर ली तो abdicate का मतलब क्या हो जाएगा give up कर देना, leave कर देना abandon, forsake, यह सब क्या है इसके synonym से, तो इस तरह से आपको यह याद हो जाएगा next word देखेंगे, next word है हमारा, aberrant aberrant का मतलब होता है abnormal, यानि कि normal ना होना aberrant होना, तो इसको याद करने का तरीका देखें क्या है अगर मैं इसको ऐसे दो पार्ट में डिवाइट करूँ तो ऐसे बनेगा beer, तीक है beer और अंत, आप ध्याद देखेंगा word number five, beer और अंत, अंत का मतलब अंतिम last, याद करेंगे कि beer पीने के बाद, यानि कि अंत में जो इंसान है, जो person है, वो कैसा behave करता है, तो abnormally behave करता है वो normal की तरह behave नहीं करता है आपने देखा होगा, कि जो लोग पी लेते हैं, या फिर ड्रिंक कर लेते हैं सिराब वगरा का seven कर लेते हैं तिर्षा उच्छा चलने लगते हैं, तेड़ा मेड़ा चलने लगते हैं कुछ भी मुह से बखने लगते हैं तो apparent का मतलब क्या हो जाएगा abnormal, ठीक है, और समानने यानि कि normal ना होना चलिए, number six देखेंगे abattment, abattment का मतलब होता है दुस prayer run, ठीक है, आप हिंदी पर focus नहीं करेंगे बस मैं हिंदी बोलूँगा, आप इंग्लिज पर focus करेंगे the act of helping someone in wrong doing यानि कि किसी के किसी को बढ़ावा देना गलत काम करने के लिए तो वही है, the act of helping someone in wrong doing, याद कैसे करेंगे तो देखें क्या है, अगर मैं इसको ऐसे दो पार्ट में divide करूँ word number six को, यह बनेगा a bet bet, bet का मतलब क्या होता है बाजी लगाना और अक्सर आपने कॉलिजम में देखा होगा कि bet लगाई जाती है कि वो लड़की मेरे से पटे गी है नहीं, bet लगाते है सब दोस्त उसको क्या कर रहा है तो गलत करने के लिए प्रेरीत कर रहे है, ईंस्पायर कर रहे है गलत करने के लिए, गलत कामी तो है और उसके दोस्त क्या कर रहे है they are helping in wrongdoing तो इसका मतलब क्या हुआ, आप इतना याद रखना कि गलत काम के के लिए जब कोई दूस्ष प्रेरीत करता है या पर प्रेरीत करता है तो उसको हम कहते हैं अबैटमेंट ठीक है तो यहाँ पर बैट से आपको यह याद हो जाएगा नेक्ट वर्ड देखेंगे नेक्ट वर्ड है यहां पर अबेयंस का मतलब होता है suspended accent यानि कि किसी को suspend कर देना निलंबित कर देना तो यहां से हम बोलेंगे आप ऐसा समझेगा कहानी सुनिएगा कि मैं कहीं पर मेरी जॉब लगी ठीक है कहीं पर मैं जो है कुछ नहीं बस ऐसे मतलब लड़कियों को ताड़ रहा था जो फीमेल वर्कर्स थी ऐसा होता है ना कि मैं उनको देख रहा था तो उधर से बॉस आ गया और बॉस ने कहा अबे यहां से निकल अबे यहां से निकल और जाकर के काम कर वरना क्या कर दूँगा तुझे सस्पेंड कर दूँगा अबे जाकर के काम कर वरना यहां से निकल दूँगा सस्पेंड कर दूँगा तो अबेंस का मतलब क्या हो जाएगा suspended action मैं फिर से बोलना हो आप हिंदी पर फोकस ना करके इंगलिस पर ज्यादा फोकस करेंगे next है अगला word जो है हमारा वो है word number eight abhor, abhor का मतलब होता है किसी चीज को dislike करना ठीक है यानि कि नफरत करना, hate करना उसका हम बोलते हैं क्या abhor, ठीक है घ्रिना करना, detest, dislike और hate देखें, abhor को ऐसे याद रखो, abhor, ठीक है abhor, abhor का मतलब गाँव में होता है जुदा और हींॆ हिंदी में भी हम बोलते हैं कि bhor गया, bhor हो गया मिन्स क्या हो गया, सुबझ हो गया, और आजकल देखा हो गया आपने थंड़ जो दिन होता है तो सुबह सुबह उटने का मन नहीं करता यानि सुबह सुबह उठने का मन नहीं करता तो क्या होता है मम्मी पापा जब आके उठाते हैं तो बड़ा हेट लगता है मैं सुबह सुबह उठना है ना सुबह सुबह उठना में बिल्कुल पसंद नहीं है डिजलाइक है ना का मतलब हेट करना देट का मतलब हेट करना होता है और आपहर मैंने बता दिया कैसे आपको याद रखना है अच्छा नेक्स्ट कोस्चिन देखेंगे नाइन नंबर जो वर्ड है वो है एबजेक्ट का मतलब होता है ऐ tries extremely poor और unhappy एक्स्ट्रीमली पूर और early happy बिल्कुल बूरी हालत में तो आप देखो इसको ऐसे याद करसकते हो देखें इसको आप या तो रिजेक्त से याद कर अपू थैक्त कि फ्रर साप साहा या रिजीट कि लिखा हूआ ह या फिर आप एब्जेक्ट को जैकेट से याद रखो, कि देखा होगा आपने जैकेट जब आपने पहली जैकेट खरीदी होगी, या फिर आप जैकेट आपने खरीदी होगी, अगर वो तीन चार साल का हो गया होगा, तो बिल्कुल कैसा, extremely poor condition में हो गया होगा, क्योंकि बहु होगी हालत में होना, ऐसे भी याद कर सकते हैं, और reject तो मैंने बताया कि अगर कोई आपको reject कर देता है, तो आपको कैसा feel होता है, तो आपको unhappy feel होता है, जब आपको कोई reject कर देता है, तो इस तरह से आप याद कर लेंगे, चलिए, next word जो है, वो है, abdure, abdure का मतलब होता है abdure का मतलब होता है, त्याग देना, त्याख है, यानि कि किसी को क्या कर देना, आप बोल सकते हो कि छोड देना, त्याग देना, देखी कि मैं जो पूरा मिनिंग होता है своеता हन्य होता है साहगंद खाकर त्याग करना साओंध मैं इसकी कसम खाता हूँ कि मैं इसमा करना करना छोड़ दूंग तो इस तरह से आप इसको बोल सकते है लिए और ख्रूनंश का महतला होता है और आप इंजर्ड हो गए समझिये का मैं क्या समझाने कोसिस कर रहा हूं कि आप किसी असपोर्ट में थे और आप इंजर्ड हो गए आपको कहीं पर चोट लगई बॉड़ि वगर है पर कहीं पर हैंड पर पैर में तो आप क्या करोगे अब गेम को अब आप गेम को छोड़ द करते हैं वो तो उनकी बोड़ी में बहुत सारे इंजरी हो गई ठीक है बहुत सारे इंजरी हो गई उसके उन्हें ने क्या किया बाड़ी बिल्डिंग कर दी छोड़ दी तो यहां पर वही समझाया जा रहा है कि रिनाउंस अपोन ओथ यानि कि आपको याद हो जाएगा अगल और यानि कि भरे लागें जो ज़रूरी हो गया कि जब आप नहा रही हो तो नहाने के बाद बोडी में क्या लगाओ बोडी लोशन लगा नहाने के बाद क्या लगाओ अपने body में body लॉसन लगाओ तो क्या हो जाएगा आपकी body जो है थोड़ी asmood दीखेगी a skin जो है आपकी asmood लगेगी तो वही यहां पर ablusion का मतलब क्या सुधी हे तुष असनान या नि कि the act of washing oneself यह हो गया हमारा अगला है abnegation वर्ट नमबर 12 जो है abnegation abnegation का मतलब होता है to give up a right or a claim यानि इसमें भी अब जो है give up की बाग करी देखर पा रहे होंगे give up से बहुत सारे word बनते हैं तो abnegation का मतलब क्या कर देना तो to give up आना to give up और right और a claim क्यानि किसी claim को छोड़ देना किसी right का त्याग कर देना तो इसको याद कैसे करेंगे तो आप इसको ऐसे याद दखो abnegation ठीक है abnegation अब नहीं चलेगा हमारा relation आप ऐसा समझ यह 3-4 बार मेरे साथ बोलिए abnegation अब नहीं चलेगा हमारा relation मतलब क्या अब हम छोड रहेए अब हम क्या कर रहे है एक दूसरे का साथ छोड रहे हैं त्याग रहे हैं अब की दूसरे को मतलब अब नहीं चलेगा हमारा relation ठीक है तो इस तरह से give-up आपको याद हो जाएगा अगला जो तावड है, वह है abode, abode का मतलब होता है निवास अस्थान, निवास अस्थान का मतलब होता है to place where someone live, यानि कि एक ऐसा अस्थान जहां पर लोग क्या करते हों रहते हों, तो उसको हम कहते हैं abode, बहुत आसान इसको याद करना, आप बस इतना याद रख लो, a body, a body, b-o-d-e, मैं बात कर रहा हूँ B O D Y की लेकिन यहाँ पे लिखा हुआ है A B O D E body ठीक है तो A body needs a dwelling place A body मतलब एक घर को जो है रहने का स्थान चाहिए होता है एक घर को क्या चाहिए रहने का स्थान चाहिए तो वही लिखा हुआ है A body needs a dwelling place dwelling का मतलब रहना निवास करना एक body को निवास करने के लिए जगा चाहिए तो वही लिखा हुआ है the place where someone lives यह हो गया हमारा word number 13 अब हम बढ़ते है 14 की तरह I hope आपको याद आ रहा होगा मज़ा भी आ रहा होगा आपको याद करने में और believe me यह सारे word आपको याद होंगे कुछ word को छोड़ करके बाकि सारे word आपको याद होने वाले हैं मैं अपनी तरह से 100% लगा दूँगा याद करवाने में आपको और आप भी वीडियो को पूर टाइप कर लिए ठीक है चलिए आगे देखते हैं अगला है abolish abolish का मतलब होता है उन्मूलवन करना यानि कि किसी भी चीज को खतम कर देना to put and into ठीक है इसको हम eradication भी कहते हैं इसका synonym जो है eradicate भी होता है ठीक है याद रखेंगे तो abolish को हम कैसे याद रखेंगे देखो abolish क इसका मतलब क्या होता है किसी चीज को तहस नहस कर देना खतम कर देना demolish से भी याद रखेंगे ठीक है कि पहले बहुत सारी बोली जाती थी जैसे हम संस्कृत बोलते थे और भी तरह तरह के जो है पिछली बार मैंने संस्कृत के एक्जामपल लिया था तो बहुत तरह त्याग दिया उसका क्या कर दिया लोगोंने मतलब उसका उनमूलन कर दिया ठीक है खतम कर दिया बोलना और अब हम जो है हिंदी बोलते हैं इंग्लिस बोलते हैं तो अब बोली तो जो बोली है वह हमने खतम कर दी बोलनी ठीक है तो abolish का मतलब क्या हो जाएगा उनमूलन कर है very bad और unpleasant कोई भी ऐसा चीज जो बहुत जादा बुरा हो बैड हो और क्या हो unpleasant मतलब हमें अच्छा ना लगए उसको क्या कहते है आप इसको अब मीना से याद रखो अब ओ मीना तो समझे मीना जो है किसी girlfriend का नाम था मीना और मीना ने उससे धोका दे दिया बस just for learning हमें याद करना है तो मीना ने उससे धोका दे दिया तो क्या हुआ अब जैसे मीना ना उसको धोका दे दिया तो उस लड़के को जो है मीना से क्या हो जाएगा नफरत हो जाएगा उसे लगेगा मीना बहुत ज्यादे बैड थी unpleasant थी तो अब मिनेबल का मतलब हो जाएगा क्या ग्रिन वेरी बैड और unpleasant ठीक है तो आप इसको दि Hey, aboriginal का मतलब होता है aboriginal का मतलब होता है native के native के native को हम कहते है aboriginal aboriginal A-B-O-R-I-D-I-N-A-L अच्छा अब मैं इसको पढ़ो अब original अब यहां पर original लोग ही निवास करेंगे बाकि जो जहाँ से आया हैं वहाँ चले जाएग 주는 कैने क्या कहरा हूं अ ब यहाँ पर जो जहां से आये थे वहां चले जाएगे तो अगला जो वर्ट है ओबॉट्टिव का मतलब होता है फूट्लेस या फूटाईल यानि कि व्यर्थ हो जाना खतम हो जाना तो इसको हम कैसे याद रखेंगे तो अबॉर्टिव का मतलब क्या हो गया निस्फल हो जाना चले आगे देखेंगे अगला जो वर्ट है हमारा वो है अबरेजिव अबरेशिव का मतलब होता है सबस्तांट यूज फूरराभिंग ठीक है अबरेशियु देखेगा मतलब हो जाएगा सबस्तांस यूज फूर रबिंग घिसने का समान कोई ایसा समान है ऑब्जेक्टे जिसको घिसा जा रहा है ठीक है तो आप इसको आप ऐसे पढ़ेंगे न एक रसी और एक बाल्टी लेकर के अगर कुए से पानी भरा होगा या आपके घर में या परे गाउं में कुआ होगा तो आपने देखा होगा वो रसी जो है रगड़ खाती है उसके प्लेटफॉर्म से कुए का जो प्लेटफॉर्म होता है चबुत्रा होता है उसके प्लेटफ का मतलब हो जाए कि substance for rubbing अब आपको इतना याद हो जाएगा अब देखिए मैं आपको जो बता रहा हूं ध्यान के समझे वर्ड अगर जैसे लिखा हुआ अबरेजिव तो मैं जितने भी वर्ड करवा रहा हूं तो इजाम में आया न तो इसको दो पार्ट में डिवाइड करके आपने ऐसे इस तरह के जो है रिजनिंग में question बनाया होंगे ABCD फिर ABCD तो आप इसको क्या करते होगे तीन चार पार्ट में अगर बारा वर्ड लिखे हुए तो वहां पिचार चार में बाढ़ते होगे कुछ ऐसे करते होगे ना या फिर तीन तीर पार्ट में बाढ़ते हो तो इस तरह से आप एक्जाम में देखा किजिए तो यह definitely आप करके आओगे अगला जो वर्ड है वह है अब ब्रीज के मैं बात कर रहा हूं अब ब्रीज का मतलब होता है संचिप्त करना मतलब किसी चीज को छोटा कर देना अच्छा जैसे मालनों कि यह क्या है यह दो सहर है और बीच में यह नदी है और यहाँ पर जो है गवर्मेंट ने ब्रीज बना दिये तो पहले क्या होता था कि ऐसे घूम करके यहां से इस गाओं के लोग यहां पर जाते थे लेकिन अब जा रहे है सीधे इस ब्रीज पर चड़कर के जो है सीधे जो है ए गाओं से बी गाओ गाओं तेक लोग पहुच रहे हैं तो क्या हुआ इन दोनों गाओं के बीच में डिस्टेंज यह सौट हो गई क्या बनाने से ब्रीज बनाने से तो अ ब्रीज का मतलब हो जाएगा सब्रोगेट का मतलब होता है कि खतं करना मतलब आप इतना समझो कि अबॉलिस कर देना आप यहां पर फोकस करेंगे रो और गेट पर तो मेरा एक ब्रो था आप ऐसा समझेगा मेरा एक ब्रो है जिसने गेट का फॉर्म फिल किया था लेकिन उसका फॉर्म जो है कुछ गलती के वज़े से रिजेक्ट हो गया क्या हो गया रिजेक्ट हो गया अबॉलिश हो गया खतम हो गया और इसी वज़े से वह रो रहा था तो मैंने कहा उसे क्या कर दो भाई दुबारा फील करना ठीक है तो रिपील भी इसका एक सिनोनिम से रिपील याद रखेंगे अधा नेक्ट क्वेशन इस एपसीजन एपसीजन में चीरा कटिंग ऑफ वर्ड नमर 21 देखेंगे एपसीजन एपसीजन का मतलब होता है चीरा लगाना यानि कि कहीं पर जो है कट करना ठीक है कटिंग कटिंग ऑफ और अपसीजन अब यहां पर जब अपसीजन को देख पा रहे होंगे तो अपसीजन वर्ड में एक आ रहा है वर्ड सीजन सीजन और सीजर का स्पेलिंग क्या होता है सीजर जो होता है सीजर का मतलब कैंची तो कैंची का काम क्या है तो कैंची का काम भ चली, next word देखेंगे, abscond, abscond means depart secretly, यानि कि भाग जाना, ठीक है, क्या हो जाना, भाग जाना, abscond, तो देखो इसको दो पार्ट में divide करो ऐसे, कि अब second, अब second, दो तरीके से इसको याद रखेंगे, अब second में ही वो फरार हो गया, अब, एक second में ही वो क्या हो गया, फरार हो गया, या फिर, अब कांड करके वो फरार हो गया, दो पार्ट में, अब कांड करके वो फरार हो गया, या फिर, एक second में, एक second में हो फरार हो गया, तो दो तरीके से आप इसको याद कर सकते हैं, डेपार्ट का मतलब पता हैं आपको डेपार्ट जैसे गाड़ी वगरे डेपार्चर होता है यह तो वर्ड आपके लिए आसान होगा next word is absolute, absolute means complete, absolute हम बोलता है न absolutely नहीं कि completely तो यह तो आसान हो जाएगा आपके लिए याद करना क्योंकि बहुत आसान सा word है पूर्ण रूप से complete, absolutely I am agree with you या फिर I am totally agree with you हम बोलते हैं तो अगला वर्ड देखी कहा है 24 absolve, absolve means pardon, pardon का मतलब क्या होता है छमा करना किसी को, किसी को छमा करना, किसी को दो समुक्ट कर देना, तो pardon में छमा इतना तो आपको याद होगा absolve को आप ऐसे याद रखिए, absolve, absolve, अच्छा समझे कि दो परसन है और दो परसन के बीच में लड़ाई जगडा हो गया तो लेकिन अब उनके बीच में सारा को solve हो गया, सुला हो गया, तो कैसे सुला होगा, जब उन दोनों ने एक दूसरे को pardon किया होगा, pardon का मतलब छमा किया होगा, तभी जो है उन दोनों के बीच में क्या होगा, सुला होगा, तो absolve का मतलब क्या हो जाएगा, pardon, यानि कि छमा करना मैं बादा बोल रहा हूं आप जो है इंग्लिज पर फोकस करेंगे यहां पर वर्ट पर हिंदी पर नहीं जाएंगे ठीक हिंदी में बस आपको पढ़के सुना दूंगा तापकि आप भी जो हिंदी के स्टुएंट हैं वो भी समझ पाएं चलिए अगला देखेंगे अग रिफ्रेंड का मतलब भी होता है दूर रखना अपने आपको किसी चीज़ से ठीक है तो एबस्ट्रेक्ट सॉरी एबस्टेन एबस्टेन देखी एबस्टेन को याद रखना कि यहां पर याद रखना है आपको अस्टेन अस्टेन का मतलब होता है दाग अस्टेन मिन्स क्या का मतलब भी क्या होता है अपने आपको परहेज करना किसी भी चीज से या फिर आप इसको डेलस्टेन से याद रखेंगे डेलस्टेन भी क्या चाहते हैं डेलस्टेन बॉलर है और डेलस्टेन बॉलर जो है सब कुई चाहते हैं कि उनसे क्या करें सब बैस्टमें चाहते हैं कि डेल स्टेन के बॉलिंग के आगे जो है मुझे बैटिंग नाम मिले यानि परहेज करना चाहते हैं तो इस तरह से कुछ याद रखते हैं आप इसको अगला जो है वह है अबस्ट्रेक्ट का मतलब होता है देखें मतलब जो अबस्ट्रेक्ट नाउन को ठीक है अगर आपने ना कर सकते हैं जिसको हमने देखा नहीं हो बस हम फील कर सकते हैं उसको हम कहता है अबस्ट्रेक्ट तो वही यहां पर लिखा हुआ है सिर्फ भावना के रूप में ही मौझूद मतलब वह रियल में एक्जिस्ट ना करता हो और सौर्टन फॉर्म उप स्पीच इसके दो मिनिंग समझी है कि मतलब वह चीज रियल में नहीं है तो दो मिनिंग इसके हैं अबस्ट्रेक्ट का मतलब एक सौर्टन फॉर्म हो जाएगा और दूसरा क्या हो जाएगा एग्जिस्टिंग एजन आइडिया और फिलिंग उनली तो रियल में ना हो चलिए आगे देखेंगे अगला अबस्ट्रोथ याद करना बहुत आसान है देखो आप इसको दो पार्ट में डिवाइट करो अब ट्रस्ट ठीक है अब क्या हो गया है नावडेज इस डिफिकल्ट टू अंडर्स्टैंड कि हम किस पर विश्वास करें ठीक है या पिर ना करें आज के टाइम में क्या है और किस पर ट्रस्ट नहीं करना चाहिए तो अब ट्रूस का मतलब क्या हो जाएगा अब अब आपको इतना याद रहने वाला है नेक्ट वर्ड अबीजमल अबीजमल का मतलब हो जाएगा नॉट मेजरिबल या फिर वैरी बैड दो पार्ट होंगे इसके एक तो होगा अबीजमल और बैड भी ठीक है तो दोनों को हम याद रखने वाले हैं तो आप यहां पर देखेंगे अबीज अगर मैं इसको पढ़ रहा हूं अबीज एक वर्ड आ रहा है बीज ठीक है बीज बीज का मतलब मैं सीड की बात कर रहा हूं तो जो किसान है जो सीड लगाते है जमीन में, वह कहा लगाते हैं, बहुत ज़्यादा अंदर लगाते है ताकि वह आगे चलके पेड़ बन जाय है ठीक है नोट मेज़ेबल का मतलब आपर समझेंस का सिनेस बन जायगा, बॉतम लेगगाज, बॉतम लेडुस भी बन सकता है, तो एक तॉब में आद हो गेया ब मल से याद रखेंगे, मल नाम सुनते हैं जो है हमारे माइंड में गंदगी आती है, जैसे मल बोलते हैं ना कि यहाँ पर मल मुत्र है, यानि कि वेरी वैड, तो बीज मल का मतलब दोनों आपको याद रखने हैं, तो बीज वाला, बीज का मतलब बॉटम लेस आपको याद अगर आपने इसको acid थोड़े दिर के लिए याद रखा तो, oxid acid, तो आपने देखा होगा क्या होता है, कि जो फिर आसिक होते हैं, वो क्या करते हैं, acid लेकर के जो है, बोलते हैं कि तुम क्या कर लो, मान जाओ, ठीक है, लड़कियों को क्या बोलते हैं, तुम मान जाओ, तो जब अजस्ति उसको क्या करवाते हैं, कि मानने के लिए जो है, ready करवाते हैं, हाथ में acid लेकर वरना मैं acid fake दूँगा, ऐसे कर दूँगा, ऐसे कर दूँगा, बोलते हैं, तो अक्सीड का मतलब क्या, मान जाना, agree to, do, अगला है, acclaim, word number 30 देखेंगे, acclaim, acclaim means होता है, करना, आप loud हो करके किसी की परसंसा करता है, आप इसको पहले याद रखेंगे, जो हमारा word है, word का meaning है, कि आप loud हो करके किसी की परसंसा करता है, किसी की तारीफ करता है, अब acclaim को याद करना है, तो acclaim को अगर मैं ऐसे पढ़नू, अकल, देखे, A, C, A, L, ठीक है, आगे वा मतलब भी तारीफ करना होता है, तो अगर आप में अकल है, अकल है, अगर आप में अकल है, तो लोग आपकी तारीफ करेंगे, प्रसंसा करेंगे, अप loud करेंगे, प्रेज करेंगे, तो इस तरह से आपको यह याद हो जाएगा, नेस्ट जो वर्ड है वो है acclade, acclade means word number 31 और आवार्ड और आफ मैरेट यानि कि क्या करना है यहां पे भी बात आएगी पुरस्कारर की, तारीप की ठीक है यहां पे भी आपलेट का मतलब रहुत ऑसानी यूवर्ड धना उसकी कि बहुत तारीफ की जाती है उसको बहुत सरे अवार्ड दिये जाते हैं माबाप के द्वारा वो जो मांगता है वो उसको दे दिये जाते हैं तो एकलेट का मतलब होता है अवार्ड अफ मेरिट नेच देखेंगे अगला वड़ है accomplice accomplice का मतलब होता है गुनाह का साथी ठीक है गुनाह का साथी यानि क्या आप बोल सकते हो partner in crime accomplice accomplice ठीक है याद करना बहुत आसान है आप इसको ऐसे याद रखिए एक कम police अगर police के group में ठीक है अगर 30 police का एक unit है group है और 30 के 30 अगर किसी काम पे लगे हुए किसी mission पे लगे हुए तो अगर वहाँ पे एक कम है police तो समझो वो कहां मिल गया है जाकर कि अफराधियों के साथ जाकर कि मिल गया है पैसे के लिए तो accomplice का मतलब हो जाएगा partner in a crime partner in crime next देखेंगे अगला है accord accord का मतलब होता है do something in complete agreement यानि कि क्या होना दोनों के बीच में तालमेल होना ठीक है agreement होना उसको बोलता है accord तो accord को according से आधर को कि वो जो काम करता है he works according to me he works according to me मतलब वो मेरे according ही काम करता है तो accord का मतलब क्या हो जाएगा agreement कि मेरे agreement से वो काम करता है next word है हमारा 34 34 number का जो word है वो है accused accused का मतलब होता है one who is under trial in a court यानि कि जो दोसी सिद्ध हो गया हो ROP हो जो किसी काम का किसी crime का किसी गुनाह का जो ROP हो accused हो उसी काम accused कहते है तो यह आसान सा word है इसको तो आप बिल्कुल जो है आसानी से क्या इसको याद करने कि जरुवत ही नहीं आपने इतना बार सुना ही होगा accused कि वो accused पाया गया next देखिए अगला जो word है हमारा वो है एकमी एकमी का मतलब होता है peak यानि कि सिखर peak यानि कि आप बिल्कुल high पे पहुँच गया है high पे पहुँच गया मतलब आपको जो aim था आपका जो life का goal था aim था आप वहाँ पे पहुँच गया तो उसको बोलता है सिखर एकमी याद करने का तरीका देखो इसको आपको एकमी नहीं पढ़ना है आपको इसको पढ़ना है AC में ठीक है AC में तो समझेए आपका जो है सपना था कि मैं आगे चलके जो है AC वाले office में बैठ हूँ कमरे में बैठ हूँ उसके लिए आपने बहुत ज़्यादा hard work करी बहुत ज़्यादा मेहनत करी आपको वो चीज मिल गई यानि आप उस टॉप पे पहुँच गए सिखर पे पहुच गए और आपको एक बढ़िया first class का जो है क्या मिला है AC वाला कमरा मिला है हर चीज जो है बिलकुल बढ़िया well organized है तो समझो आपको क्या मिल गया आप उस सिखर तक पहुँच गया उस पीक तक पहुच गया तो एक मिल का मतलब क्या हो जाएगा पीक next है acquit आसान सा वर्ड है acquit का मतलब होता है किसी को क्या कर देना declare कर देना to be not guilty यानि कि कोई दोसी नहीं है बरी कर देना उसको कहते है हम acquit तो देखो acquit में एक वर्डारा acquit का मतलब क्या होता है छोड़ देना या फिर त्याग देना तो आप समझो यहां पे कि अगर आपने science में पढ़ा होगा adaptation adaptation का मतलब क्या होता है जहां पर जानवर लोग पौधे लोग रहते हैं उनका surrounding जहां पर वो grow कर सके उसी को हम क्या कहते हैं adaptation कहते हैं तो वही यहां पर है adapt का मतलब uncool बना देना to change to suit different environment उसी को बोलेंगे adaptation ठीक है तो यह बिलकुल याद रखना है आपको और यह भी बिलकुल word similar है ठीक है यह है adapt, adapt यह है adapt और यह है adapt तो adapt का मतलब होता है proficient ठीक है किसी काम में क्या होना कुसल होना निपुल होना skilled होना उसको हम कहते हैं या पर experience भी इसका syndrome हो सकता है मैं syndrome क्या बता रहा हूं या तो proficient आएगा या skilled आएगा या पर experience आएगा तो या पर dab hand भी आ सकता है dab hand तो यह सब आ सकते हैं वर्ट तो यहाँ पर जो adapt है इसको कैसे याद रखेंगे तो इसको आप याद रखेंगे depth से depth का मतलब क्या होता है गहराई और अगर आप किसी काम की गहराई तक जाते हैं तभी आप उसमें निपुन हो पाते हैं तभी आप उसमें क्या हो पाते हैं निपुन हो पाते हैं skilled हो पाते हैं proficient हो पाते हैं experience हो पाते हैं तो अब आपको यह याद रहेगा adapt और adapt दोनों के ब Adolescence, Adolescence का मतलब होता है, आप यहाँ पर समझीएगा जो Adolescence वर्ट जो है दिया हुआ, Adolescence का मतलब होता है कि सोरा आवस्ता, कि सोरा आवस्ता का मतलब होता है, One, Who is growing into an adult, यानि कि कोई ऐसा बच्चा जो कि adult में grow हो रहा हो, Adults की मतलब, Adults के उसमें गुन आ रहे हैं, यानि क कि वो बड़ा हो रहा है, तो इसको हम बोलता है Adolescence, ठीक है, तो Adolescence को याद करना ऐसे है, इसको दो पार्ट में डिवाइट करेंगे, तो ऐसा लगेगा Adolescence, तो Adolescence बनाने का सौक जो है, कब चड़ता है, जब कोई बच्चा grow हो रहा होता है, Adult, मतलब बड़ा हो रहा होता है, तभी जो है धुन चड़ता है, कि भाईया मुझे डोले बनाने है, थोड़ा दिखाने है, तो One who is growing into an adult, तो a doly, ठीक है, a doly, इस तरह से आपको यह याद रहेगा, Next, Adulteration, Adulteration का मतलब होता है, mixing some undesired commodity, यानि कि कि किसी भी चीज में जो है, मिलावट करना, उसको हम कहते हैं, Adulteration, यह भी बहुत आसान है, याद करना, देखो, एक तो आप ऐसे याद कर सकते हैं, कि जो adult होते हैं, कोई बच्चा जो है काम करेगा नहीं, दुकान में अगर कोई बच्चा बैठा हुआ है, रासन की सौब खोल कर कोई वेक्ति बैठा हुआ है, तो adult वेक्ति जो है, वह वही मिलावट का काम करेगा, लेकिन जो बच्चे होते हैं, बच्चो क्या पता कि मिलावट करके क्या करना है, क्या नहीं करना है, तो adult और रासन, तो रासन की दुकान खोल कर जो adult बैठा हुआ है, वही उसमें क्या करेगा, undesired commodity, यानि कि mix करेगा, मिलावट करेगा कुछ, तो इस तरह से आपको यह याद रहेगा, बाकि जो adultery लिखा हुआ, adultery का मतलब होता है, कि to have sex outside marriage, यानि कि marriage की बाद भी जो है, कोई विक्ति अगर बाहर sex करता है, तो उसको हम बोलते है, adultery, ठीक है, तो adult movie से आप इसको याद रखेंगे, तो आपको ज़्यादा याद रहे available, या फिर उसको हम बोलते है, adverse, तो adverse को आप ऐसे याद रखेंगे, universe से, ठीक है, मैंने भी ऐसे याद किया था, और अब भी तक मुझे याद है, कि adverse है, जब मैं, जब मैंने उससे साधी करने का फैसला किया, तो पूरा universe मेरे adverse में खड़ा हो गया, यानि कि मेरे unfavor में हो ग अगला जो है, वो है aftermath, देखे, aftermath का मतलब होता है, कि to period which follow an undesired event, यानि कि कि किसी अपेरे घटना के बाद का समय, ठीक है, जैसे यहाँ पे देखो क्या है, कि जैसे exams होता है, तो देखा होगा, exams में math तो हो जाता है, लेकिन, तो वही है, यहाँ पे देखो क्या है, कि किसी पहले जो है exam जैसे ही आप देने गए, तो पहले जो है GS का section आगए, आप ऐसे समझो कि पहले जब आप exam देने गए तो आपका GS का section आगए, तो GS आपको भी पता है कि मतलब क्या होता है, danger होता है, बिल्कुल है, लेकिन, danger के बाद, जैसे ही math थाया, तो math देखा होगा, आप next है हमारा, की aghast, देखिए, aghast का मतलब होता है, sudden feeling of shock and worry, मतलब बहुत जाए, क्या होना, shock लगना, आप इतना यादर कि shock लग जाना किसी को, तो जब भी हम किसी ghost को देख ले, आप ऐसे समझे, ghost को देख लिए हमने, या फिर ghost वाली movie देख लिए, ghost का मतलब भूत होता है, भूत वाली movie देख लिए, तो क्या होता है, हमें shock लग जाता है, ठीक है, यह ऐसे मर गया, ऐसे मनने के बाद यह चुड़ायल बन गई, भूत बन गई, तो ghost का मतलब क्या हो जाएगा, sudden feeling of shock and worry, next है, agile, agile means होता है, able to move your body quickly, यानि कि लचीला पन, ठीक है, आपकी body में क्या होना, लचीला पन होना, तो उसे को बोलते हैं, क्या, agile, ठीक है, तो agile को आप ऐसे याद रखेंगे न, देखिए, agile, a girl, agile, अगर मैं इसको सीधे पढ़ू तो, अगर ऐसा लगेगा, अगील, ठीक है, क् आप ऐसे बोल सकते हैं, कि a girl's body is more flexible than a man, तो जो लड़कियों की जो body होते है, महिलाओं का जो सरील होता है, जादा flexible होता है, किस के तुलना में, तो gents के तुलना में, तो agile, ठीक है, agile, a girl, agile, a girl, अगर, अगर, तो इस तरह से आप 4-5 बार repeat करो, आपको यह याद हो जाएगा next है, एगनी, एगनी का मतलब होता है, extreme suffering, यानि कि बहुत ज़धा body में पीडा होना, pain होना, उसको हम कहते हैं, एगनी, तो एगनी को आप अगनी अगर पढ़ लें, अगनी का मतलब आग, fire, और कोई वक्ति अगर अगनी में जल जाता है, या पिर आग की चपेट में आने से उसका कोई body part या अंग जो है जुलस जाता है, तो उसे बहुत ज़धा सफर करना पड़ता है, बहुत ज़धा pain होता है, तो एगनी का मतलब extreme suffering, extreme suffering, next word देखेंगे, aisle, ठीक है, लिखा हुआ है AISLE, लेकिन इसको पढ़ेंगे हम aisle, aisle, यानि कि इसका जो pronunciation है, वो है aisle, तो aisle को य याद करने की aisle, ठीक है, तो aisle जैसे ही याद रखेंगे न, तो हम ऐसे पूछ सकते हैं, कि जैसे आप समझों कि हम कहीं पर बैठे हुआ, hall वगरा में कहीं बैठे हुए, तो hall में एक रास्ता होगा, आपने देखा होगा, hall का मतलब में cinema theater की बात कर रहा हूँ, तो आप एक र rows of seats, ठीक है, तो row, यानि दो row के, यानि की, जो line होते हैं, seats होते हैं, उनी के बीच में तो जो है रास्ता होता है, तो aisle का मतलब आपको याद हो जाएगा आप की दो row के बीच में line होना, अच्छा, next word देखेंगे, next word जो है, वो है, alchemist, alchemist का मतलब होता है, one who tries to turn other base metal into gold, आ आपने पारस पत्थर का नाम सुना होगा, कि पहले एक पारस पत्थर हुआ करता था, पता नहीं हुआ करता था, यानि लेकिन ऐसा मानते हैं कि पहले एक पारस पत्थर हुआ करता था, और पारस पत्थर से जो है, आप उसको किसी वागर लोहे में सटा देंगे, तो वो लो ही होगा कि उस chemical को ऐसे छेड़कने पर किसी लोहे से जो है वो क्या बना देता होगा उस लोहे को turn into gold यानि gold में change कर देता होगा तो alchemist का मतलब हो जाएगा when you try to turn other base metal into gold यह हो गया अब आगे देखेंगे next है Elmoney Elmoney का मतलब होता है money paid usually to a wife after breakdown of marriage यानि कि तलाक के बाद जो रकम दी जाती है पती के द्वारा पतनी को उसको हम कहते है Elmoney ठीक है उसे हम क्या कहते है Elmoney कहते है तो आप इसको याद रखेंगे अली और मनी तो जो एक अली नाम का कोई वक्ती था और उसका जो है डाइवार्स हो गया अगे देखेंगे अगला है Altar, Altar का मतलब होता है Table or Place where offerings are put in a religious place यानि कि कोई ऐसा Table या कोई ऐसा Place जहाँ पर बली दी जाती हो Altar दी जाती हो उसको हम कहते हैं बेदी यानि कि बली तो Altar को अगर मैं पढ़ूं Altar अल तर हम बोलते हैं न तर जाना अगर मुझे ऐसा मौका मिला तो मैं तर जाओंगा तो आप ऐसा समझिए कि लोगों का पहला ऐसा क्या विस्वाब था कि जिसकी यहाँ पर बली दी जाती है वो तर जाता है ठीक है अचाहे वो जानबा और अचाहे इंसानों पहले तो इंसान Dutch coins are put in a religious place प्लेशु आगЕ देखेंगे अल्टर् केशन अल्टर्केशन का मतलब होता है कहा सुनी हो जाना यहाद विवाद हो जाना मतलब मुह से जगडा हो ठीक हात पर का जगड़ा ना होना मुह से जाली ग्लोश से जगड़ा होना उसको बोलते हैं alter के समतिहां पर आपको एक root word याद रता है कि जो alter है alter ठीक है alter का मतलब होता है change ठीक है अलग अलग तो दो वेक्तियों के बीच में alter का मतलब क्या विपरित दो वेक्तियों के बीच में तो मैं आपको ऐसे याद करवा रहा हूं कि जब मैंने उसको क्या कहा अल्टर कहा तो क्या हो गया उसने जो है युद्ध सुरू कर दिया मू से गालिक लोज देना सुरू कर दिया तो लाउड आर्ग्यूमेंट हो गया हम दोनों के बीच में तो इस तरह से आपको यह याद हो जाएगा नेक्ट है अंबिग्यूएस देखें वर्ड याद रखें, एम भी तो जिसके दो अर्थ निकले उसको हम कहते हैं एम भी जूष ठीक है याद होगया है next है amenable amenable का मतलब होता है willing to accept a suggestion willing to accept a suggestion यानि कि सुझाओ को सुविकार करने वाला उसको हम कहते है amenable ठीक है तो देखो amenable में एक word आ रहा है among a-m-e-n among तो जो व्यक्ति अमन और सांती चाहेगा जो व्यक्ति अमन और सांती चाहेगा वो हर चीज जो एकसेप्ट कर लेगा किसी के भी suggestion को accept कर लेगा कुछ विरोध में नहीं बोलेगा कि हाँ बाई मुझे ये पसंद नहीं है तो मैं इसकी खिलाब आवाज उठाऊंगा नहीं वो amen चाहता है सांती चाहता है तो amenable का मतलब हो जाएगा willing to accept a suggestion next देखिएगा amiable amiable का मतलब होता है दोस्ताना friendly या फिर pleasant and friendly behavior तो देखिए अमी यहाँ पर यह word है ami ami तो अब किसी की ami यानि कि मम्मी के बात हो रही तो मम्मी जो है कैसी होता है friendly behavior होती है मम्मी का जो behavior होता है वो हर किसी से जो friendly होता है वो अच्छे से behave करती है सबके साथ तो ऐसे याद रखने amiable का मतलब क्या pleasant और friendly behavior next है angust देखिए 55 नंबर वर्ड जो है वह है angust angust का मतलब होता है great anxiety great anxiety का मतलब बहुत जादा चिंता होना तो देखो यह जब से जीएस्टी आया है ना angust है मैंने आपको क्या कहा जब भी कोई word में याद करवा रहा हो ना तो आपको जो है उसका post-martum करके पूरा देखना है जैसे इसको दो partum मैंने break case दिया angust तो आप अगर direct पढ़ोगे angust तो आपको यह meaning इसका नहीं पता चलेगा तो जैसे आपने ngust किया तो अभी मैं जो आपको बताने वाला हूँ आपको हमेशा याद रहेगा तो जब से जीएस्टी लागो हुआ है जब से जीएस्टी लागो हुआ है सबकी anxiety बढ़ गई है टीक है great anxiety हो गई है क्यों चिंता हो गई है क्योंकि अब हमें GST टेक्स देना पड़ता है जिसके बद से हर एक चीज़ क्या हो गई है महंगी हो गई है NGST टीक है NGST यानिके great anxiety बहुत बड़ा problem या फिर चिंता तो इस तरह इसको याद रख लीजेगा आप NGST है हमारा एंग्विस एंग्विस का मतलब होता है अभी हमने तुरंट पढ़ा था एक चलो हम याद करेंगे यहाँ पर extreme unhappiness यानिकि बहुत ज़्यादा वेदना डर्द दुख तकलीफ extreme unhappiness याद करने का तरीका क्या है तो अंग से याद रखेंगे इसको ठीक है जहर चला जाए तो वो क्या हो जाएगा extreme unhappiness होगा वो यानिकि बहुत ज़्यादा वेदना होगी तकलीफ होगा व्याथा होगी तो यह यहाँ पर एक तो NGST और एंग्विस ठीक है तो दोनों में confused नहीं होना NGST यानिकि चिंटा होना extreme anxiety और एंग्विस का मतलब हो जाए जो वर्ड है एंटेट एंटेट का मतलब होता है किसी to add a brief explanation यानि कि किसी बात पर टिपनी देना टिपनी करना explanation देना उसको हम कहते हैं एंटेट तो देखो एंटेट को आ नोट पड़ो नोट का मतलब क्या कोई speech तो हम नोट देते हैं तो उसे को बोलते हैं एंटेट यानि टिपनी तो इस तरह से आप इसको याद रख सकते हैं अगला है anonymous anonymous का मतलब होता है made done made or done by someone unknown यानि कि कोई ऐसा काम जो किसी ने किया तो है लेकिन हमें पता नहीं कि किस ने किया यानि बि ठीक है मतलब उसका कोई नाम नहीं है हमें पता तो हो जाएगा हमारा anonymous next है antecedent आसा वर्ड है antecedent antecedent का मतलब होता है something और someone existing before यानि कि पहले भी जो हो चुका है उसको हम बोलते है antecedent और हमने पढ़ा भी प्रेसिडेंट, antecedent, precedent तो यह सब वर्ड आसान से हैं हमारे लिए ठ याद हो जाएगा next है हमारा apathy देखिए अगला जो वर्ड है हमारा वह है apathy apathy का मतलब होता है interested ना होना किसी भी चीज़ में ठीक है lake of interest enthwism और emotion इसको याद रखेंगे आपत्ती से देखो हमें जब किसी चीज़ में आपत्ती होती है ना तो हम उसमें इंट्रेस्ट नहीं है lake of interest ethosm तो इस तरह से आप इसको याद रख सकते हैं next word देखते हैं next word है हमारा appalling word number 61 appalling मिल सोता है बहुत ज्यादा भयावा shocking आप हो सकते हो very bad and shocking देखेंगे English word very bad and shocking appalling का मतलब और appalling को याद हम ऐसे रखेंगे देखें आप समझेगा कि आप polling booth पे गए जो polling booth होती है जहाँ पे voting होता है आप वहाँ पे vote देने गए लेकिन वहाँ पे इतनी ज्यादा भीड थी इतनी ज्यादा भीड थी कि आप वहाँ पे देख करके सौक हो गए कि मैं इतनी देर तक जो है लाइन में कैसे खड़ा रहूँगा तो very bad and shocking ठीक है आपने का very bad it's a too crowd और आप क्या बोलोगे बहुत जाज़ा सौकिंग है है ना मतलब आपको सौक लगा कितनी भीड कैसे है आपने सोचा होगा सुबह सुबह जाओंगा और voting करके चलाओंगा खाली रहेगा लेकिन नहीं सुबह से ही बहुत जाज़ा भीड थी पॉलिंग बूस पे तो पॉलिंग का मतलब हो जाएगा very bad and shocking नेक्ट है हमारा वर्ड वह है अपीजमेंट अपीजमेंट का मतलब होता है कि the act of giving advantage to one party जिसका मतलब कह सकते हो कि कि किसी को क्या करना सटिस्फाइड करना देखो इसका जो actual meaning होता है अपीजमेंट का किसी को सां आ रहा है पीज ठीक है आप पीज अपीज अपीज तो जब भी कोई वेक्ति सांती चाहता है तो वो क्या करेगा किसी वेक्ति की बात मान लेगा किसी वेक्ति की क्या जर लेगा बात मान लेगा उसको संतुस्त करेगा satisfy कर देगा कि भाई ताकि हल्ला हुर्दंग ना मचाए है तो अपीजमेंट का मतलब हो जाएगा क्या अपीजमेंट में आप याद रखेंगे तो एक्ट ऑफ गिविंग एडवांटेज टू वन्स पार्टी नेक्स्ट है हमारा अकाइब्स अकाइब्स का मतलब क्या होता है कि प्लेस वियर हिस्टॉरिकल डिकॉर्ड्ड सार आपको बस जेनरली याद रखना है कि अकाइब्स का मतलब होता है जहां पर पूरानी चीजे इस्ट्री से रखी जाते उसका हम अकाइब्स कहते हैं नेक्स्ट देखिएगा आर्ग्यूमेंटेटिव का मतलब होता है बहस करने वाला या पिर जो आर्ग्यू करे तो आपको अब देखिएंगे आर्टिकुलेट बहुत अच्छाता व्रड है यह आर्टिकुलेट और बहुत इंपॉर्टन वर्ड है ठीके आर्टिकुलेट बहुत बार आया है वह देखे वर्ड्स नमबर 65 चीजो आर्टिकुलेट मतलब होता है गुड्ड ओरेटर यानि कि अब देखो आर्ती क्या करती है good orator है और वो क्या करते है बहुत अच्छे से calculate कर लेती है हर चीज़ और अपने feelings को जो है calculate करके दूसरों के सामने रख देती है बता देती है तो articulate का मतलब हो जाएगा good orator next word जो है वह है asceticism word number 66 asceticism का मतलब होता है religious belief and avoidance of life of pleasure यानि कि आप इसको बोल सकते हो कि वैराग जीवन यहां पर देख रहे हो वैराग का मतलब को नहीं पता तो अकेले जीवन जीना सादू संत जैसे जीते हैं उसे को कहते हैं ascetism और यह ascetic अगर ism में हटा दूत यह हो जाएगा ascetic ascetic का मतलब हो जाएगा सादू जो अकेले रहता हो निर्जन रहता हो किसी के साथ नहीं रहता हो जिसको यह one word में भी आता है ascetic ascetic का मतलब होता है जिसको ना pain का एहसास हो ना pleasure का हिसास मतलब जिसको ना सुख का एहसास हो ना दुद का एहशास उस्को हम ascetic कहते हैं तो हम इसको यहाद रखेंगे ascetic को ऐसे ठीक ऐसे व distracting जीवन जीना ठीक नहीं है कभी देखते हूंगे आपकी कोई वक्ती जो है अकेले रह जाता है अपने परिवार को छोड़ देता है अप चला जाता है साधू बन जाता है तो उसके परिवार वाले जो है बहुत जादा दुखी होते हैं तो वही है तो आप उसको बोलो है कि ऐसे रहना ठीक नहीं भाई थोड़ा जो है परिवार के तरफ भी ध्यान दो ठीक है तुम्हारी भी फैमिली है तो असेटिस्म का मतलब हो जाएगा सन्यास या फिर रिलीजिस बिलीफ बंदुक की बात कर रहा हूं असौल्ट की तो असौल्ट जो है वो क्या है लडाई करने काम आता है वाईलेंस एक याद रखेंगे असौल्ट रैफल से और जैसे ही रैफल आपके दिमाग में आएगा ना तो आपके मांड में मारपीड और वाईलेंस अटेक वगर अपने आ आप आजाएंगे तो assault rifle याद रखेंगे आप next है next word है हमारा asset asset का मतलब होता है sympathy valuables valuable का मतलब भी होता है sympathy पुन्जी valuables इसको आप याद रखेंगे a set से देखिए आप इसको पढ़ेंगे a set set का मतलब मैं सेट जी की बात कर रहा हूँ तो आप सब आपको पता है S8 जी के पास पैसे होते हैं, valuables होते हैं, valuable things होते हैं, सामान वगरा होते हैं, तो आप बोल सकते हैं a set, ठीक है? a set, याद हो जाएगा आपको, या फिर ऐसे भी याद रखेंगे a set, वो set हो गया, शेट हो गया मतलब क्या life method हो गया तो उसके पास बहुत जादा क्या हो गया है valuable things हो गया है पैसे हो गया है तो asset का मतलब हो जाएगा valuable next word है हमारा atrocities atrocities का मतलब होता है violent and cruel act देखो आपने atrocities अगर पढ़ा होगा पहले भी वर्ड अगर आपने मेरे वीडियो देखे होंगे पहले भी तो यह वर्ड आया है atrocities atrocities को मैंने याद करवाया है metro city से कि गाओं में लोग जो एक दूसरे के साथ क्या करते है अच्छा behave करते है लेकिन metro city metro city में जो है लोग एक दूसरे एक साथ जो है अच्छे थे behave नहीं करते है तो उसी को हम बोलेंगे atrocities atrocities में लोग एक दूसरे एक साथ violence करते है और जुल्म करते है एक दूसरे पर तो इस तरह से हमको याद हो जाएगा atrocities next वर्ड देखेंगे attenuate attenuate का मतलब होता है हमारा attenuate attainment में जो जो जाएगा to calm और to calm और soothe का मतलब होता है किसे को सांथ करना ठीक है attenuate तो इसको याद करने के को जो है नहीं बना तो पहला ऐसा वर्ड जो है उसका नहीं बना इसमें ठीक अब तक हम ने जितने भी वर्ड देखें 70 word में यह पहला word है तो इसको आप note करनेंगे coffee पर और इसकी जो है नई बनी है चलिए आगे देखेंगे अगला जो है हमारा word वो है attrition attrition का मतलब होता है किसी से रगड खाना ठीक है किसी भी चीज़ से क्या खाना रगड खाना the gradual weakening of something या फिर धीरे धीरे वो चीज़ नस्ट होना जब कोई चीज रगड खाती है आपने देखा होगा जब चीज कोई रगड खाती है तो रगड खाने से क्या होता है वो धीरे धीरे छोटा होता जाता है जो ऐसे देखिए आपके कहें attrition को अगर मैं पढ़ो friction attrition friction आपको तीन चार बार मेरे साथ रिपीट करना है attrition friction अगर आपने friction science में पढ़ी होगी friction ठेक है तो आपको यह याद हो जाएगा attrition friction attrition friction तो friction force भी जब लगता है तो क्या होता है चीजे छोटी हो जाती है कमजोर हो जाती है तो वही attrition का मतलब याद रखना है क्या the gradual weakening of something दूसरा है augment augment का मतलब होता है किसी भी चीज को increase कर देना बढ़ा देना add to और increase वर्ड यहाप है add to और increase मतलब किसी भी चीज को क्या करना बढ़ाना तो देखो इसको आप ऐसे पढ़ो आग में देखे लिखा हुआ क्या augment AUG, AUG और मे तो आग में घी डालने का काम उसने जुआ हम perfect understood हरे हम राझस्ट को warm बिए इंडीपेंडेंडेंटे मनाते है इसे इस लिए इसलिब इंडीपेंडेंडेंश्ट हो जाता है इस तरफ हो deux बिए जाते हैं आपको इह एक द्हुत राजसी से यह एक कि जब हम अजाद हुए थे 1947 में 1947 में आप ऐसे याद रखो कि 15 अगास 1940 को जब हम अजाद हुए थे तो यह जो राजसी तंद्र था ना इंडिया में वो खतम हो गया यानि मुनार्की सिस्टम के मैं बात कर रहा हूं जो राजा महरा राजा हुआ करते तो उस सारा खतम हो गया तो उसी को बोलेंगे अगस्ट ठीक है तो इस तरह से आपको दोने वर्ड याद हो जाएंगे तो और को याद रखेंगे फेस का और नेक्स्ट का मतलब होता है यह बहुत जाद किसी को डिजलाइक करना ना पसंद करना तो तरह कि अबर जो है एक वर्ड बनाता वर्जन और यह मैंने बहूत बार आपको याद करवाया है कि Chinese Chinese phone का version इसे मुझे बहुत ज़्याधा क्या मतलब नपसंद है मैं बहुत ज़्यादा डिल्ज इज्लाइक करता हूं किसे तो Chinese phone के वर्जन से तो यह हो जाएगा अब बर्ज का मतलब क्या ना पसंद करना क्या परजन चाहिनीज फैन चाहिनीज फोन करना इसकोemplari चीज पो डिजलाइक करना बहुत जादा नेक्स्ट है ओफुल देखिए ओफुल का मतलब होता है हेटफुल बहुत बुरा अतन्त बुरा हेटफुल तो हम बोलते हैं न और बहुत जादा ओफुल है मतलब कोई ऐसे चीज देख लेते हैं जो में नहीं पसंद होती तो मेरम नेकल जाता है ओ इतना घटिया तो ओफुल का मतलब क्या हो जाएगा हेटफुल ठीक है अगला देखेंगे बैबल का मतलब होता है टॉक इन वे विच डिफिकल्ट अंडरस्टेंड मतलब बढ़ बढ़ाना और ताकि अगले को समझ में ने आया ठीक है कोई ऐसा वेक्ति ज यहां तक हमारा एक खतम हो गया अब जो हमारा बी सुरू हुआ है तो यह से जो है इसमें 76 वर्ड में यानि कि ए में आपको जो है सिर्फ मैंने एक वर्ड नहीं याद करवाया अटेनुए टैनुए टैना वर्ड नमबर से जिसका जो वर्ड था आठेनुए 32 और नुदेंिट का मतलब होता है टुकाम और तुट वह आपको याद कर लेना सहे एक वर्ड आपको याद कर आप है अगला वर्ड हमाराalth कि जो 78 नमबर है कि वह आपकर लियंग की जो एक आ native और बिक्लापी इसमें घुन देखिए बच्चन से आपको बच्चन फैमिली माइंड में याद रखना है तो आपने एक सौंग सुनाओगा कजरारे वाला तीक है आप इसको सर्च किजेगा जब आप उसको सर्च करेंगे तो और भी ज्यादा आपको चीज यह वर्ड याद रहेगा वर्ड में आपने देखा होगा कि दोनों जो है अभी सेख बच्चन घ्रा रही तो उसी से आपको याद अखना है बच्चन बच्चन वर्ड बच्चन का मतलब सराभी याद करना है ठीक है याद करणाना लिए से सावोड जो है यूज़ किया जारह है अागे देखी है आजाइवाईट का मतलब होता है पीट पीछे चुगली करना पीट पीछे क्या करना चुगली करना एकक淌लत करना है अब यहां पर क्या वर्ड आ रहा है बैक बाइट तो आप ऐसे बोलें कि मेरे बैक पर ना काटो मत और हम ऐसे भी बोलते हैं इसको वर्ड को आप ऐसे लेंगे कि कुटे भॉकते हैं तो इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब जनरली यह कहना चाहते हैं कि जब इनसान सफल होते जाता है या कुछ करता है तो पीट पीछे लोग चुगली करते हैं तो यह हो जाएगा बैक बाइट ठीक है अगला जो बड़ है वह है हमाना बैड नाज का मतलब होता है मजाक में चिड़ाना किसी को प्लेफुल टीजिंग और या फिर बैंटर ठीक है आप इंग्लिस पर ज्यादा फोकस करेंगे हिंदी में आपको पढ़ा दूंगा ठीक है यहाँ पर देखे क्या लिखा हुआ है प् है फिर बैंटर और बैडिनच को हम ऐसे याद रखेंगे डेके अब इसको दो पार्ट में डिवाइड करो फिर में डिवाइट करो बढ़ इन एज बैड इन एज अब देखी क्या है कोईजिक क्या होता है कि हम जब घुरूप में फ्रेंट्स होता है नो तो किसी का बाला- तो थो मतलब अपने उमर से भी ज्यादा बूढ़ा दिखने लगा है तो वह मजा कोड़ा रहे हैं किया को याद रखना है बैड इन एज, बैड नाज को याद रखना है, बैड इन एज, भाई तु तो बिल्कुल बैड इन एज है, बतब तु तो कम उमर में ही बुड़ा दिखने लगा, ऐसे याद हो जाएगा, अगला दिखेंगे, अगला जो वड़ा होगे, बैफल, बैफल का मतब कन्फ्यूज बहुत असानता वर्ण होता है जब भी गाउं में अदिक्तर वेक्टि भैंण सकता है तो बैक्ट्रो क्या होती है कभी-कभी रसी तोड़ जाता है तो उसको तोड़ करके वह बहाग जाती है और फिर उसको पकड़ना जो है बिलकुल मुस्किल हो जाता है मतलब confuse कर देती है भैस भागबाग के और हमें समझ में नहीं आता कि हम उसको कैसे पकड़े एक तो baffle हो जाएगा इस तरह से आप याद कर सकते हैं या फिर baffling से याद रखो कि baffling way ठीक है confuse करना next है bait bait का मतलब 4 भी होता है 2-3 चीज़े होंगी 2 मतलब होगा इसका bait का मतलब होता है snare का मतलब 4 होता है trap का मतलब होता है किसी को जाल में फसाना 2 meaning इसके निकलते है एक तो snare एक तो trap और हम दोनों याद रखेंगे तो bait को अगर मैं bite पढ़ लूँ ठीक है bait को अगर bite पढ़ेंगे तो bait का मतलब क्या होता है खाना, चबाना तो भैस या पिर जानवर चारे को क्या करती है bite करती है, जुगाली करती है, चबाती है तो ऐसे याद हो जाएगा bait से और bet से अगर आपको याद रखना है जैसे आप यहाँ पर देखिए B-A-I-T लिखा हुआ है अब यहाँ पर अगर इसको buy पढ़ हो buy को trap में फसा लिया गया आपने देखा होगा, सहरों में क्या होता है कि poster chip क्या हो रहते हैं कि maid की job खाली है बाई की job खाली है ठीक है, बाई की जो है इतनी vacancy है, इतनी salary मिलेगी और पर क्या होता है कि जब call किया जाता है तो फिर उनसे क्या पैसे मांगे जाते हैं जौब लगवाने के, commission मांगा जाता है तो बाई को trap में फसा लिया जाता है तो यही हो जाएगा, bite, bet bet का मतलब क्या हो जाएगा, trap में फसा लिया तो दोनों बड़ याद हो जाएगे bet का मतलब 4 भी और bet का मतलब फसा लिया ठीक है, मतलब trap में फसा लिया अगला है, bailful देखे, bailful का मतलब होता है deadly deadly का मतलब घातक, ठीक है बेल मिलने के बाद वो फुल क्या बन गया घातक बन गया ड़ेट सील के लिड्ल पार जाता है और आगण यारी दूंगा आ ऊल्यार हो जाता है हानिकार पार ही पाल का मतलब होता है कि अट न हुटा यह सब यानि कि किसी भी काम में अनिक्षुक होना, इच्छा ना होना, not interested in any work, किसी भी काम में मन ना लगना, या फिर उसको काम करने की इच्छा ना होना, विल का मतब इच्छा होता है और यहां पर unwilling लिखा हुआ है, तो आप यह से याद रखेंगे, कि आज कल के जो बालक होता है, थोड़े थोड़े से में उब जाते हैं, थोड़े से ही टाइम में क्या होते हैं, बालक जो हैं आज कल के क्या होते हैं, उब जाते हैं, तो इस तरह से आपको यह याद हो जाएगा, ठीक है, बालक से उबना आपको याद हो जाएगा, तो unwilling to do something, लेकिन पहले के जो बालक हो अगर बाल में कोई गर्म तेल लगा दे तो क्या होता है बहुत ज्यादा अच्छा लगता है अच्छा लगता है तो इस तरह से आपको इसको दोने वर्ड याद रखना है अपने पड़ा होगा बून का मतलब वरदान होता है बून मिंस वरदान और बेन मिंस राप और कर्स का मतलब होता है तो यहाँ सान सावड है अगला है बेंटर अभी हमने तुरंत याद किया बेंटर अभी हमने बेंटर बैड इन एज याद किया था ना बैड इन एज ठीक है बैड इन ए देखे मुझे जैसे याद हो गया तरंत छला जाएगा जैसे बैड заним अेज बैड इन हृट वैट नाज तो बैडद नाज ना तो थूफ सब्सक्राइब सब्धों में ही जो बूरा दख रहा है नहीं पर कि क्या होता है मजाक में चिढ़ाना कि हमक्रें बंदर के हम बोलते हैं रि спорт चिढ़ सके उसको चिढ़ाने के लिए हम क्या बोलते हैं बंदर बोलते हैं तो बैंटर का मतलब हो जाएगा चिढ़ाना किसी को किसी को क्रिटिसाइज करना यहीं कानवर्सेशन विच इस फणी एंड डू नॉट फीरियस है न हम बोल देता है मजाक मजाक में वाई तू तो सार्व प्रोजेक्शन फ्रॉम स्कीस हो इसको आप खाटा भी बोल सकते हैं गाउं में इसको बंसी बोलते हैं जिससे मचनिया फसाई जाती है तो देखो बार्ब बार्ब जो वर्ड बनाया है बार्बी क्यू का मतलब क्या होता है अगर आपने कबाब वाले दुकान पर गय जाता है फिर उसको फ्राइ किया जाता है आग पर तो उसको कहते हैं बार्बी क्यू ठीक है उसको क्या कहते है बार्बी क्यू कहते है तो वह काटा होता है साथ प्रोजेक्शन फ्रॉम फीस हुक ठीक है तो इस तरह से आपको यह याद हो जाएगा बाब से बार्बी क्यू याद हो जाएगे 귀 Hutch by fix दो होते हैं से मिस्वी क्रूव estas a आपने पढ़ा जाती के बढ़े तो क्या होते है तो क्या हैं से ऐटली कुबल होता है अगला वड्स व्मारा वह है बाड बाड का मतलब होता यहां पर किया है बाड मिन्स पॉएट होता है कभी होता है देखें बाड जो है अगर मैं बाड को आपको याद करवाना चाहूं वर्ड नमर 91 तो बाड को अगर मैं थोड़े दिर के लिए वर्ड पढ़ लूं ठीके बड़ बड़ मिन्स क्या पंची तो जो पुएम है जो जैसे bird हो गया नदियां हो गई पहाड हो गय तो bird कवीता पर याने कि पहुत सारी कवीता लिखे गए हैं बहुत सारे से जो हैं लिखे गए अभी तुम मुझे याद नहीं आ रहे हैs जैसे हम पंची उनमुक्त गगन के, आपने एक कवीता सुनी होगी न, हम पंची उनमुक्त गगन के, तो bird पे जो है कवीता लिखेगी, तो bird का मतलब poet अब आपको याद रहेगा, नेक्स वर्ट देखिए, अगला वर्ट है, वो बेर फेस, बेर फेस का मतलब होता है, बेसरम होना, सेमलेस होना, तो दीके, बेर का मतलब होता है, खाली, बेर का मतलब कुछ भी ना पहनना, और फेस का मतलब चेहरा, या बॉडी, जो कुछ भी ना पहनने, वो क्या होगा, बे तिके, Ornate, Ornament, Ornament का मतलब होता है, गहना और Ornate का मतलब होता है, सजा हुआ, अच्छे सा, डेकोरेट हुआ। यहाँपे Well Decorated भी हो सकता है। तो कहना ये है कि बरोक को याद रखेंगे हैं बराक से, बराक ओबामा, ठीक है, बराक ओबामा, तो बराक ओबामा, ठीक है, अमेरिका के राष्टपती थे, और वो कहां रहते थे, वाइट हाउस में रहते थे, जो की well decorated जगह है, प्लेस है, ठीक है, कहां रहते हैं बराक ओब नेक्ट वर्ड देखेंगे अगला जो वर्ड है वह है हमारा बेराज तो आसां सा वर्ड है बेराज का बान्थ होता है बेराज इसको याद नहीं करवाना है बी लाइन भी असान सा वर्ड है बी लाइन बहुत बार हमने एडियंग में भी याद किया जिसका मतलब होता है डायरेक्ट और क्विक रूट यानि कि सीधा और जल्दी का रास्त ठीक है मतलब सीधी रेखा एक सीधी रेखा में तो बी को आपने देखा होगा बी जब चलती ह के ग्रूप में तो उसको हम किया कहते है एक जुन्द में चलती है और सीधे चलती है अच्छा बी के जुन्द को क्या कहतने स्वारम कहते है त्लिख स्वार्म कहते है ट्रणOW को इसको याद करने का तरीकता जो है नहीं बना mimonik इसकी नहीं बन पाई जिसका म्तलब होता है produce करना यह हमारा दूसरा वर्ट है जिसको हमने आन्य नहीं किया निमोनिक नहीं किया तो इसको आप थारी में यहां पे जहां पे आपकी वोक्त की आपने तो इसको इंक्लूट कर लेंगे और इसकी प्रैक्टिस करेंगे से निक्स्ट वर्ड है वह है हमारा बीग घ्रेज देखिए वर्ड नमबब 97 पिग ग्रेज बीग रच वीगरज कामतलब होता है तो गीफ अनुविलिंगली यानि कि बेमं से देना बे मंदरी देना मतलब होता है कि मन ना होना फिर भी किसी चीज़ को किसी को सौप देना दे देना तो इंविलिंग-ली ऑन्विलिंग का मतलब अनिच्छ याद रखेंगे तो देखो इसको ऐसे याद रखेंगे बेग-बी-ई-जी बेग और रूड एक बेगार यान डिक्न द्रखेंगां यहां तो आप ऐसा समझें कोई भिखारी आया अपसे भीक मांगना और उसका और भिएव जो था रूडली था पूर्शी दे दो खाने को तो आपका मन नहीं ता खाने को खाना देने को यह कुछ भी देने को फिर भी आपने जो है अन्विलिंग ली बिना इस्छा बें दिया क्योंकि आप ने इसकी कंडिशन देखि अच्छा नहीं था लिकिन फिर वह क् मतलब होता है चीट और मिस्लीट करना किसी को चीट करना और मिस्लीट करना बिगाइल करना तो देखे यह जो है वह मैंने आपको याद करवाया है बिगुल से बिगुल का मतलब महाभारत वाले महाभारत वाले स्टोरी से मैंने आपको याद करवाया है कि दुरुनाचारी जी इगल बजाने से क्या हो गया था फिर तो यूधिस्टर से जिब पूछा दुरुनाचारी जी ने पूछा कि हाँ भाई क्या सच में सुथाम मारा गया तो यूधिस्टर बोलते हैं कि हाँ लेकिन कोई इंसान नहीं हा थी और उसके बाद जो है क्या हुआ उनका वद कर दिया अब इस पर आप लोग कमेंट नहीं करेंगे जो स्टोरी है वो रियल है चली देखेंगे बिगाईल का मतलब क्या हो जाएगा चीट और मिसलीड चली आगे देखेंगे अगला जो वर्ड है वह है बेमौत देखें क्या है आप बहुत बड़ा कि यह आपने महमत महमत पड़ है बहुत बड़ा हाथी उसको मेहमत कहते हैं घीगे और हुभा जás बड़ा हीज किरियेचर है गर्णा जिसके दाप जो हैसे how yet से और ऐसे भी निकले रहते हैं साइट से ठीक है यह क्या होता है महमत होता है यह याद होगे आपको यह नहीं भी याद हो तो आप इसको ऐसे आध रखें कि बहुमत तो बहुमत का मतलब क्या कोई कि निवेदन करना किसी को ठीक है एड़ रिक्वेस्ट और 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 रिक्वेस्ट और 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 आप का मतलब होता है कि भी हेस तो देखो यहां पर जो भी हेस्ट लगा है ना भी हेस्ट को अगर मैं बहस पढ़ हूँ थोड़ा सा भी हेस्ट ज्यानते देखेग कि कि क्या करता है मतलब क्या करता है कि रिक्वेस्ट करता है या ऐसे समझो ना कि बहस करने से पहले को इस तरह से याद हो जाएगा चलिए देखे बिलकुद आप इंसर मतलेजी एक सारे वर्ट जो है आपको याद हो जाएंगे बस मैंने आपको जैसा बताया वैसा करना आपको यह वीडियो एक बार अभी कंप्लीट देखनी है पूरी और कमेंट करना है कि आपने कंप्लीट कर लिया देखे आपको एक आपने मुझे लगेगा कि आपने वीडियो कम्पलीट कर ली देख ली उसकी बाद मैं पीडियुप बना करके पीडियुप जो मैंने कॉपी पर बनाई है वो 37 या 38 पेज की होगी तो उसकी पीडियुप बनाके जो है मैं टेलिग्राम का अपलोड कर दूँगा वहाँ जाप इसको डाउनलोड करके इसकी प्रिंट आउट निकलवा ली जाएगा और फिर से जो है इस वीडियो को एक बार देखिएगा विद पीडियुप यानि जो आपने हाट कॉपी निकलवाई है उसके बाद आप देखेंगे आपका हर एक वर्ट जो है आपके माइंड में लेन, तक देखान은 और इतना ही करना है धो बार वीडियो देखनी और आपको एक्जाम नियर हो जैसे करके परसो एक गसाम रार पर रिकॉल करना है तिкої मतलब रिवाईज करना है फिरसे एक वीडियो को देखनी है इसक आपका काम हो जाएगा चलिए आगे देखेंगे अग और यहां पर दोनों वर्ड लगे हुए बीनी और भोली तो बीनी बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा द्यालू है तो बनी वलंस का मतलब हो जाएगा क्या काइंडनेस नेक्स जो वर्ड है वनने टू वह है बिट्रे देखिए बिट्रे का मतलब होता है किसी को चीट करना किसी को डिसीव करना या फिर डिसलोयाल होना धोखा देना यह बिट्रे का मिनिंग होता है ठीक है टू भी डिसलोयाल टू डिसीव तो यह सब वर्ड जो है इसको याद करन टो माहमें सिखाती है कि बेटे रे किसी को दोखा मत देना बेटरे का मतलब हो जाएगा तूदिस्योयाल या फिर टूदिसीब छलिए अगला वर्ड है बलैकगार्ड बहुत आसाँ सब उसका मतलब होता है पर सन या फिरता मैं वर्लिएवार्ट जिसके पास moral values न हो उसको हम क्या कहते हैं blackguard कहते हैं आसान सा word है आवारा भी बोल सकते है आप इसको या फिर आप बोल सकते हैं जिसके पास कोई moral value न हो उसको हम blackguard कहेंगे अगला देखेंगे अगला जो बड़ है वो है blatant blatant का मतलब होता है open and unassembed का मतलब होता है बिसर्मी से, तो बिसर्मी के साथ खुले आम, उसको हम क्या कहते हैं, बलेटन्ट कहते हैं, तो देखो, बलेटन्ट को ऐसे याद हो, बलेटन्ट बलतकारी, देखो, बलेटन्ट बलतकारी, टीक है, ऐसे भी याद कर सकते हैं आप, कि जो बलतकारी होते हैं, देखा होगा आप बलात देखो यहां पर लग रहा बलात और यहां पर आ रहा है अंत में जब बलातकारी छूट जाते हैं जेल से तो वह क्या होते हैं बिसरमी की तरह घूमते हैं तो बलात का मतलब ओपन एन अनसेंट Next है हमारा अगला word वह है बलिस्ट बिस्टर का मतलब होता है swelling on a skin यानि कि कहीं पर भी बॉड़ी में क्या होना घाओ होना जखम होना फोड़ा होना उसको हम कहते हैं ब्लिस्टर देखो ब्लिस्टर को याद रखेंगे बिस्टर बिस्टर पे लेटे लेटे जो है पीछ में चा जाले पड़ गया बॉडी में फोड़े हो गया याद रहे दिश्थर पी प्रतव जैसे ही बॉड़ पर याद रहे रहे बिश्थर पे कीड़ा तो आपके क्या हो गया उसके जोड़ होती है डंक होते वह गड़ा है और आपके बॉड़े निकल लाएई तो ब्लिस्थर का Blizzard का मतलब होता है बरफीला तुफान तो देखो Blizzard को ऐसे पढ़ो जार, लास्ट में क्या लिखा हुआ है जार, बड़ी और जार बड़ी और जार जार मिन्स जारा तो बहुत ज़ादा जारा मिन्स थंडा बहुत जारा कब लगता है तो बहुत जारा जारा तब लगता है जब बरफीला तुफान आए ठीक है, जब क्या आजाए बरफीला तुफान आजाए तो Blizzard का मतलब हो जाएगा या फिर ब्लेजर से भी याद रखेंगे कि ब्लेजर लोग कप पहनते है जब बहुत जारा तुफान या बरफीला तुफान है तब नेक्स देखेंगे ब्लेंडर अगला जो वर्ड हमारा वह है ब्लेंडर, ब्लेंडर का मतलब होता है बिग मिस्टेक, हमें याद करने एक जरुवत है नहीं क्योंकि बहुत साथ वर्ड है अगर नहीं भी देखा होगा मुवी तो आपने कयामत मुवी देखी होगी कयामत, नहीं नहीं क्यामत मुवी नहीं पता नहीं कौन सी मुवी थी हाँ गंगाजल अपने मुवी देखी होगी अगर आपने देखी है गंगाजल मुवी तो गंगाजल में एक वadowकती होता है जो पुलिस वाला होता है बहुत बड़ा बलंडर हो गया बहुत बड़ाक यह बे बलंडर होई गवाद क्या हुता है कि अजसे दुगन आते हैं बस से अजसे यूनिफॉर्म में नहीं होते तो उसको लगता है कि आपको है मैं इनसान बल्स का मतलब होता है सर्माना, to become pink in face due to sinus, यानि कि सर्म से क्या हो जाना? लाल हो जाना, pink हो जाना, तो हम बोलता है कि वो blessing कर रही है, वो क्या कर रही है? बesian SCHING कर रही है, blushing कर रही है मतलब क्या? लाल हो रही है पिल्कुल, या फिर ब्लश लगाया जाता है फेस पर ब्लस तो ब्लस के विदे से भी वोड़ी लाल हो जाती है तो ब्लस का मतलब होजाएगा सर्म से लाल होना to become pink in the face due to the sinus next is boisterous तीक ब्लस का मतलब होता है सोरगूल noisy full of energy और बहुत जारे वड होते हैं जैसे pandemonium होता है वही हो जाएगा है आपको आपको अगला है बॉमबास्ट का मतलब होता है आपने मूह से सुध हिंदी के गोले मत छोड़ो मतलब बहुत बोलता है कि बहुत जाथ बढ़ा चड़ा करके है क्या increase करना किसी भी चीज को boost कर देना अगला है बूज बूज का मतलब होता है सराप पीना to take alcoholic drink तो देखो बूज को ऐसे याद रखेंगे बूज सूज बूज से इसको याद रखेंगे हम कि सराप पीने के बाद सूज बूज नहीं रहती सराप पीने के बाद इंसान को कुछ कुछ भी सूजता नहीं है नहीं बूजता है बूजना का मतलब समझ में नहीं आता तो सूज बूज का मतलब आपको याद हो जाएगा तो सराप पीना next is brick bat ब्रिक बैट का मतलब होता है बक जट यानि कि an insult a spoken attack यानि कि बहस करना एक दूसरे को गाली देना उसको बोलते है ब्रिक बैट अच्छा इसको याद केने का तरीका सबसे आसान यह है कि ब्रिक का मतलब होता है क्या है इट ब्रिक मिंस क्या होता है इट आपको पता होगा तो ब्रिक का मतलब क्या होता है इट होता है अब आपने देखा होगा बहस के बाद लोग जो है इट चलाते हैं दू दूसरे पर अट्यक बोलना नेक्ट वर्ड है हमारा ब्रूटल बहुत बार मैंने आपको याद करूए है ब्रूटल का मतलब होता है सेवेजली वाइलेंट यानिकि निर्दवी वाइलेंट ब्रूटल क्रूएल इसको यहाल रखेंगे कि बुरा था ठीक है बुरा था बहुत इस तरह से आपको याद होता है कि बूरा था नेक्ट बखकल का मतलब होता है डबाओ में तूट जाना क्रमबल का मतलब होता है कीमा अंडर प्रेसर तो देखिए आपने बेल्ट पहने होगी बकलस उसमें प्रेट का घ्रकर लगोसा नहीं प्लन होता है ऌधाय्ट या हो तो तूंट जाता है वह जिकत है क्सूंट का नतल स्चाहएं देखेंगे ग्ला वड़ेल्ड मेंवन dissert namely कृपरी नो to hurt, frighten someone, तो देखो क्या है आगर कोई bull है, जैसे समझो कि साण कोई मिल गया आपको road पे और bull ने आप पे एक अठेक कर दिया या पे आपको hurt कर दिया आपको परिसान कर दिया, bully कर दिया तो यह हो जाएगा, to hurt, frighten someone bully, bull से याद रखेंगे Next, bunk बंक का मतलब तो है टू लीव विदाउट परमिस्टन सबने बंक किया होगा स्कूल कॉलेज ना बंक मारना इसको बोलते हैं अस्कूल से बंक मारके फिल्म देखने चले जाना कहीं और चले जाना तो इसी को बोलते हैं अगला जो वड़ है वह है बुच्चर देखिए बुच बारबर ना बारबर का मतलब नाई देखिए कबैल का मतलब होता है सड़ेंत्र करने वाला समू तो कबैल को कबीला से भी याद करता है कि कबीला में जो है सब सड़ेंत्र करके हमें ससाने की कोसिस कर रहे हैं ऐसे भी याद कर सकते हैं या पिर ऐसे याद रखे हैं कबैल को क काबिल मूवी आपने देखी होगी रितिकर रोसन की तो उसमें रितिकर रोसन क्या करता है तो सडयंत्र करता है गुंडों को मारने के लिए विलन्स को मारने के लिए प्लान बनाता है तो यह ग्रूप पीपल की के से यहाद हो जाएगा अच्छा नेक्त वर्ट जो है हमारा 120 थेकिंगे 120 नंबब है वो है देखें कैसे का मतलब होता है यह लिखा है लेकिन इसको पढ़ते कैसे हैं तो कैसे का मतलब होता है hiding place च्पाने का जगह तो आपके phone में जरूर word आपने देखा होगा मोबाइल में मेरे में तो रहता है कैसे का मतलब क्या होता है फाइल बनी वह रहती है उससे बहुत सारी छुपी वह रहती है वो दिखाई नहीं देती तो इसे भी आध रखेंगे या पर इसको इसे याद रखें कैस से तो कैस के लिए कैस छुपाने के लिए जो सेट होते हैं वह एक hiding place बनाते हैं ती जोरी बनाते हैं धे वहाँ पे ठीक है पहले जो आने में लोग जो है एक डिवाल में या पर पर कहें प्र हाईडिंग place बनाते थैं कैस को छुपाने के लिए तो कैसे याद रहेगा तो आपको याद हो जाएगा हाइडिंग प्लेस नेक्स्ट वर्ड देखेंगे नेक्स्ट वर्ड जो हमारा है 121 ककोफ़नी का मतलब होता है हार्स मिक्षर आप साउंड यानि कि बहुत ज़्यादा क्या होना कोला हाल होना साउंड आना खला होना आप क्या देखो क्कोफ़नी में एक वर्ड आ रहा है को थीक है फोन आपको पता है फून का मतलब क्या होता है हुते फोन में साउंड से आपको पता चल जब लेकिन क्या है कई पढ़नों थोड़ा जैसे अपने फोन किया किसी को और प्वोन पे उधर से funny type का कोई sound आ रहा है का है का है का है का है का तो आप क्या बोलोगे कि कुछ harassed sound आ रहा है तो इस तरह से आपको याद हो जाएगा कगो funny का मतलब क्या हो जाएगा हार्स mixture of sound अगला देखेंगे next word next word है 122 वो है कडेवर का मतलब होता है शव यानि कि a dead human body अब इसको याद कैसे रखे हैं कडेवर को देखो कडेवर को आप थोड़े तरी के लिए अग इसको पढ़ो car driver ठीक है कडेवर car driver कडेवर car driver अब जो car driver है तो का जो driver है driver का समझो कोई accident हो गया और उसमें उसके डेथ हो गई तो उसका सव जो है क्या है उसको बोलेंगे हम कडेवर तो कडेवर का मतलब क्या हो जाएगा dead human body next है अगला जो वर्ड है 121 वो है cadence cadence का मतलब होता है regular rise and fall of voice यानि कि sound का उपर नीचे उतार चड़ाव बोलते हैं इससे अपने music सुना होगा song सुना होगा तो उसमें क्या है कि music पे जो है उतार और चड़ाव होते है sound का उतार होता है है चड़ाव होता है music में song में तुसरी को बोलते हैं cadence तो cadence को याद रखेंगे ऐसे कि देखे dance cadence में एक word आरा dance dance का मतलब dance करना तो जो लोग dance करते हैं तो beat पे करते हैं ठीक है जब beat जो है song की जाए cadence याने dance में तो cadence का मतलब हो जाए कि regular rise का मतलब उपर उठना पॉल का मतलब नीचे गिरना और voice नेक्स्ट वर्ड है हमारा 124 वह है कहूट का मतलब होता है सडे अंतर रचना ठीक है सडे अंतर रचना का मतलब होता है acting together generally for a dishonest purpose यानि कोई बहिमानी वारी नियत की बात जैसे सडे अंतर होना सडे अंतर रचना किसी के लिए तो उसी को हम बोलता है कहूट तो इसकी भी जो है नहीं बनिये तो आप इसको भी जो है आप नोड कर लेंगे कहूट को ठीक है चुली देखिए अगला है calamity का मतलब ह होता है disaster तो देखो natural calamity आपको पता है जैसे भुकंप है earthquake या फिर बाड़ आ जाता है सुनामी आ जाती है यह सब क्या है calamity है तो calamity का असान सा वर्ड है जिसका मतलब होता है disaster चलिए आगे देखेंगे next word जो हमारा है वह कॉल्ड्रन का मतलब होता है कड़ाई तीक है यानि क जिसके large Katie आप इसको large cattle भी बोल सकते है अर्व कराई होता है अब देखो को ईभी को काल्डौन को अगर मैं ऐसे काला हो गया धो होया दो कोल्डो काला हो गया धो आप 3-4 बार ॐए हो जाते हो रेगलर एना यूदो काली का से काली की जुरत पर आप ऑल्डों का का मतलब हो जाएगा लाज केटली केटली याद हो जाएगा आपको अगला वड़ देखेंगे नेक्ट वड़ जो है वह है कैलीबर का मतलब होता है एबिलिटी तो कैलीबर आपने जो गोली गोलियां देखियोंगी जो गोलियां होती है या फिर जो गन होता है तो देखते हैं कि कितने कैलिबर की है जो गोलियां जाज की जाती है अपने देखा होगा जब पुलिस वाले जब गोली पगड़ते हैं या फिर असला और बारूत पगड़ते हैं तो बोलते हैं कि इतनी कैलिबर की जो है गोली मिली है तो कैलिबर का मतलब होता है एबिलीटी छमता ठीक है त है Üर्स कि का मतलब होता है सुन्दर लेखन यानि कि सुन्दर हógर और फ और वर्ट करसे हूं और दूसरा है कि कल तो आप ऐसे बोलेंगे कि कल ही graph पर ठीक है कल ही जो है graph पर उसने एक सुन्दर सा लेख लिखा है कोई ऐसा बच्चा है जो graph पर यह जो graph पर होता है उस पर सुन्दर सा लेख लिखाया तो कैलिगरफिक का मतलब हो जाएगा आर्ट ऑफ राइटिंग ब्यूटेफिली अच्छा नेक्स्ट वर्ड देखेंगे नेक्स्ट वर्ड है हमारा कैलस 129 वर्ड जो है कैलस का मतलब होता है क्रूवल निर्दई जिसको हम निर्दई बोलते हैं कैलस इसको आप दो पार्ट में ड पून तक नहीं उठाया यानि कि फोन तक नहीं उठाया मतलब बहुत जाद क्या है कठोर दिलता है कैलस है निर्दई है इस तरह से आपको याद हो जाएगा नेक्स्ट एक कलो देखें कैलो का मतलब होता है वन विद लिटिल एक्सप्रियेंस और नॉलेग यानिक एक ऐसा वेक्सी जिसको बहुत जाद एक्सप्रियेंस नहीं हो आप इसको अनुभव हीन बोल सकते हो तो इसको मैं ऐसे याद करेंगे कल आओ कल आओ तो आप ऐसा समझिए कि आप कहीं पर हॉस्पिटल में गये और वहां पर डॉक्तर उपलब्द नहीं थे और वहां पर है उसको इतना अभी एक्सप्रियेंस नहीं है इसलिए आपको उसने कहा कि भाई कल आओ आज डॉक्टर साथ नहीं है तो क्या लोग का मतलब हो जाएगा लिटिल एक्सपिरियेंस यानि कि कम नॉलेज होना नाच्ट कैन्वस का मतलब होता है स्टीक वोट यानि कि वोट मां रहेंगे तो कैन्वस का मतलब आपको याद रखना है कि भूम भूम कर क्या मांगना वोट मांगना सीख वोट नेक्ट एक बहुत सांता वर्डे क्या आप इसको याद रखेंगे क्या एक पूंजी पैसा वही लिखा हुआ है क्या पूंजी उपलब्द कराना यानि टो सप् का मतलब होता है सरेंडर कर दिना तो ऐसे हम याद कर सकते है इसको कि काפिटल परिष्मेंट के डर से चापिटल परिया करण कर दिया यहाद रखेहां का सने क्या प्याकर कर दिया कि वेकार्में कर जाएका वेछण सब्सक्रीट क्या कर दो समद कर though आफ या पिसका इसका Aslow या फिर ऐसे याद रखेंगें Captain it's too late we will have to surrender Captain Captain it's too late we will have to surrender हमें क्या करना पड़ेगा Captain बहुत देर हो चुका अब हमें Surrender करना पड़ेगा तो Captain का मतलब Surrender अब इतना बोल दिया तो अब तो याद होई जाएगा आपको अगला है Capricious Capricious का मतलब होता है कोई Fickle Minded का मतलब बोल सकता है कि Sun की उसके दिमाग में कुछ कहा नहीं जा सकता है इसके दिमाग में क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है मतलब Sudden कुछ भी कर देने वाला ठीक है Sudden Change in Behavior किसी के अगला वड है अगला वड है क्यार करकस कर लेंगे जब आप पीडिया पर निकालेंगे तो आप लिख लेंगे Sudden Change in Behavior चल रहा है अगला वड है अगला जो वड है हमारा वह है क्यार करकस बहुत असानता वड है क्यार करकस का मतलब होता है Dead body of large animal यानि किसी जानवर की मृत्त सरीर को हम बोलता है क्यार कर और एस से इसको दो पार्ट में डिवाइट कुजें कार और एस तो कार से एक S की क्या हो गई accident हो गई S का मतलब गधा तो कार से एक S की ठीक है यानि कि कोई रोड पे खड़ा था गधा और उसकी कार से accident हो गई और वो जो है मरे गया तो करकस का मतलब हो जाएगा मृत सरीर जानवर का किसका a dead body of animal ठीक है और large animal तो यह आपको याद रखना है आगे देखेंगे अगला जो बड़ होए कार्डिनल का मतलब होता है important ठीक है यह जो cardinal वर्ट देखरा है आपको 136 में कार्डिनल का मतलब होता है most important अच्छे cardinal आपने पढ़ा होगा one word में कार्डियों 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 लॉजिक्ली यानिकि जब होता है काडियो में हाट यानिके हमारे दिल से रिलेटेट तो हमारे पूरे बौड़ी में सबसे मोस्ट इंपोर्टन जो पार्ट है वो क्या है दिल है तो उसे को बोलते हैं कार्डियो ठीक काडिनल का मतलब याद रखना है most important ऐसे भी आद रखेंगे आप छिली अगला जो वाट है हमारा वो है करीन करीन का मतलब होता है from side to side while moving forward quickly यानि कि तेजी से आगे बढ़ते हुए दाएं बाएं हिलना आपको जनरल से प्याद रहना चाहिए दाएं बाएं हिलना इसको याद रखेंगे करीना से ठीक है तो करीना moves her body while dancing मतलब जब वो dance करती है या पर कर रही थी उसकी बाड़ी जो है move वो रही थी इधर से उधर तो करीन का मतलब अब आपको याद रहेगा move होना इधर से उधर कारणीज का मतलब होता है जंसाफ़ा स्लयटर घ्रोटर या इसमें जो फिसने करवाया था जैन Не जन्रेज जन्रल डायरे जब करवाग Ingle degree इंग्लेंड पहुंचा था इसनौ सम पर हो धुशन कुक्षी रहे स्पाइब का मतलब होता है दिल फेक, one who has lots of sexual relationship, one who has lots of sexual relationship उसको बोलते हैं कैस नोवा, तो कैस से याद रूखो और नोवा से याद रूखो एता समझो कि किसी के पास क्या है, कि एक नोवा कार है किसी लड़के के पास और उसके पास बहुत जज़धा पैसा है, तो उसके क्या हैं बहुत सारे रिलेशन्शिप हैं अगला वर्ड है हमारा कर्टेस्ट्रॉफी का मतब होता है विपत्ती संकट जैसे क्लाम्टी हमने याद किया था ना क्लाम्टी का मतब क्या होता है विपत्ती संकट उसे को बोलते हैं कर्टेस्ट्रॉफी और सदें डिस्ट्रॉफी एवेंट अन्प्लीजेंट एंड डिजास्ट्रॉफ तो याद करना आसान है इसको काटा से याद रख ले कि जब भी कोई क्या करती है जमीन को दो पार्ट में काट देती है डिवाइट कर द एक केव वर्व और एक केव नाउन जो वर्व है उसका मतलब होता है दवाव में तूट जाना कॉलस्ट गिव इन्टू डिमांड दूसरा जो नाउन है केव का उसका मतलब होता है गुफ़ा अलाज होल ऑन दा साइड ऑफ ही यह दूसरा वाला याद करने के जरूद है नही क्योंकि यह सब को पता है केव का मतलब गुफ़ा होता है पहला याद कीजिए कि केव का मतलब क्या दर रखना है आपको तो कॉलस्ट यानि कि दवाव में टूट जाना गिव इन्टू डिमांड जैते कौन से हैं आपर तूट जाना का बात हो रहा है यहां पे समझे तूट आगे देखेंगे अगला जो बड़े हुआ है sensor sensor का मतलब होता है प्रति बंदित करना यानि कि तु बैन और अनेक्पेक्टेट पार्ट यानि किसी भी अनेक्पेक्टेट पार्ट को बैन कर देना और दूसरा पार्ट है sensor sensor का मतलब होता है निंदा करना क्रिटिसाइज करना तो दोनों इस तरह से आपको याद रखने हैं कि अगर लगा हुआ है अगर इस ओ आप चर्बन करना तो दोनों सेंसर सेंसर से याद रखने बस इतना ज्यान में रखना कि सो आर जिसके लाश में आया उसका मतब होता है बेन करना और अगर देखिए के अगला जो वड़ हो हमारा की जो का मतब होता है है अवेवस्ता होते हैं तो ऑवे वत था है इसको हम याद रखें कैस से कैस का मतलब डी मॉनेटाइश्इशन हुआ था तो नोटबंदी जब हुई थी तो क्या हुआ था कि पूरे देश में डिजॉडर मतलब तुम्पली डिजॉडर होगा था चारो तरफ हला हो रहा था कि हां गवर्मेंट ने शक् बैंकों में पैसा जमा करने लिपूर अभी लगा हुआ है वहाँ है क्यों का मतलब होता है हलाकि यह वर्ड असांत है इसके लिए किसी नीमोनी के जरूरत नहीं है सबको पता होता है वर्ड क्यों सिटी यह आपको याद हो जाएगा इस परसे अगला है करिजमेटिक का मतलब ह होता है आकर्सक अट्रेक्टिव लगना बहुत अच्छा दिखना तो देखो इसको याद रखेंगे हम करिजमा बाइक से बाइक आपने देखी होगी करिजमा बाइक जो है बहुत ज्यादा अट्रेक्टिव दिखती है तो हम याद रट लेंगे कि करिजमा बहुत ज्यादा तो इसको चस्ट से याद रहें जिसका मतलब क्या दिल मेपने मदेश्ट का मतलब क्या पवित्र आगे देखेंगे हैं अगला जो वर्ट है हमारा वह है सौवेनिजम का मतलब होता है सौवेनिजम का मतलब होता है हमारा feeling of superiority due to the race or gender मतलब होता है कि छवी बड़ी दिखाना अपनी छवी को क्या कर देना बहुत बड़ा दिखाना बड़पन की भावना होना अपनी नसल या मर्द के होने पे अपने आपको बड़ा दिखाना उसको बोलते हैं हम सौवेनिजम इसकी कोई निमोनिक नहीं बनी है तो बस इतना याद रहा है सौवी में एक वर्ड आ रहा है छवी देखो हम इसको आपनी च्भी को बड़ा दिखा रहा है मतलब अपने आपको सुपीरीयर समझ रहा है तो इसी वड़ से आपको याद करने का तरीका मिल जाेगा साबनीजिम चाली स्टेक्छा अगे देखेंगे अगला है चीट का मतलब होता है धोकेवाज धोखा देना तो आसान वड़ है इ चीट करना चीट का मतलब होता है यह मैं आपको याद करवाया है चाइल्ड को डाटा मत करो मतलब बच्चे को जो है डाटा मत परो त्याद हो जाएगा चायट का मतलब हो आगे रेखेंगे अगला व्हों है सब सारे वटंश क्या होता है तो make a loud complaint or demand यानि कि बहुत ज़ाद क्या करना हला करना, सोल मचाना या फिर सिकायत करना, मांग करना उसी को आप glamour बोलते हैं तो glamour को आप glamour से याद रुखो glamour का मतलब क्या सुन्दरता है तो ऐसा समझो कि कोई glamorous model आ रही है model का मतलब कोई लड़की आ रही है उसको देख करके लोग क्या कर रहे है clamour कर रहे हैं, हला कर रहे हैं ऐसा भी देखा होगा आपने की कोई heroine आ जाती है तो लोग हला करने लगते हैं clamour का मतलब क्या करना, हला करना to make a loud complaint or demand नैशे, clandestine देखिए तो plan this time क्या हो गया भई failed हो गया, plan this time fail हो गया, clandestine plan this time fail हो गया क्यों failed हो गया, क्योंकि किसी ने secret को leak कर दिया तो clandestine का मतलब हो जाएगा secret, plan this time ठीक है, तो clandestine, plan this time secretly, next देखेंगे चले, आगे देखेंगे अगला जो हमारा word है, वो है class, देखें, class का मतलब होता है जो class जो word देख रहा है उसका मतलब होता है one who cheats or deceives या फिर the act, sorry कहां पढ़ लिया मैंने, यहां देखें class 152 की बात कर रहा हूं, इसे पहला टाता हूं यहां देखेंगे class word 152, class का मतलब होता है जो और से थाम लेना, मतलब के लिए चीज़ को पकड़ लेना, hold करना, grasp और clasp में कोई जादर definite नहीं, grasp, तो हम कोई भी चीज़ करते हैं, मतलब क्या करते हैं, grip करते हैं, gripping, grip से आपको पता होगा, जैसे bat का grip होता है, तो हम grip को पकड़ता है, clasp, grasp, तो grasp का मतलब ही अगला देखेंगे, अगला वर्ड है, cloak, cloak का मतलब होता है, long gown, यहापे to hide, मतलब एक long gown है, जो body को छेपाने के लिए यूज़ किया जाता है, उसको हम कहता है, clock को log से याद रखो, loak के लिखा हो, तो आप इसको log से याद रखो, loak क्यों लगाते हैं, log छेपाने के लिए, कहीं पर भी lock इसलिए लगाया जाता है, ताकि हम छिपा सके, वह ही है, clock, lock, अगला देखो, अगला जो वर्ड है, वो है, collision, देखें, collision का मतलब होता है, क्या, किसी से दोस्ती कर लेना, साजह कर लेना, संधी कर लेना, प्याद रखो, to a temporary alliance, alliance का मतलब तो आपको पता होगा, क्या होता है, संधी कर लेना, समझोता कर लेना, तो आप इसको ऐसे याद रखें, collision government से याद रखें, collision government का मतलब क्या होता है, कि government जो है, collide कर लेती है, एक दुस्य से मिल जाती है, और सरकार बनाती है, तो उसको कहते है, collision, चलिए, अगला वट देखेंगे, कोडल, कोडल का मतलब होता है, बहुत जादा लाड़ प्यार करना, to protect something, someone too much, किसी को बहुत जादा protection देना, protect करना, प्यार करना, लाड़ प्यार करना, तो उसी को कोडल कहते है, तो देखो, कोडल, especially जो यूज किया जाता है, तो हम ऐसे याद करेंगे, कोडल, नूडल, आप पढ़ेंगे, कौडल, नूडल, कौडल, नूडल, कौडल, नूडल की आपको relate हो जाएगा, तो आजकल के माव अब क्या करते हैं, बच्चों को बहुत जादा लाड़ प्यार करते हैं, और बच्चे जो भी मांगते है, नूडल मांगते हैं, खाने को बच्चे को नू को रिलेट करना क्वेश्चन आता है एक्जाम में जब हम 9 10 में पढ़ते थे 11 12 में तो एक क्वेश्चन आता था को रिलेट दा वर्ड्स का मतब क्या क्रम में रखना तो इस तरह से आपको याद हो जाएगा तो पुट इन प्रॉपर और यानि कि घलती ढूंदने तो मिलान करना तो वही ओजाएगा क्वलेट को रिलेट करना नेक देखो अगला जो वर्ड है 157 वह है को लिजन का मतलब होता है क्या कि तक्कर यानि दा एक्ट ऑफ हीटिंग संथिंग विद अधर तक्कर टीक क्लीजन तो इसको आप जो है नोट कर लेजेगा को कहीं पर लिख लेजेगा इसकी जो है प्रैटिस करेंगे तो याद हो जाएगा आगे देखें कॉमबेट का लडाई आपको पता है बहुत सांसा वड़ है कॉमबेट करना नहीं याद है तो ऐसे याद रखेंगा कि बाते कम कर लड़ना सुरू कर अब तो कम बाते कॉमबेट का मतलब क्या हो जाएगा और फाइट असप्रेशली डियूरिंग वार यानि कि वार में युद्ध में क्य नेक्स्ट है कमेंडेबल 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 का मतलब होता है प्रेज वर्दी प्रेज का मतलब तारीफ तो हम बोलता है कि क्या कमेंडेबल जॉब किया है तुमने तो मैं वीडियो बना रहा हो तो आप कमेंड करोगे कि कमेंडेबल यानि कि प्रसंस निये कार रहे तो तो commendable job यानि कि persons नहीं है, next word है हमारा 160, commute, commute का मतलब होता है यात्रा करना जो नीमित हो, ठीक है, या फिर to make the same journey regularly, या फिर to make changes, और इसकी जो है नीमोनिक नहीं बनी है, तो इसको आप note कि जाएगा, ठीक है, commute को आप note कर लिजाएगा, छिले, आगे देखे, compliment, compliment का मतलब होता ह I think that improves, यानि कि हम इसको पूरक भी कहते हैं, और हम math में पढ़ते हैं, geometry में, complimentary angle, आपने पढ़ा होगा, triangle में, complimentary angle, मतलब पूरक कोन, complimentary angle, तो compliment का मतलब क्या होता है, I think that improves, आगे देखे, conceal, conceal का मतलब होता है, छिपाना, इसे पी चीज़ को hide करना, to hide, ठीक है, तो उसको हम कहते seal, तो seal, किसी भी चीज़ को seal क्यों कि जाते है, ताकि वो छुप जाए, किसी भी चीज़ को seal कर देते हैं, हम उसको pack कर देते हैं, seal कर देते हैं, उसको छुपाने के लिए, hide करने के लिए, तो conceal का मतलब याद हो जाएगा, आपको छिपाना, अगला है concede, concede का मतलब होता है स्विकार कर लेना admit to be true बहुत असान है आप इसको acid से याद कर लें सेम जैसे हमने acid से याद किया था कि क्या होता है कि दिखाए दाता है movie वगरा में acid लेके लड़का जो है लड़की को propose करता है कि मतलब मेरा proposal किया था अगर आप याद करोगे एक वर्ड आया था अक्सीड का मतलब स्विकार करना admit करना तो उसी तरह से यहां पर इसे बड़ें नेक्स्ट है कंकर ठीक है कंकर इंग बनाया हुआ है कंकर का मतलब होता है सहमत होना to agree with someone to agree with someone तो आप ऐसे याद रखो कि जब class होती थी पहले स्कूल में तो मैं पूछती थी कि कौन-कौन काम कर लिया है तो हम बोलते हैं हमने कर लिया हमने कर लिया मतलब mostly बच्चे जो सहमत होते थे कि हमने कर लिया लेकिन कुछ बच्चे ऐस है आगे देखिं क्या है कंडोलस कि की तुम्हें सवे तो यहां ऑगे यहां मतलब होता है किसी को सिम्पती देना सकूर की किसे कि मर जाता है तो सब उसको बोलते हैं हुए कि मैं zाहनुपू तुमहारे साह साथ ही तु मेरे चैन मेरे साथ में डाइब Keeping Keeping appreciate कि थ मश्चे होता है तो कंदोलंज का मतलब होता है सनवेधना व्यक्त करना करना कि आगे कि कि front में कब होते हैं जब हमें उससे लड़ाई करना होता हैं बोलते हैं कि किसी की हिम्मत नहीं मेरे आगे आने की मेरे सामने आने की तो front याने की टकराओ, fight, argument, confrontation, अगला वर्ड देखेंगे अगला है, वर्ड नंबर 167 देखें कौन सी क्रेट का मतब होता है हमारा यानि किसी भी चीज को पवित्र बनाना देखो इसमें जो वर्ट आ रहा है कि डेखे स्ट यक्रेट साुंड स्ट्ट करहाता हूं स्ट रहा हो सैक्रेट करकर रहा है कंद सेक्रेट सalayार सैक्रेट Cathy का मतलब क्या आपको याद हो जाएगा आगला है कौन से पीक्विश का मतलब होता है क्लियर क्लियर दिखाई देना या पर पर्टेक्च होना तो इसको आप याद हो कंस पिक्चर से देखो कंस कंस और पिक्चर तो देखो क्या हुआ क्रिशन भगवान से कक्रिशन भगवान ऒढ़े इसी के कंस को अपने मिर्टिय दिखाई को के मुझे मौने वाली तो शकलेह दोनों अगले वरड वह है वह है बैंने नियुक्त की सबटत कांप सते कंढूपय। उन मेज़ना बन नशुट्प संकूंध्य यहीं सब्सक्स सब्सक्रारे निलीगल है इसको आप याद रहाइं। लाहौर कॉंसेप्रेशी के बारे में पता होगा सडेंद्र कारी सडेंद्र के बारे में पता होगा तो इसका मतलब होता है वह प्लां सम्थिंग इलीगल अगला जो बड़े हुआ है अगला है कौँ तो बारे में बहुत विए कि कोड में केस जाता है तेंपल अगल के बारे कि यानि कि कोई साथ भी कोटो सुप्रीम कोटो हाई कोटो बहुत देर तक विचार करती है तो नहीं देज़ी लंबा विचार करती है अग्ला जो वड़न है कॉन्व सेंट का मतलब होता है देखें करें और दोनों वड़ सेम होते हैं कॉन्वेल्स होिस सब्सक्राइब करना कि देखते किया कि वैसे याध़ रखेंगे P किसी को convince करना convey करना convey और यहां पर लिखा हुए less less और send Convulsant ठीक है तो convey हम किसी को समझा रहे हैं कि भाई अभी मैं पूरा 100% नहीं हुआ हूँ ठीक अभी मैं send का मतब century मतब 100% मैं अभी पूरा अगला जो बड़ हमारा वह है Convergent का मतलब होता है किसी भी चीज की knowledge होना having knowledge of Convergent 172 जिसका मतलब होता है किसी भी चीज की knowledge होना ज्यान होना तो आप इसको याद रते हो ऐसा है कि through conversation you can gain more knowledge अगर आप किसी से conversation करते हो किसी से बात्चीत करते हो तो you through conversation you can gain more knowledge तो इस तरह से आपको याद हो जाएक Convergent का मतलब knowledge होना next Convict Convict आसान सा वड़ है Convict का मतलब दोसी होता है Conviction Convict तो याद कवानी वाली बात ही नहीं है One who proved guilty अपर to be proved guilty अगला जो बड़ है 174 Convict का मतलब होता है friendly होना Convict convert का मतलब होता है kya होना अब फ्रेंडली होना हम इसको एसयाज रखेंगे क्वाली तिक क्वाली थी क्वाली कॉन वाली थी तेरी दोस्त कौन वाली थी आपसे समझो कि आप घर आपके बहुत सारे friends आये हैं, तो मम्मी आपसे पूछती कि तेरी वाली दोस्त कौन सी थी, तो वही हो जाएगा, conveivalty का मतलब, क्या friendly, ठीक है, अगला जो वड़े होगा है, corporal, corporal का मतलब होता है, corporal, corporal का मतलब जो है, वो होता है, body related, यानि कि bodily, corporal का मतलब क्या होता है, माथा, यानि कि सर, यानि कि जो हमारा head है, तो यह हमारे जो है, body related है, तो corporal का मतलब हो जाएगा, bodily या फिर सारे, next है हमारा, 176 में देखेंगे, क्या है, corpse, c-o-r-p-s-e, corpse का मतलब क्या होता है, dead body of a person, यानि कि मुर्दा सरी, तो आप इसके जाद रखें, corpse को, corpse मिला है, corpse का मतलब क्या, police वाले को क्या मिला है, corpse मिला है, corpse का मतलब क्या होता है, मुर्दा सरी, c-o-r-p-s-e, a dead body of a person, देखेंगे अगला जिव वह कर्याइब करोबिरेट का मतलब होताय कंफर्म और सपूर्ट याणि पूस्टि करना किसी वी चीज़ को सपूर्ट करना कंफर्म करना कि हँआ ऐसा है तो palavra secular को आप ऐसे यांगे rests कार्बो है डीट कारपड़ीट से मैं आपसे अगर सब्सक्राइब कि जो जो फिर नहीं से ख़ान और। और प्रोटीन को बॉडे बिल्डिंग पूड कहते हैं विटमिन और मिन्दल को जो है प्रोटेक्टिव फूड कहते हैं पढ़ा होगा आपने तो कॉर्बरेट यानि कार्बो हाइड़िट का है एक एनर्जी गिविंग फूड है तो आप बोलेगे हां यस कंफर्म है न हां सप सपोड करो गया मेरी बातों को कहा है तो कॉर्बरेट का मतलब याद रोजाएगा आपको कंफर्म और सपोर्ट चलिए नीक्स देखेंगे अगला जो वर्ड है वह है कांटनेंस का मतलब होता है यानि कि फेस का एक्स्प्रेशन या फिस्यल एक्स्प्रेशन आप बोल सकते ह तो देखो countenance जो word है इसको ऐसे याद रखेंगे कि आप किसी school में teacher हो आप यह समझी आप किसी school में teacher हो और आपने बच्चों को जो है यह पर छोड़ो आप समझो कि आप बच्चे थे तो लास्ट में school में क्या होता था कि counting होती थी जो बच्चे गाउं से होंगे सरकारी स्कूल में पढ़ते होंगे या फिर कुछ भी प्राइट में चोटे मुटे में पढ़ते होंगे तो उनको पता होगा जब छुटी होती थी तो लास्ट में एक counting करवाया जाता था मैं के द्वारा सर के द्वारा चुटी होने से ठीक आद का मतलब होता है क्या चेहरे का भाव होना तो हम उसको वही बोलेंगे काउंट करने के लिए बोलते था हम 10 तक उन बच्चों का फेस जो अलग रहता था जैसे चुटी की घंटी होती थी चलिए अगला वट देखेंगे 179 कपलेट का मतलब होता है कि तू सक्सेसिव राइमि दूभी पदी कभीता बोल सकते इसको ठीक है तो कपल से याद रखें कि तू का मतलब होता है कि तू सब्सक्राइब कर दो चलिए अगला है क्रेंप बहुत आसाना इस प्रम का मतलब होता है मढोर होना है के एंई हैमपर और रेस्ट या फिर पैनफुल इन वलंटरी हो गया मतलब क्या हो गया मसल में मडोर आ गया तो उसी को बोलता है अगला है अगला जो वड़ है 181 वह क्रडेसेंसल क्रडेसेंसल का मतलब होता है क्वाल्टीज क्वाल्टीज या डॉक्युमेंट प्रूविंग एबिलिटी एड एक्सपिरियेंस यानि कि योग्यता एवं अनुभाय उसको क्या कहते हैं तो इसकी निमोनिक नहीं बनी है तो इसको आप नोट कर लेंगे तो आप इसको इग्नॉर नहीं मारेंगे आप इसको नोट कर लेंगे ठीक हालाकि मैं जब पीडियोफ दूँगा तो इसमें जो है टिक लगा हुआ मिलेगा आपको अपने तो उससे भी आप याद कर सकते हैं या फिर आपको याद रथे हैं ठीक है कुक का मतलब क्या होता है खाजाना कुक का मतलब खाना आप ऐसा समजो क्रुप्ट जो है आपके पैसे खा गया क्रुप्ट जो है क्या कर गया आपके पैसे खा गया तो क्रुप्ट का मतलब क्या हो जाएगा बैमान बैमान रखते हैं तो दूसरी के पैसे खा जाता है तो क्रुप्ट का मतलब हो जाया क्या बैमान अगला बड़ देखेंगे कल्म अब तक चलते रहते हैं तो मतलब क्तल जब तक वह कि खतम नहीं आ जाती तब तक वह चलते रहते हैं तो कुष्ट का मतलब क्या हो जाएगा तो रीच एप वाइट अन् furnish कुल्पक प्रिट क्या मतलब धोसी होता है कुल्पकूरेट बोलते हैं इसको क्लपरीट का मतलब क्या को उसे बाधार डालना या फिर उसको रोकना उसको हम बोलते हैं तो चेक और रेस्टरेंट इसकी निमोनिक नहीं बनी है कर्व की तो कर्व आप नोट कर लेना चलिए आगे देखेंगे डैब हैंड का मतलब होता है बहुत ज़्यदा एक्सपोर्ट होना किसी भी काम ले तो द ममी बार-बार आपके पास आईगी डब्बा ढखन खुलवाने क्यों क्योंकि आप क्या हो गया हो डैब हैंड हो गयर वह एक्सपर्ट हो जाए लेया तो जाएगा आपको नेक्सट वर्डर डैबल के मतलब होता है वर्क इन नॉन सिरियस यानि कि बीना सिरियस वे जो है काम करना अजरो कोछ लोग जिम में जाते हैं ठीक है वह नॉनरय से काम करते हैं करते हैं कर रहे कोछह लोग तुम nessa है ले ले लएते हैं अगला है डांड़ होता है silly और stupid आपने एक idiom याद किया होगा मैंने आपको करवाया होगा as dofft as brush as dofft as brush का मतलब भी क्या होता है एकदम मुर्क तो वह है डाफ्ट का मतलब क्या इकदम मुर्क तो याद मैंने आपको याद करवाया है तो तरह से आपको याद हो जाएगा या फिर आप इसको डफर से भी याद होता है तो देखो डफर है तो बच्चे के दात कैसे होता है देखा जब बच्चें होंगे दो तीम साल के दात जो हैं बहुत जादा छोटे होते हैं क्यांकि दूद्र होता है तो डेंटी का मतलब को पता चल गया कि छोटा और सुन्दर नेक देखें डेली डेली का मतलब होता है अगला जो बड़ हमारा वह है 190 जो है उसमें लिखाओ है डेली डेली का मतलब होता है प्रोक्रेस्टिनेट या फिर टू विस्ट टाइम और डू सम्थिंग स्लोली यहनि किसे भी काम को जो है धीरे-धीरे करना ताकि समय बरबाद हो इसको याद करेंग तो ऑप पढ़ाएंगा डॉल यहारा जाती थी क्योंकि जो लेके दाड नहीं सकता तो अधीरे दीरे करना श्रूली करना एक डूली से याद गोक्रण मतलब मतलब हो जाएगा चलिए 192 देखेंगे डैंग का मतलब होता है वेट होना या फिर डैंप होना भींगा होना तो देखो देखेंगे डैंक को याद रखेंगे तेंग से दो तरीके सिम्हें बताउगा या तो या तो याद मतलब होघ रखेंगे रहा है और पर देखेंगे गैपर का मतलब होता है क्या meet & tidy यानि कि साफ सुत्रा तो डैपर को अगर पढ़ लें डाईपर को जो बच्चों को डाईपर पहना आए जाता है वह साफ सुत्रा होना चाहिए वहना बच्चे जो infected हो जाएंगे बीमारियां हो जाएंगी तो बच्चों को diaper कैसा पहनाना चाहिए तो साफ सुत्रा neat and tidy पहनाना चाहिए तो dapper का मतलब हो जाएगा साफ सुत्रा neat and tidy ठीक है तो dapper उसके बाद है क्या लिखा हुआ है dappled dappled तो dappled तो dappled तो dappled का मतलब क्या spotted बारवर बोला हो तो में हम हर एक वर्ट को जो है की करें वसका encounter करें जेखेंगी जितने भी solabla में ओप्रेक हो सकते हैं आपновा ब्रेक करके देखें जैसे मैंने अबहीं देखा deeppl तो डी एपल का मतलब क्या है जो गंदे अपल होते है डी एपल होते है इसमें क्या होता है अपको ये चलिए आगे देखेंगे अगला जो वड़ है वह है देखें नेट वड़ है हमारा 195 195 डॉप डॉप यूब करना का मतलब होता है अस्मेर करना मिट्टी का लेप हो चाहे कुछ का लेप हो तो डॉब को आप दौप से याद रखेंगे आपने हिंदी क्या पस्ट्रेंट होगे तो आपके वर्ड तुनंति याद रहेंगा ज पूलते है तो जो गंगा जमना की मिट्टी होती है न दौब उसी को दुआब कहता है और गाउं में इससे लीपा जाता है घर को पोता जाता है घर को क्या करता है लीपा जाता है तो उसी को बोलते हैं दुआब तो वही हो गया लेपना थे स्मीर करना उसके बाद दांट डांट का मत्सलिब होता है डराना देखें ट-a-u-n-t को याद करना बहुत असान है आप इसको डांट से याद रखेंगे बच्चे को डांट करके क्या किया जाता है डांट करके डराया जाता है और इसका ठीक अपोजित हो जाएगा अगला वर्ट है डर्ष का मतलब होता है क्या कमी किसी भी चीज का लेक होना लेक अप्छा कमी होता है तो इसको डिवाइट करो डिए नर्थ तो जो अच्छी ड्राय जो जो अर्थ को जाएगा तो डी का मतलब हो जाएगा कम होना नेट वर्ड जो है अगला जो वर्ड है वह हमारा 199 डिबॉच डिबॉच का मतलब होता है पत्ध ध्रस्ट हो जाना यानि कि one who is given to sex alcohol etc यानि कि कोई व्यक्ति सराव किलत में हो जाना sex का आधी हो जाना उसको हम बोलते हैं डिबॉच तो डिबॉच को ऐसे याद रखो देव और वाज तो समझे किसी के बेटे का नाम देव है और हम बोल रहे हैं पड़ोसी लोग उसको बोल रहा है कि देव पे थोड़ा क्या रख है अगला जो वर्ड है हमारा अगला है जबॉच करना कि देविल्ली और एट तो आप अगर अपने बिल्ली और खाना अगर नहीं दोगे तो क्या हो जाएगा आपकी बिल्ली कमजोर हो जाएगी तो debliate का मतलब क्या हो जाएगा किसी को weak कर देना कमजोर कर देना देखें तो debliate आपको याद हो गया मिलते हैं अभी कुछ बढ़ते हैं अगले वर्ट की तरब हमारा जो next वर्ट है वो है 201 debnare debnare का मतलब होता है आप देख पा रहे होंगे debnare का मतलब होता है friendly, दोस्ताना और इसको याद करेंगे हम देखे इसको आप दो पार्ट में divide करेंगे देव और नायरा आप इसको दो पार्ट में divide किजे एक ऐसा समझे कोई देव नाम का रड़का है और कोई नायरा है उनके बीच में जो है debunk, debunk अभी हमने बंक याद किया था और यहाँ पर क्या है debunk debunk का मतलब होता है to show that something is less important यानि कुछ ऐसा दिखाना कि कुछ क्या है कम महत्वपूर्ण है उसकी value कम है और ऐसा को शो करना, ठीक है debunk, तो debunk जो है इसकी कोई निमोनिक नहीं बनी आगे देखेंगे अगला वर्ट जो हमारा हो है debunk debunk का मतलब होता है पहला और यानि कि something perform for the first time मतलब कोई भी चीज़ जब first time में perform किया राता है तो इस को हम कहते हैं debunk तो देखें कि क्या होता है कि movie में लोग debunk करते हैं जो भी नए-ने actor और actress होते हैं तो movie में क्या करते हैं debunk करते हैं तो बोलते हैं कि यह movie मैंने इस movie के through जो है मैंने debunk किया था याद हो जाएगा आपको debunk का मतलब क्या हो जाएगा पहला अवसर चलिए आगे देखेंगे next word जो है वह है decency decency का मतलब होता है सब भी तरीका यहाँ पर good and moral behavior है यहाँ पर decency जो word बना है decent आपने सुना होगा वह बहुत जारा decent है हम word यूज करते है decent का बहुत जादा सब्वे है decent है तो सब भी तरीका हो गया decency का मतलब decency का disorder next decimate decimate का मतलब होता है बहुत सारे लोगों की हत्त्या कर देना destroy किल कर देना बहुत सारे लोग को उसको बहुत सारे लोग कि हगोगोard कर देना या इसे लिए पतलब करना किसी चीश को जैसे आप समझ यह को ऊस्पस्ट करना है संधाना है तो आप क्या कर रहे हैं तो किसी लिखित दस्तावेज को पढ़कर है उस को हम कहते हैं डीसाइफर पर चलिए आगे देखेंगे नेक्स जो वर्ट है हमारा वो है 207 डिलेक्विटी डिकलेविटी का मतलब होता है डाउन वार्ड या पिर स्लोप ठीक है धलान आप बोल सकते हो धलान से आपको ज्यादा समझ में आ जाएगा कोई जमीन है वो बिल्कुल धलान है ठीक है तो उसको हम कहते हैं डिकलेविटी त वर्ट राए डिकलाइब का मतलब क्या होता है नीचे गिरना का मतलब क्या नीचे कि तरफ धलान होना तो वहीजआ घाते हैं अमटाणवाट Near링ine और mamy मदर्सकल का मतलब होता है किसी को बसकल कर देना यानि क barrel कर कुछ चुछ आप ऐसा समझे कि कि किसी के face को erase कर दिया गया तो उसी को बोलते हैं deface करना deface का मतलब क्या हो जाता है किसी को disfigure कर देना बत्सकल बना देना तो यह deface हो जाएगा आगे देखते हैं deface का मतलब होता है existing in fact यानि कि वास्तविक होना अब देखो deface का मतलब क्या होता है वास्तविकता यह हो जाएगा deface कर देखें अगला जो वर्ड है वह है deface का मतलब होता है निराशावादी यानि वन तो देखो defeat का मतलब होता है हार जाना होता है तो उसी दिएहां पर बना है कि one who accept and defeat easily यानिकि जो असानिक से हार कबूल कर ले accept कर ले उसको क्या कहता है कहते हैं अगला वक्त है ते का मतलब होता है respect गया क्या क्या होता है respect और अगर आपको different काम करोगे तभी लोग आपकी respect करेंगे और हो आपके different के काम करेंगे यानि क्या क्या निखップ करेंगे तो यहां पर डिफाइन्ट का मतलब होता है अवग्डयाकारी कि यहां पर इसी इननम से आवग्डयाकारी हो. जंगलों की कटाई करना जंगल साफ करना जंगलों की कटाई कर देना इसका अपॉजिट होता है मतलब जंगल लगाना तो यहां पर देखेंगे इसे तरसी याद हुजाएगा आपको Deforestation next diffuse diffuse का मतलब होता है Reduce Tension यानि कि क्या करना कि Tension को कम कर देना उसको बोलते हैं diffuse तो अग। याद करना बहुत असान है आप इसको याद करना पाधते हैं Debude bomb defuse करना ठीक है हमने सुना है bomb defuse करना ठीक डिफ्यूज हो गया डिए एफियूज कर देना बाकि आप यहां पर ऐसे याद रखेंगे इसको कि जब बॉम कहीं पर प्लांट किया गया था तो वहां पर क्या हो गया था पूरा टेंशन बढ़ गया था टेंशन क्रियेट हो गया था टेक है जैसे मालों किसी मॉल में बॉम लगा दिया गया तो वہां पर क्या हो गया एक इस अठोर क्रियेट हूगा तो वहां के लोगों ने क्या किया क्या उैब बॉम को दिफ्यूज कर दिया और टेंसन इस तरह से आपको यह याद हो जाएगा नेक्स्ट ए डेल्यूज देखें डेल्यूज का मतलब होता है बहुत ज्यादा क्या आजाना कहीं पर वाटर आ जाना तो अलाज अमांट ऑफ रेन और वाटर आप इसको फ्लूड भी बोल सकते हो तो देखिए डेली हीूज डेल्यूज का आप दो पाट में डिवाइट करेंगे डेली हीूज ठीक है डेली और हीूज तो डेली हीूज अगर बारिस हो तो क्या जाएगी कहीं पर भी बाड़ा जाएगी तो एफिर बहुत ज़्यादा बारिस होना तो नेस्ट देखो डेमोग्राफा डेमोग्राफ असालता वड़े जिसका मतलब होता है अब वश्चन्र हो थे चैजिंग इन नंबर आफ वर्थ एगला यानि इसको जो जन्म का वेवरं रखता है कितने लोग पैदा हुए कितने लो करना उसको क्या कहते हैं हम कहते हैं निंदा करने वाले ठीक है तो देखा आप ऐसे पढ़ेंगे डी और नाउन अगर हम इसको तोड़े ऐसे दो पार्ट में तो लगे लिखा हुए डी और नाउन डी और नाउन का मतलब क्या आप ऐसा समझो कि कोई बच्चा जो हे 11 में 12 में चला गया और उससे पूछेंगे कि भाई बताओ नाउन क्या होता है तो अगर वो नहीं बता पाए कि नाउन क्या है तो लोग उसका क्या उड़ाएंगे क्रिटिसाइज करेंगे तो मजाक बढ़ाएंगे उसका निंदा करेंगे उसकी बुराई करेंगे अना कि भाई तुम इतने बड़े होगे अभी तक तुम्हें नाउन नहीं आता तो डिनाउन्स का मतलब क्या हो जाएगा निंदा करना नेक्स्ट वर्ड है माराड़ोरेबल देखिए डिपल跑 का मत्तब होता है व्डरीपैर तो क्या हट यह कुई कि नीमोनिक नई बना लाएं ठीक है और चारपांच पर इसको रिपीट कीजिए तो आपको यह चोड़ा याद होगा बाकिके का यूज़ करके आप इसको याद कर सकते हैं अगला जो बड़flies का मतलब होता है Testimonie यानि कि बयान देना सपत-पत्र सिस्टिमॉनी का मतलब होता है किसी को इसकी पद से ख़टा देना है इस पैसे याद रखेंगे उसके पॉजिशन से उसे दिपोज कर दिया यानि क्या कर दिया उसे हटा दिया तो याद हो जाएगा डेपोजिशन का मतलब टेस्टीमोनी अगला वट है वो डीरेल बहुत सब्सक्राइब है यानि की ट्रेन का पट्री से उतर जाना उसको हम कहते हैं लिखा हुआ है यानि के रेल जोए क्या हो गई डीरेल हो गई यानि पत्री से उतर गई अगला है अगला है अगले किया है अभाव पवितृता भंग कर देना यानि कि अपवित्र कर देना तो किया कर-देन्द कर Тरीट्म आप something sacred with disrespect यानि किसी भी चीज को पवित्र चीज को क्या कर देना अब पवित्र कर देना अगे देखेंगे अगला जो वर्ड है हमारा वह है desperate desperate का मतलब होता है कि किसी कारे में देखें आपे किसी कारे या चीज के लिए तीवरी इच्छा होना आप इतको क्या है desperate है हम बोलता है दो बड़ा desperate होकर की काम कर रहा है हम बोलता है कि वह बड़ा desperate है अपने काम को लेकर की मतलब क्या है इच्छा हो यह की विलिंग करने के लिए तो इस तरह से आपको desperate याद हो जाएगा अगला despicable despicable का मतलब होता है unpleasant causing a strong feeling of dislikestal देखिवर तो आप इसको इस तरह से आप याद करेंगे सेंटेंस में यूज करके अगे देखेंगे नेक्स्ट वर्ड जो है हमारा वह है वर्ड नमबर 224 डेटॉंट देखें डेटॉंट का मतलब होता है क्या करना तनाव की कमी करना या फिर दा क्या होता है छोस्टेल्टी का मतलब होता है तो सांत कं अस ओम बोलते हैं डेटेंट तो जो उनके बीच में टेंशन चल रहा था जो इनस बीच में और तेंस ने कम कर दिया संब कर दिया तो से फैंड शुपर बोलेगे इसलिए तो इस फांट को बोलेंहाया चैनल है की तनाव की कमी कि debtor rent debtor rent का मतलब होता है देखिए ौड नमबर 225 ॥ дог anticipate को डिस्करेज कर देदा करें कि किसी को करते ना हत्वत्यत्राइद कर देना डिक at it друзatura conseguir डिर gli कजब सेहरों जब कहीं आप गए होगे और ने के लिए इतना जाज़ा होता है कि वहां रखेटरी मेंटल का मतलब होता है हामफुल क्षण को यहां निक्षा की लिए जो है लोग को कि याद रखेंगे कि मैंटल परसन यहां पहुंचा देते हैं हानी पहुंचा देटे हैं detrimental कि अज़र diffuse diffuse का मतलब होता है spread over a wide area यानि कि फैल जाना पूरा diffusion हमने diffusion of light पढ़ा है diffusion light का मतलब होता है जब light परकास जब एक सरूत से निकलती है तो चारे तरफ जो है diffuse हो जाती है तो उसे को क्या कहते है फैल जाना diffuse हो जाना जाना diffusion याज रख लेंगे आप इसको चलिए यहां पर देखें डी आई डवलेफ है हमने जो पहले याद किया वो डी आई एफ यूए सी याद किया है बॉम्म डिफ्यूज करना यानि कि तनाव कम करना टेंसन कम करना तो उससे नहीं बना है डी आई डवलेफ यार का मतलब रात्ती का भोजन तो इसमें भी आपको confused नहीं होना है नेश्ट है डिसकॉड डिसकॉड का मतलब होता है लेक आप एग्रिमेंट यानि कि आप इसको समझो जैसे डिसकॉड का मतलब होता है इसको हमने डिस से याद किया था डिसक नहीं होता है खाना तो घर में अच्छे खाने बन गया तो बहुत सरे बच्चे रहते हैं तो किसी को कम या जादा मिल गया तो उनके बीच में जो है क्या हो जाता है जगडा हो जाता है तो लेक आप एग्रिमेंट नेक्ट देखेंगे डिस इंबाक डिस इंबाक जो वड़ है इसका मतलब होता है कहीं पर भी जहाज से उतरना तो लीव अ सीप प्लेन अप्टर दा जर्णी यानि कि जब कोई किसी जर्णी पर आप गया है और चाहे वो सीप से हो चाहे वो प्लेन से हो तो आप जब उससे उतर रहे हैं तो किया है दिस इंबाक याद रखेंगे अगला वाट है डिलूजन डिलूजन का मतलब होता है इन निरासा टीके या फिर मोह का journalists क्या होता है मोह होना किसी चीज़ का मोह मतल्य हो होना तो उसक्ता मृट होना तो पन क्कैते एं इलूजन लेकिन जब इसका न रख लेंगे आसान सा वलडने अगला वह वह दिज ईंट्रेस्टेड इंट्रेस्टेड इंट्रेस्टेर माध्यों क्या होता है किसी चीज में रूची ओना इंट्रेस्ट लेना कि किसी भी चीज में क्या लेना इंट्रेस्ट लेना और लेकिन यहां पर क्या है इंपार्शल है इंपार्शल का मतलब क्या उतरने स्पक्ष होना तो कोई अगर हमें इंट्रेस्ट ले रहा है मतलब क्या हमारा पक्ष ले रहा है लेकिन जो हमें इंट्रे और निस्पक्च हो उसको हम क्या केते हैं recipients कहते हैं तुर से आप इसको याद रखे हैं चले है आगे देख लेहें डिस्पारिज्मेंट इनसर्ट करना इसके कोई ट्रिक नहीं बनी निमोनी नहीं बनी तो भी आप डिस्पारिज्मेंट को कुछ वर्ड ऐसा है ना कि वह पढ़ते पढ़ते याद हो जाते हैं रिडिंग करते-करते जो है बिल्कुल माइंड में आ गया है तो उसके लिए ज्य पढ़ेगा कि फिरते चलि बाकि देखेंगे अगला जो बढ़े वह है इस पैसनेट का मतलब क्या होता है आप इसको बोल सकते हैं डिजपैसनेट को हिंदी में देखें यहां पर लिखा वर टतरस्ट अगर आपको सुधिंदी समझ में नहीं आ रही तो आप इतना कह सकते हैं टतरस्ट का मतलब कि कोई भी अपने ड्यूटी को बिल्कुल क्या कर रहा है बहुत अच्छे से कर रहा है यानि कि अपने ड्यूटी के बीच में वह अपनी परस क्या हुआ कि वह बिल्कुल पैसंसे का मतलब क्या करता है अपने इमोसंस को भी साथ ले करके चलता है पैसं में यहां पर क्या लग्षा हूँ इस पैसन का मतलब क्या हो जाएगा वो अपने काम में फीलिंग्स को नहीं लाता है अपने काम में फीलिंग्स को नहीं लाता तो यह पैसन हो जाएगा आगया समझ में आपको अब यहां पर देखेंगे नियाद रहेंगे मैंच विजाओट ऊसके वाद देखेंगे अगला जो वर्ड है वह है अगला डिसे मिनेट का मतलब होता है किसी चीज़ को क्या करना पहला देना आपको पता चल जाए कि किस से बना है यहां पर देखेंगे अगलत यह तो इसमेनेट का मतलब क्या होता है अच्छा सेमिनेट आपको नहीं पता है तो आपको सेमिनार पता होगा सेमिनार का मतलब क्या है जहां पर लोग जमा होता है यहां गफेर कया है लोग लोग फैल जाएंगे नहीमतलब क्या हो अगला है का मतलब होता है ऑब इडियनट यहां पर सब्मिसिव भी आ सकता है ius miracle mr वी सब्मिस्रमिंट बी हो सकता है क्यों डूसाहिल का मतलब आज्याकारी होता है यह सांति फुर्वक बात मान लेने वाला कि ओविड्यूंट होता है। इसको याद करेंगे Ducilently उसको जो भी काम देदो वह silently कर देता है उसे जो भी काम देदो क्या कर देता है कर देता है मतलब क्या है वो कैसा पर सने वो डूसाइल पर्सन एक चलिए आगे देखेंगे अगला वह वह है डोलरस देखें अगला जो वह वह है डोल्रस का मतलब होता है यहाद करना बहुत आसान आप यहाद कर तक जो जो कलर सोते हैं कंप्यूटर नहीं पढ़ा होगा कंप्यूटर में कंप्यूटर में कंप्यूटर यहाद रखेंगे इसको इसको याद रखेंगे आपको याद हो जाएगा उसके बाद है हमारा ड्रेकोनियन का मतलब होते हैं अत्यंत कठोर यानि कि बहुत ज़्यादा नहीं यहतनु आप इंगलिश पे जाला फुकस करेंगे हिंदी मैं बता दोंग आपको नेक्ट द्रेन काता होता है तो दो चीजे रहते हो गाओं में भी सेरों में भी क्या होता है गाओं में नाला चलो याद हो जाएगा आपको यानि कि बूंदा बांदी होना थोड़ा थोड़ा बारिस होना तो ड्रीजल को पढ़िए थोड़ा धीरे जल धीरे धीरे जल जो है बरस रही है आप ऐसा बोलिए कि धीरे धीरे जल धीरे धीरे जल जो है बरस रही है तो मतलब क्या बूंदा बांदी हो रही है ज्यादा जोर के लिए बारिस चेले कि ऐगे देखते हैं अगला वर्ड हमारा है वह वह मिलता है तो इसको निमोनिक नहीं बना और इसको आपको याद करना है प्रोडिए को है इसको आप लेकर के नेलस ah क्या होता है हम बोलता है उसमें बहुत深क क्या है कम tap क्या है कमी है है तो एब आपको याद रहेगा Phi का मतलब कमी तो यार चाहिए को किसम बहुत सारे चलिए अगला वर्ड है मैं देख अगी हैं मतलब होना बहुत जा जाच होलिक कि यसा होता है अम बहुत के अकि उससरे मतलब क्या है बहुत जादा रेखले मतलब बुल है बहुत ज़्यादा साड है मतलब क्या एनरजी बहुत ज्यादा है च्छलित होना अगला देखेंगे बहुत जो वहार रहां कि इसन्ट्रिक का मतलब होता है संकी आप इसको सेकते हो और यानिकी आप आप छे चले कि हाँ उसके मन में क्या चल रहा है और उसका behavior कब चेंड हो जाए उसको हम बोलता है eccentric eccentric को याद करना बहुत आसान है देखो हमसे इतना याद रखें कि वह centi person है कि वह कब क्या कर देगा पता नहीं है ठीक है वह कैसा person है centi अजीब इनसान है कब क्या कर देगा इस तरह आप याद रखेंगे इलेक्टिक का मतलब होता है चुना जाना इसको याद रखेंगे एक चॉकलेट का अगला जो वड़ेग्ट का मतलब हुता है ऑफिसी ह साuben्पटब कि याद रखेंगेगे अगला गोग है आँडिक्ट का का मतलब होता है official command या फिर order राज जिखोषना इसको बोलता है ठीक है तो यहाँ पर क्या है एडिक्ट का मतलब क्या होता है राज जिखोषना या फिर अगला जो वर्ट है हमारा एडिफाई का मतलब होता है तो एडिकेट मोरली और अस्प्रिच्छलिटी यानि कि सिच्छित करना खासका नयतिक अध्यास्मिक विकास के लिए तो देखो एडिफाई को आप ऐसे याद रखेंगे एडिट करना है तो किसी भी चीज में आप एड आप एडिट तभी करते हो ताकि आप क्या कर सकतो ना सको आप ऐसे बोल सक्षिए यू एडिट शम्थिंग तो इंप्रूब इट तो इंप्रूब का मतलब क्या एडिकेट करना किसी को किसी में अस्पैट्ट एल्टी आना इस तरह से आपको याद हो जाएगा अगला जो व आपको याद हो जाए कि एक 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 एरी आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट हमारा जो वर्ड है 251 इफेस इफेस का मतलब होता है देखेगा 251 में इफेस का मतलब होता है वाइप आउट कर देना केसी चीज को मिटा देना उसको हम बोलते हैं इफेस कर देना यह फेस कर देना यह फेस था उसको फेस कर दिया तो फेस कर दिया गया मतलब क्या कर दिया गया मिटा दिया गया तो फेस का effect देखिए effect असान था वड़ है effect का मतलब क्या होता है परिनाम result हम बोलते हैं न कि जो आप कर रहे हैं उसका क्या effect निकलेगा क्या परिनाम निकलेगा तो effect का मतलब हो जाएगा result next word है effeminate effeminate का मतलब होता है having womanly traits यानि कि जिसमें औरताना गुन हो उसको हम कहते हैं effeminate तेहां पर देखिए एक word आ रहा है f-e-m-i-n-a-t-e feminine तो feminine का मतलब होता है female महिला तो जिसमें महिलाओं वाले गुन हो female वाले गुन हो उसको क्या कहेंगे तो effeminate कहेंगे having womanly traits अगला देखेंगे अगला जो word है वो है effect effect का मतलब होता है weak and without power यानि कि जो बहुत जादा कमजोर हो और बीना सकती का हो तो आपने देखा होगा कि जब हम बहुत जादा जो है अपने feet यानि के पैरों पे यानि के पैदल चल लेते हैं तो हमें कमजोरी feel होती है पैदल दो क्या होता है इतुदी कमजोरी feel होती है तो वही है effect का मतलब क्या हो जाना feet याद रखेंगे feet से और पैदल चलने कंजोरी का सकती का feeling आता है next word है हमारा वो है अफीजी देखिए अफीजी का मतलब होता है एक पुतला a model representing someone dummy आप यह dummy भी बोल सकते हो और अफीजी भी बोल सकते हो तो एफीजी का जो है कोई trick नहीं बना है तो आपको इसको जो है लिख करके याद करना है या फिर आपको जो है सेंटेज मना के याद करना है एफीजी का मतलब क्या पुतला या फिर dummy next देखेंगी next word जो है वह हमारा effluvium देखें इफ्लिवियम का मतलब होता है बदबू ठीक है कहीं ते कोई बदबू आती है नॉक्सस स्मेल आती है तो उसको हम क्या कहते है इफ्लिवियम कहते है तो अब यहाँ पर देखें क्या word है यहाँ पर एक word आरा फ्लू क्या रहा है फ्लू और जो फ्लू होती है ना फ्लू जो बड्ट फ्लू हो जाता है तो बड्ट फ्लू देखा होगा आपने बड्ट फ्लू जो होता है तो बहुत सारे पंक्छी मुर्गे वगरा मुर्गियां मर जाती है मतलब एक बहुत बड़े टीक है याद के लिजेगा इस तरह से बड़ लोते हैं अगला हमारा इफंट्री इफंट्री का मतलब होता है extreme rudeness टीक है इफंट्री का मतलब क्या हो जाएगा बहुत जादा rude होना और बहुत जादा क्या होना असम्मान तरीके से बिहेव करना तो देखो इसको याद करना बहुत सान हो जाएगा आपके लिए कैसे जिसमें एक वर्ड आरा फ्रंट फ्रंट से कोई कोई भी हमारे फ्रंट में कब आता है जब वह हमसे क्या rudeness बिहेव करता है बोलता है ना कि हमारे आगे आ रहा है तो इस तरह से आपको याद हो जाएगा इफंट्री का मतलब क्या अत्कंत असम्मान याकि extreme rudeness नेक्स वर्ड देखेंगे जो 258 नमबर वर्ड है वो है egalitarian egalitarian का मतलब होता है believing all people are equal यानि कि ऐसा मानना कि सारे लोग जो है क्या है समान है equal है तो देखो egalitarian को eagle से याद रखो starting वाला वर्ड जो है आप देख पार होगे eagle लिखा हुआ है अच्छा eagle जो होता है जो चील होता है वो उसको मतलब नहीं होता कि किस अंसान का जो है dead body है किस इंसान का नहीं है किस जानवर का dead body है उसके नजर में सभी जो है equal है और वो सबका जो है meat जो है मांस जो है खा लेता है eagle तो वो क्या है मतलब वो उसके लिए जो है वो समतावादी आप ऐसा बोल सकते हो कि सभी को ज याद रखेगा रखेगा जो मैंने बूला है बागे इसके लिखे ट्रिक आपको मिल जाएगी PDF में अगला जो है नेक्स्ट वर्ड जो है 259 देख पा रहे होंगे यहाँ पे यह हैं इग्रिजस इग्रिजस का मतलब होता है कुख्यात होना नौट्रोसियस होना और एक्ट्रीम इग्रिजस इसको आप याद करेंगे ऐसे इग्रिजस को तो ऐसे याद रखेंगे कि एक्स्ट्रीम ली बैड नौट्रोसियस अगला है जो वर्ड है 260 वह है इग्रिजस देखें अगला जो वर्ड है वह है इग्रिजस इग्रिस का मतलब क्या होता है एक्जिट निकासी टेक है मतलब निकास बोलता है ना कि एक्जिट गेट है एक्जिट का तो निकासी वही यहाँ पे है इग्रिस तो इग्रिस को ऐसे याद रखो अगर ऐसे इग्रिस अगर ऐसे चार-पांच बार इसको प तो इग्रस का मतलब क्या हो जाएगा exit चलिए next word देखेंगे elated elated का मतलब होता है overjoy यहनि कि बहुत ज्यादा क्या होना खुस होना तो हम बोलता है ना जैसे happy birthday किसी को बोलना होता है और हम late हो जाता है तो हम उसको क्या बोलता है Blated happy birthday, क्या बोलता है हम उसको Blated happy birthday, तो Whoo Little happy birthday का मंत yellow होता है देरी से युदो में Happy लगा तो उस ही से आपको याद हो जाएकाई eteatdy, bleated happy birthday यानि कि बिल्कुल overjoy log厉ई , खुस, तो Are really happy birthday से related आपको याद रहेगा next же हमारा अगला जो वर्ड है वह है ALICT, देखें, ALICT का मतब होता है draw out by the discussion यानि कि ASPAST करना किसी चीज को ASPAST कर देना तो हमने याद किया था एक word EXPLICIT, अगर याद होगा आपको तो हमने याद किया है एक word EXPLICIT पहले वाले वीडियोज में हमने याद किया है Miaire, explicit इसके संसे क्लियर करना जो है निकल रहा है कि ड्रो आउट बाइडिसकसन नेक्स्ट है एलिट एलिट का मतलब होता है और सुपीरियर ग्रूप यानि कि जो बहुत जादा पढ़ा लिखा ग्रूप हो ठीक है उसको हम क्या कहते हैं उसको हम कहते हैं एलिट अब इसको हिंदी मे एलिट ग्रामर एंड कॉंपोईशन तो एलिट का मतलब हो जाएगा असुपीरियर ग्रूप यानि कि पढ़ा लिखा ग्रूप बिल्कुल कुलीन अगला है अलोप अलोप सबसे आसान सा वड़ है अलोप का मतलब होता है भाग जाना तो यह गाउं में बोला जाता है कि वह अलोप हो गया अलोप हो गया ऐसे बोलते हैं तो लोप का मतलब क्या हो गया गायब हो गया ठीक है क्या हो गया लोप का मतलब हिंदी से रिलेट करो लोप का मतलब गायब हो जाना हो जाता है तो वह यहां पर लिखा हुआ है अलोप यानि कि अलोप हो गया वह भाग गया ने make clear and easy to understand, तो देखो, यह मैंने आपको याद करवा है, low CID से, L-U, low, और C-I-D, low CID ने क्या किया, low CID ने पूरा case जो है, clear करके रख दिया, यानि क्या सपस्ट करके रख दिया, तो ऐसे भी आपको याद हो जाएगा, तो elucidate का मतलब हो जाएगा, क्या सपस्ट करना, यानि क्लियर कर देना, easy to understand कर देना, याद हो जाएगा, elucidate, low CID, ठीक है, elucidate, low CID, चलिए, आगे देखेंगे, अगला जो वर्ड है हमारा, वर्ड नमबर 276 में देखेंगे, यहाँ पे लिखा हुए, अलूशिव, अलूशिव का मतलब होता है, difficult to find or describe, मतलब किसी चीज़ को जो है, describe करना possible ना हो, उसको हम क्या कहते हैं, अलूशिव कहते हैं, तो देखो, illusion से याद रखेंगे, यह सब वर्ड सेम है, टेक है, illusion, illusion का मतलब क्या होता है, जिस चीज़ को हम नहीं देख पाते हैं, टेक है, illusion हमारे लिए होता है, भ्रह्म होता है, तो वही है, allusive, illusion, allusive का मतलब क्या हो जाएगा, जिसको find करना, पकड़ना, possible ना हो, या पर डिसकोड, describe करना possible ना हो, तो अलूशिव हो जाएगा, next देखेंगे, emaciated, emaciated का मतलब होता है, thin and weak, यानि की कमजोर और पतला, इसकी जो है, निमोनिक नहीं बनी है, तो emaciated वर्ड जो है, आपको लिखने ना है, अपनी डिस्तरी में, या फिर डाइरी में, बागी आगे देखते हैं, अगला है, word number 268, वो लिखा हुए है eminate, eminate का मतलब होता है, emitting या फिर ejecting, यानि कहीं से निकलना, emit होना, उसको हम कहते हैं eminate, तो emit और eminate सेम भी लग रहा है, और अगर नहीं याद रखना है, तो आपको ऐसे याद रखना, man आते हैं, man, ठीक है, तो man, आते नहीं क्या होते हैं, उत्पन होते हैं, क्या होते हैं, निकलते हैं, emitting होते हैं, exacting होते हैं, ऐसे भी याद हो जाएगा आपको, लेकिन ज़्यादा आपको जो आसान रहेगा, वो eminate याद रहेगा, eminate और emitting, इस तरह से आप इसको याद रखेंगे, next जो word हमारा ह वो है, emancipate, देखिए, अगला जो word है, emancipate, emancipate का मतलब होता है, emancipate में तुझा है, किसी को free करना, किसी को आजात करना, liberty, किसी को liberty देना, मुक्त करना, तो आप इसको ऐसे याद रखेंगे, इमान से पती को छोड़ दो, इमान से मेरे पती को छोड़ दो, मैंने तुम्हें क्या किये, पैसे दिये, आप ऐसे समझो कि किसी के पती को kidnap कर लिया गया, और उसे पैसे की मांग की गई, तो वो पैसे लेके महिला गई, और उसने फिर पैसे दे दिये उन kidnapers को, और बोली कि अब मेरे पती को जो है, इमान से छोड़ दो, तो emancipate का मतलब क्या हो जाएग तो begin, शुरू करना, तो इन बाक को आप ऐसे पढ़ेंगा, बार्क से, बार्क का मतलब क्या होता है, बहुकना, खुत्ते जो बहुकते हैं, उतको हम बोलते हैं, बार्क, तो जैसे ही मैं गया गली में, खुत्ता जो है, मेरे पर भौकना शुरू कर दिया, जैसे ही मैं गया Embarrassed का मतलब होता है to cause someone feel uncomfortable यानि किसी को uncomfortable feel करवा देना, सर्मिंदा महसूस करवा देना, तो उसको हम क्या कहते हैं, Embarrassed कहते हैं, तो Embarrassed तो आपको याद हो जाएगा असानी से, क्योंकि Embarrassed जो है असान सा वड़ एक, Next, देखेंगे Embarrassed, Embarrassed का मतलब होता है, देखिएगा ध्यान से, इसको याद करने के लिए, Embarrassed जो वर्ड है, उसका मतलब होता है, बहुत ज़्यादा क्या सजा हुआ होना, Ornate होना या फिर Decorate होना, वर्ड नमर 272 देखेंगे, Embarrassed, Embarrassed का मतलब होता है, To Ornate और Decorate, तो Embarrassed में वर्ड है, बैली, देखिए यहाँ आप पर, बैली, और बैली से आपको याद रखना है, बैली डांस है, जो बैले डांसर होता है, वो क्या करता है, बैली डांस करता है, ठीक है? तो वो अपने पेट को, यानी बैली को, उसके ओपर बहुत सारे और नमेंट पहनते हैं, गहने वगरा पहनते हैं सजाने के लिए ताकि उनका जो पेट है बेली है वो बहुत अच्छा दिखे और नेट दिखे तो इसका मतलब क्या होगा एंबेले तो अपने आपको डेकोरेट करके तो वह डांस करती है बेले डांस next है embolden embolden का मतलब होता है to make someone brave यहने किसी को बहादूर बना तो bold तो आपको पता होगा bold का मतलब होता है Shield बोल् środहत भोल्स करना वह बहुँत जादा bold है बहादूर्ण लेकिन m लग गया इंबॉल्डेन, तब मतलब हो जाएगा किसी और को बहादूर बनाना, किसी दूसरे को बहादूर बनाना, तो इंबॉल्डेन का मतलब हो जाएगा to make someone brave, next देखेंगे, अगला जो बट है, वो है eminent, eminent का मतलब होता है, बहुत जादा परतिष्टित व्यक्ति, या फिर known and respected, ठ कि eminent, eminent को आप ऐसे याद रखेंगे, एक मिनट, eminent, तो क्या है कि जिसको हम बोलते हैं लाइफ में समय की कदर नहीं, उसको respect नहीं मिलता हर जगा पे, और जिसको जो है, जिसको आम की याद रखेंगे जो मैं बोल रहा हूं उसी तरह से नेस्ट है वर्ड नमबर 275 emulate emulate का मतलब होता है बराबरी करना try to be equal यानि कि नकल करना भी आप इसको बोल सकते हो copy करना तो emulate यहाँ पर word आ रहा है तो देखो emulate को आप याद रखेंगे emulator से computer में एक software होता है मतलब एक function होता जिसको emulator कहते है ठीक है उससे होता क्या है कि हमारे computer को या नहीं हमारे system को कोई और वेक्ति भी जो है चला सकता है और ऐसा gaming में ज्यादा होता है gaming करते टाइम में हमें जो है दूसरे computer की जो हमारा साथ ही हो कर रहा होता है उसका function हमें चलाना होता है था हम emulator का यूज करते हैं तो यह हो गया copy try to be equal बराबरी करना नेक्स्ट है एंडेंजर का मतलब होता है to put at risk यानि कि संकट ग्रस्त तो देखो इसे में word आ रहा रहा डेंजर तो इसको याक्तिमाने जरूत है नहीं डेंजर का मतलब हो जाएगा खत्रे में रिस्क में नेक्स्ट है हमारा endear का मतलब होता है कि आप बहुत जादा प्यारा होना like करना किसी को to cause someone to be liked तो देखो dear का मतलब होता है प्यारा ठीक है dear का मतलब दो word meaning इसके निकलता है ठीक है dear हम बोलता है my dear friend यह तो आपको याद रहेगा dear कि my dear friend बोलते है my dear father बोलते हैं लेकिन dear का मतलब महंगा भी होता है यह भी याद रखेंगे आप और exam में अक्सर आ जाता है dear का मतलब महंगा ठीक है और dear का मतलब प्यारा या पिर to be like इसको हम like करते हैं चलिए आगे देखें 278 जो word है वह ह अनुमेटी का मतलब होता है दूसमनी ठीक है यानि की आप इसको बोल सकते हो किसे बहुत ज़्यादा क्या करना हेट करना ऐनी मोस्टी एनी मोस्टी है और feeling of hatred है दूसमनी करना तो देखो एनिमी इसे में वर्ड आ रहा है एनिमी का मतलब क्या दूसमनी जिससे हमारी क्या हो दुस्मनी हो, एनिमी हो, चलिए, आगे देखेंगे अगला जो वर्ड है 279, वो है अनॉर्मिटी, अनॉर्मिटी का मतलब होता है, बहुत ज़दा विसाल होना, तो अनॉर्मस आपने याद किया होगा, अनॉर्मस का मतलब क्या होता है, जो बहुत बड़ा साइज में हो, जो को अट्रेक्ट कर देना, तो आप इसको ऐसे याद रखेंगे, ए एन टी, अन्त, ठीक है, और रॉल, आर, एडवल, एल को याद रखेंगे, आप रॉल से, रो, डवल, यहनि आपका रॉल नमबर, तो आप ऐसे इमेजिन कीजिए, कि आपके, आपने जो एडमिसिन लिया थ इसकोल में, तो आपका रॉल नमबर जो था, वो 40 था, या पर 30 था, लेकिन आपने बहुत महनत किया, और आपका एक्जाम में जो है, वो 1st रॉल आ गया, तो आपने क्या किया, वहाँ कि जितने भी अस्टुनेंट थे, लड़की, लड़किया, सब को आपने अट्रेट कर कि आपने बहुत महनत कि और बहूत अच्छी वह पड़ने में, तो आपने सब को क्या क्या है? अट्रेट किया, तो एंध्रॉल, का मतलब क्या हो जाएगा? किसी को अट्रेट करना? अगला देखेंगा, अगला आसानल था वरड़ है, अन्थ्वेस्टिक, का मतलब क्या होता अगला जो वर्ड है वो है हमारा वर्ड नमबर 282, envisage, envisage का मतलब होता है किसी भी चीज़ पर विचार करना, to accept as a possibility, ठीक है, यानि कि संभावना वेक्ट करना, accept करना, उसे को हम बोलते हैं envisage, देखो envisage को अगर आप ऐसे याद रखेंगे न, देखें, इसकी हलाकी नहीं बन रही थी, लेकिन आप यहाँ पर अगर ऐसे थोड़ा सा ध्यान देंगे, तो आपको याद होता है, का vis, देखें, यहाँ पर जो वर्ड लिखा हुआ है, envisage में, वो लिखा हुआ है क्या vis, visualize, टीक है, vis से visualize याद रखो, और age याद रखो, तो visualize और age, तो हम क्या visualize करते र रहते हैं, हमेशा think करते रहते हैं, expect करते हैं, सोचते रहते हैं, तो इस तरह से आपको जो है envisage याद हो जाएगा, और नहीं याद हो, तो इसको जो आप sentence में use करके याद कर सकते हैं, नेक्स देखेंगे, eradicate, eradicate असान सा वर्ड है, बहुत बार हमने याद किया, abolish का syndrome से ये, eradicate करना, यानि कि क्या कर देना, उनमूलन कर देना, खतम कर देना, किसी भी चीज़ को remove कर देना, destroy completely, destroy कर देना, है ना, तो abolish, eradication, हमने याद कर लिया है, यह सब, नेक्स दो वर्ड हैं, आपर ध्यान दीज़ेगा, दोनो वर्ड पर, एक तो हमारा errand और दूसरा errand, टीक है, एक है errand, last में D से खतम हो रहा है, और एक है errand, जो कि T से खतम हो रहा है, और एक का मतलब जो first वाला है, जिसके last में D है, उसका मतलब होता है, short journey to deliver or collect something, यानि कि दू errand कहते हैं, और errand, जिसके last में T है, इसको बोलते है, one who does something wrong, यानि कि जो गलत तीसा की तरफ बढ़े, यानि जो पत बरस्ट हो जाए, यानि कि गुमरा हो जाए, उसको हम errand कहते हैं, तो errand जो है, वो aberrant की तरह ही है, हमने एक word याद किया था, aberrant, A, B, E, R, A, N, T, इसको हमने य aberrant से ही याद रखना है आपको, लेकिन जो errand है, जो पहला word है, इसको ऐसे याद रखना है, लास्ट में ते किया, delivery याद रखना है, दिफॉर delivery, तो हो क्या कर रहा है, delivery का का काम कर रहा है, तो इस तरह से आप यह दोनों word को याद रख सकते हैं, अगला जो word है हमारा, जो word number 2 to 86 . दो कि हीज़ चीज का है ? दो स्भी सीड़ें लगे होती है जो सीढ़ियां नीची आती है तो उसी को क्या करते है ? बढ़ा देता है, speed कर देता है, इसलिए तो हम उसका use करता है, अगला देखो, अगला जो वड़े हो है spouse, spouse का मतलब होता है support or adopt a cause or way of life, spouse का मतलब क्या होता है, पती या पत्मी, तो पती या पत्मी क्या करते हैं, एक दूसरे को support करते हैं, समर्थन देते हैं, तो यह हो जाएगा support, spouse का मतलब, next है हमारा अगला जो वड़ है 288, 288 में वड़ है a strange, a strange का मतलब क्या होता है, त्याग देना, no longer friendly, ठीक है, इसको मैं से याद रखेंगे, if you are a strange, अगर आप a strange हो, या फिर आपका behavior a strange है, ज्यान दे सुनिएगा, if you are a strange, you will be no longer friendly, अगर आप a strange हो, आपका behavior अगर a strange है, तो आ आपको क्या करेगा, छोड़ देगा, लीव कर देगा, त्याग देगा, strange का मतलब हो जाएगा, त्याग देना, no longer friendly, next word जो है, each, etc, each, each का मतलब क्या होता है, साफ जहलकना, या फिर make clearly defined, यानि कि बहुत साफ साफ दिखाई देना, each करना, तो देखो, each का क्या itching याद रखे इचिंग करने लगते हैं, और हमें साफ साफ दिखता है, कि हो क्या कर रहा है, each कर रहा है, यानि क्या हो रहा है, साफ साफ दिख रहा है, हमें clear दिख रहा है, तो age से इसको याद रख सकते हैं, आप इस तरह से, next is ethical, देखो, ethical आसान सा वड़े, ethics से ही बनाए, तो ethics का मतलब क्या होता है, नैतिक, ethics का मतलब क्या होता है, नैतिक, beliefs which cannot be behavior, beliefs which control behavior, याद रखेंगे, beliefs which control behavior, तो यह आपको याद हो जाएगा ऐसे, कि ethics से आपको याद रखना है, एथिक से आपको जो है, इसे याद रखना है, और याद रखने का तरीका इसका जो है, ethical को याद रखेंगे, ethic का मतलब हो जाएगा, beliefs which control behavior, नैतिक, ठीक है, नैतिक ता, next है हमारा, अगला वर्ड, वह है यूनक, e-u-n-u-c-h, इसका मतलब होता है, a person who is neither a man nor a woman, यानि कोई ऐसा व्यक्ति, ना तो वह जहन से, ना ही, ladies है, ना male है, ना female है, मतलब क्या है, वह हिजड़ा है, तो यूनक का मतलब क्या हो जाएगा, याद रखने का तरीका जो है, यूनक को हलाकी ये वर्ड जो है, याद लखेंगे, यू नाच, यू नाच, ठीक है, तो कहीं पर भी देखा होगा, जब बच्चा होता है, घर में पैदा, छोटा, तो जो ऐसे पूरूस होते हैं, जो यूनक होते हैं, उनको पता चल जाता है, कहीं दे खबर लग जाती है, और वो जो है, अपना पूरा गूरूप लेकर कि आ जाते हैं नाचने के लिए, और पैसे ले जाते हैं, तो यूनक का मतलब क्या होता है, हिजडा. नेक्स वर्ड देखेंगे अगला जो वर्ड हमाना वो है एक्जस्परेट देखें एक्जस्परेट का मतलब होता है किसी को इरिटेट कर देना देखें एक्जस्परेट का मतलब क्या हो जाएगा कि इसको इरिटेट कर देना तो ऐसे याद रखेंगे एक्स सेपरेट, एक्स सेपरेट, तो सेपरेट तो आपको पता होगा, अलग होना, सेपरेट का मतलब क्या होना, अलग होना, तो वो अपनी एक्स से सेपरेट हो गया, वो अपनी एक्स से क्या हो गया, सेपरेट हो गया, अलग हो गया, क्यों हो गया भाई, क्योंकि वो उसे ब मतलब होता है औप्जेक्शनेबल आपत्ती जनक असान तर वड़े एक्षेप्शन से याद रखते हैं आप इसको ऑप्जेक्शनेबल और अगला वड़े हो है हमारा एक्षेप्शनेबल यहां पर भी है एक्षेप्शनल का मतलब अप्वाद हम बोलता है न कोई है एक्स और कुरूर तो उसकी एक्स ऐसे याद रखेंगे अभी हमने तुरंत एक्स रिलेटेट वर्ड याद किया था तो एक्ज़स्प्रेट वह अपनी एक्स से सेपरेट हो गया क्योंकि वह इसे बहुत ज्याद जया चort थि एक्स जो थी हूं बहुत जाद होता था याद हो जाका मतलब mex storm जो सबको याद होता है एक्जिक्यूशनर का मतलब क्या जो फासी देता है यानि जल्लाज होता है जो फासी पर चड़ाता है उसी को हम क्या करता है इंग्जिक्यूशनर का काम होता है तो यह भी आपको याद होजाएगा नेक्स वड़ हमारा एक्जॉस्ट का मतलब होता है to spend or to make tired यानि कि क्या कर देना या तो ठका देना या फिर खतम हो जाना खर्च हो जाना तो आपने एक्जॉस्ट एक्जॉस्टेबल एनर्जी के बारे में अपने पढ़ा होगा ठीक है एक तो या चिसमार रिन्यू कर सकते है एक होता एक चॉस्ट नेवल घीक है जो खतम हो जाएक कोई है पेट्रोलियोम है केर्योसीन है यह सब एक टाइम आएगा कि खतम हो जाएगा पर hits Eating which लेकिन रिय्नेबल का मतलब क्या होता है जो रिन्यूव हो जाएगा थका देना या फिर खर्च हो जाना हमारा अग्जिलरेट होता है यानि बहुत ज़्यादा खीज हो न तून है नहीं बनी है याद करेंगे 298-word को note कर लेंगे अग्रा जो है विव यह हमारा है एक्सपोस्ट्यूलेट का मतलब होता है डिजयागरी स्ट्रॉंगली यानि कि बहुत ज्याद क्या होना अस्वहमति होना विरोध विरोध पर कखते तो इसको याद करेंगा ऐसे कि और यहां पर यही बाबा था या फिर कोई ढो था वह एक्सपोज हो गया तो उसके जो फॉलवर थे थे तो वह विरोध में आ गया थे लोग के नहीं अई हो सकता अई हो सकता तो आप ऐसे भी याद कर सकते हैं इस तरह से ही आपको याद रखना है अगला जो है लास्ट वर्ट जो है यहां पर 300 हुआ हमारा एक्स्ट्र वेगेंजा देखो एक्स्ट्रा हमने पढ़ा है और यहां पर एक्स्ट्रा वेगेंजा एक्स्टा का मतल्स होता है exciting and expensive event èsदा क्या होना है फिजूल खर्ची होना चीए मैंने आपको फास्ट फूड बेटो एक्स्टा बेगेंजा का मतलब हो जाएगा एक्साइटिंग एड एक्सपेंसिव एवेंट यानि कि फिजूल खर्ची करना तो देखते हैं अगला वर्ड हमारा जो एक्स्ट वर्ड है फैड फैड का मतलब होता है फैसन में होना क्रेज उना परचलन डिक्र hamний होरा इसको याद करने आप इसको याद रखेंगे इपाड इणि कि आज कल फड़ा वगल जिंदे क्या चला हुआ है क्रेज चला हुआ है जीसे देखें वह जो है फड़ा हुआ जिन पहने तो हो जाएगा पैस छिली दूसरा वर्ट देखेंगे इसका वह फाल्टर F-A-L-T-E-R Falter Falter का मतलब होता है Hagitate करना यानि हिच किचाना अब देखो इसको याद रखने का तरीका क्या है आप अगर इसके सुरू के अगर चार अच्छर देखेंगे F-A-L-T तो sound देरा fault का F-A-U-L-T का sound दे रहा है Fault Fault का मतलब क्या होता है गलती और अगर आपने fault किया है देखा होगा आपने जब भी हमसे क्या हो जाता है कोई fault हो जाता है कोई गलती हो जाती है तो हम hesitate करते हैं बोलने में बताने में parents को ममी पापा को या किसी को भी जो है हम क्या करते हैं करते हैं हम बता नहीं पाते हैं तो falter का मतलब हो जाएगा क्या hesitate करना या फिर हिच की चाना अब बोल सकते हैं आगे देखेंगे नेक्स जो वड़ है वह है fanatic fanatic का मतलब होता है extremely enthusiastic of once religion और belief यानि कि अपने धर्म को ले करके बहुत ज़्यादा cutter होना उसको हम कहते है fanatic यहाँ पर लिखा हुआ है fan cutter fan से आप इसको याद रखेंगे cutter fan तो आपको याद ध्यान में रहेगा कि fanatic का मतलब क्या होता है तो extremely enthusiastic of once religion और belief अपने beliefs को ले करके religion को ले करके जो बिल्कुल क्या रहे cutter है उसको हम कहते है fanatic तो इस तरह से आपको यह याद हो जाएगा next देखेंगे fancier fancier का मतलब होता है breeder और dealer of animals यानि कि जो जानवरों का breeding करवाता हो और जो dealer हो जानवरों का उसको हम कहते है fancier तो देखो fancier को ऐसे आप याद रखेंगे fancy से कि जो जानवरों क्या होती है उनसे जो है fancy fancy bags बनाए जाते हैं traces बनाए जाते हैं चपल बनाए जाते हैं सूज बनाए जाते हैं तो आपको यह ध्यान में तो रहेगा fancy fancier का मतलब का आपको animal तो याद रहेगा लेकिन आपको बस एक चीज़ और इसमें include करना है कि fancier में जो breeding करवाने वाला animals का देखिए breeder of animals या फिर dealer of animals तो इस तरह से आपको fancier याद रहेगा next वड़े फार्स देखिए farce का मतलब होता है an absurd event यानि कि कोई ऐसा मतलब तमासा बोलता है न कि तमासा बना देना तो उसे को बोलता है an absurd absurd का मतलब बेतुका होता है और event का मतलब घटना इसकी जो है fatal का मतलब होता है having serious and deadly effect यानि कि कोई ऐसी घटना या पिर कोई ऐसा कुछ होना जो किया उसका बहुत ज्यादा घातक परी नाम निकले उसको हम कहते है fatal तो देखो fatal में एक वर्ड़ आ रहा है फटा bum फटा तो अगर कहीं पर भी bum फट जाए अगर कहीं पर भी क्या हो जाए बम अगर फट जाए तो वो क्या देगा तो serious और deadly effect देगा है ना तो fatal का मतलब क्या हो जाएगा घातक having serious and deadly effect next देखेंगे बहुत असान सा वर्ट है fate fate का मतलब होता है destiny destiny means भाग्ये आपको यह याद होगा बहुत असान सा वर्ट है fate fate का मतलब क्या भाग्ये और faithful का मतलब होता है having important but negative effect important तो हो but क्या हो दुरुभाग्ये पूर्ण हो तो यह दोनों वर्ट जो है भाग्ये से related है पस इत तो याद रखेंगे सब्सक्राइं, अग्ला वर्ड है हमारा तच तो बनाए हमारा वह सब्सक्राइब है, तो इससे याद रखेंगे, तो हमुआ तो है, तो 2 तो को बोल देते हैं कि तू तो मुर्ख है बिल्कुल फट्टू है डरपोख है हम ऐसा बोल देते हैं दोस्तों को है ना तो फट्टू से आप इसको याद रखेंगे तो याद हो जाएगा आपको इस तरह से चलिए आगे देखेंगे फाउना असान सा वट है हमने फ्लोरा और फाउना बहुत बार पढ़ा है फ्लोरा का मतलब होता है किसी या स्पेशल एरिया का मदब पार्टिकुलर एरिया का रखेंगे दो वर्ट जो हैं बहुत इंपोर्टेंट है और कई बार एक्जाम में पूछे भी गया है नेक्स देखेंगे फॉक्स पास का मतलब होता है वर्ड और बिहेवियर डाट इस सोसिल मिस्टेक यानि कि एक समाजिक गलती उसको हम कहते हैं फॉक्स और पास कहते हैं इसके लिए कोई निमोणी के जरुवत हैं नहीं सबसे अलग वर्ड यह जो दिख रहा है बिलकुल एकदम सबसे हटके वर्ड है सबसे अलग वर्ड देखेंगा आप फॉक्स और पास और इसको क्या बोलते हैं समाजिक गलती बोलते हैं या फिर वर्ड बिहे विएवियर that is social mistake तो इसको आप याद कर लेंगे next is feasible, feasible का मतलब होता है practical तो ऐसा लगेगा physics और physics में practical बहुत important है तो आप सिर्फ theory पढ़के physics को नहीं कर पाएंगे इसके लिए हमें क्या करना पड़ता है practical करना पड़ता है तो feasible और physics ठीक है आप इसको 3-4 बार repeat किजिये मेरे साथ feasible, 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 feasible यानि कि क्या हो जाएगा practical तो इस तरह से आपको ये याद हो जाएगा next अ फीबल, feeble का मतलब होता है weak and without energy यानि आप इसको जूवना फीबल हो जाता है अगर आपकोготов देखें होंगे आप जो बच्चे हो ज़ने बच्चे तुद्ला करके बोलते नेले मेरे फीवर को फीबल बीटा आज्य König नेक्स्ट है फेन, F-E-I-G-N, फेन का मतलब होता है to pretend, अच्छा pretend का मतलब क्या होता है, pretend मिल दिखावा करना, जैसा है, जैसा दिखता है वैसा है नहीं, इस सेंस में यहाँ पे यह pretend होता है, pretend का मतलब क्या करना, दिखावा करना, तो फेन को अगर आप foreign पढ़ेंगे, sound के लोग, foreign country के लोग क्या करते हैं, दिखावा करते हैं, कैसे करते हैं, आ करके जैसे माल लोग किसी को इंडिया पर अटेक करना है, बहुत लोगों ने जो हिंडिया पर अटेक किया है, तो क्या करते हैं, दिखावा करके आते हैं, अपना बेस बदल करके आते हैं, आप अग हो pretend करते हैं दिखावा करते हैं कि हम अच्छे आदमी हैं लेकिन एक्षटी मोग बुरे आदमी होता है तो फेन का मतलब क्या हो जाएगा नकरे करना प्रेटेंड करना अच्छा नेक्स्ट वर्ड़ देखेंगे फैले सिटी का मतलब होता है happiness और ब्लेस यानि कि बहुत ज़्यादा खुसनूमा खुसी फैले सिटी आपको मैं दो सिटी का एक्जामपल देता हूं एक सिटी का मतलब सहर के मैं बात कर रहा हूं आप यहां पर समझिएगा एक सहर A है और एक सहर B है एक यह जो A सहर वो बहुत रहते हैं यहां पर मतलब यहां की जनता क्या ज्यादा है और बहुत ज्यादा कंजस्टेड है तो यहां पर लोग कैसे रहेंगे और एक B सिटी है यह बहुत ज्यादा बड़ा है ठीक है और यहां पर लोग कम रहते हैं मतलब पूरी फैली वी सिटी है कैसी है तो पूरी फै भी ए तो फैली सिटी का मतलब क्या हो जाएगा अब आपको याद रहेगा ये जाने का मतलब होता है अब मेजर क्रिमिनल एक्ट यानि कि एक तरह से आप बोल सकते हों बहुत बड़ा क्या होणा barbarism करना उसको हम बोलते हैं प्ली इसको याद करने का तरीका आपको याद रखन में कि फलन अ कर दिया और ऐसा कर दिया जो फलनी को लड़की है एसा है रखोगे कि फलनी क्या किया एक बहुत बड़ा क्राइम कर खी खी छे सकते हैं अगला और उयह हमारा फेरल का Faire, Fear All ठीक है? Feral, Fear All तो याप देखो Fear का मतलब क्या होता है? Dare और All हम सबी को डर लगता है किससे? Wild Animals से जंगली जानवर उसे Wild Animals से हम सब को डर लगता है तो Feral और Fear All याद हो जाएगा बापको Next देकि Ferry फेरी हम असानी से याद कर सकते हैं और आप में से बहुतों को याद भी होगा फेरी कि जब भी 15 गत की सुबा में हम क्या करते हैं प्रभात फेरी करते हैं 15 गत की सुबा में हो जाए 26 जनुवरी की सुबा में हो हम दौब में क्या करते हैं तो प्रभात फेरी करते हैं प्रभाद फेरी का मतलब सुबा सुबा चार बजे उट करके जो है नारा लगाते हैं भारत माता की जै सुबाश्चंदर बोस की जै हम नारा लगाते हैं तो उसे को फेरी बोलते हैं तो यहां पर जो मीनिंग यह नदी को पार कराना ना उसे ठीक है क्या करवाना नदी को यह एक फेरी ही है यहां से हम लोग गाओं में क्या करते हैं हम लोग गाओं में पूरा ऐसे चक्कर लगाते हैं गाओं का ठीक हर गली हर रोट से और यह क्या करता है जिसमानलों कि यह नदी है तो यहां से एक बर गया और यहां से फिर वापस आया फिर गया फिर वापस आया तो क्या बोलता है फेरी बोलते हैं तो ट्रांसपोर्ट पीपल और गुड्स और अब फूर्ट फूर्ट ट्रांसपोर्टिशन यानि कि नाव से लोगों को ट्रांसपोर्ट करवाना एक नदी की एक छोड़ते दूसरे छोड़ते इस तरह से आपको याद हो जाएगा लेकिन यहां पर फैटर का मतलब क्या होता है तो कीप समवन विदिन लिमिट में रखना तो हथकरी क्यों पहना आई जाती है लोगों को ताकि उसको लिमिट में रखा जा सकते तो फैटर और याद रखेंगे फैटर का मतलब हथकरी और फैटर का मतलब लिमिट में रखना यानि कि आप बोल सकते हो पिसाच, यानि कि evil person, यानि कि बुरा वेक्ति बोल दो, तो यह जो fins word है, वो friends का opposite है, ठीक है, friends क्या होता है, friends का मतलब अच्छा, जो हमारा भला सोचता है, हमारा जो दोस होता है, उसको हम बोलते है friends, लेकिन यह है fins, fins का मतलब क्या हो जाएगा, just opposite of friend, याद रखेगा, opposite of friend का मतलब क्या हो जाएगा, an evil person, यानि कि बुरा वेक्ति, बुरा दुस्मन वेक्ति, तो ऐसे याद हो जाएगा, आपको friends, जो है opposite of friends का, next देखेंगे, अगला जो word है, वो है, finest, finest का मतलब होता है, great skill और style, कुसलता बोल सकते हैं, बोलते हैं बहुत ज गांसे फ्लेबर्गास्ट, फ्लेबर्गास्ट का मतलब होता है, dumb found, या फिर अस्टानिस, अस्टानिस का मतलब क्या होता है, चकित कर देना, ठीक क्षी को, magic कर देना, sharp שמwork या जाना, फ्लेबर्गास्ट को ऐसे याद रखो न, एक तो मैंने आपको घास्ट याद रखवा ए घास्ट का मतलब में आपको क्या बताया था डर जाना सके उडाना क्यों गोस्ट कु देख कर कि थे ज़ेए तो याद हो जाएगा आपको तो याद की फ्लेबर घास्ट का मतलब क्या हो जाएगा और याद नहीं रखेंगे तो फिर आपको जो है जैसा अस्टॉनिस है, अस्टॉनिस का मतलब फिर चोटे-चोटे वर्ट है तो आपको याद रखने ही पड़ेंगे, बाकि अगर आपको यह से वर्ट नहीं आद है तो पिछली वीडियो जाप मेरी देख सकते हैं, सबकी मैं जो है नीमोनिक से आपको याद करवाई है अगला है layer देखें फ्लेयर का मतलब होता है भड़काना किसी भी चीज को और भी जादा violence कर देना to start suddenly such as violence pain और anger ठीक है तो फ्लेयर फ्लेयर जो है यहाँ पर जो है इसकी नीमोनिक नहीं बनी है फ्लेयर की इसको भी आप नोट करेंगे copy पर next देखेंगे हमारा अगला जो whatever plant plant का मतलब होता है क्या करना display ostentily देखें यहाँ पर क्या है यह जो word है न और ostent ostentily इसको देखो याद करने का तरीका सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे ostent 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 में वर्ड क्या रहा है अस्टंट में एक वर्ड क्या आ रहा है अस्टंट वर्ड आ रहा है ठीक है यह जो अस्टंट में अस्टंट आ रहा है तो अस्टंट लोग क्यों करते हैं तो दिखावा करने के लिए करते हैं क्या करते हैं दिखावा करने के लिए करते हैं याद रखेंगे जो अस्टंट में क्या लगा हुआ है एफ और यहाँ पर आंट है तो एप से आप फ्रेंड याद रखिए और यहाँ से याद रखिए आंट फ्रेंड्स आंट आंट का मतलब क्या होता है आंटी चाची तो यहाँ पर में से याद रखेंगे कि आंट फ्रेंट्स कमद्रेवी दिखावा करते है तो याद हो जाएगा आपको क्या così क्या दिखावा करना मसल अगर आपने बाड़ी बिल्निंग क्य जिए वोगे क्या होगा तो आपके वर्ड्न रखोगा बॉडि और कहने लोग क्या करते हैं वर्काउट करने के बाद या बॉड़ट करते हैं यह समय सũng अब खर हुए भुजा का मांस कर ढहिए ठोर कर दिखाना यहां को भुजा की बात नहीं हो करना चलिए आगे देखेंगे फ्लॉग का मतलब होता है इसको आप चाबुक बोल सकते हैं हमने की याद किया था याद होगा आपको फ्लॉगिंग और डेट होड्स का मतलब होता है व्यर्थ का काम करना यानि कि आप क्या कर रहो मरेवे घोड़े पर जो है चाबुक चला रहे घोड़े गाड़ी पर जब हम मारते हैं चाबुक तो घोड़ा और तेज भागता है तो वही है फ्लॉग नेक्ट है फ्लाउट देखें अगला जो वड़ेव हो है फ्लाउट फ्लाउट का मतलब होता है क्या कर देना तो डिज अब्वे कर देना किसी भी रूल को या फिर ल चीटिंग कर लेते हैं हैं तो फॉटबॉल मरा जाता है और उसको आउट कर दिया और तो फॉलाउट का मतलब क्या आपने उलंगण किया कि किसी भी कानून को रूल को नेक्स देखेंगे अगला जो वड़े हमारा वह फॉल पॉलिस तो देखो फॉलिस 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 ऐस एंगे मुर्व हो जाएगा आपको नेक्ट फॉरसी एसान से वड़े पहले से जानले है कि नoh profesor करदेना अग्छाम संपिंग प्रेडिक्शन का मतलब हई स्मानी करदेना और यां पर क्या है सिपर्सी फॉर्सी तो करें इसके पहले एक नहीं कirगा दूँ गया नेक्स देखेंगे फ्रेजाइल का मतलब जो होता है वहता है भंगूर जो कि आसानी से तूट जाए विच कैन बी इजली ब्रोकन अब यह मैंने बहुत बार आपको याद दिवाए जैसे आपको फ्रीज खरीदते होगे या पर आपने टीवी खरीदी होगी या फिर कोई सीशा का बरतन खरीदा होगा तो उसके बॉक्स पे डब्बे पर लिखा हो रहता है फ्रेजाइल और इस तरह का कुछ पिक्चर बना हो रहता है ठीक है कि यह भंगूर है टूट सकता है तो इसको अच्छे से ले जाए तो फ्रेजाइल का मतलब क्या होता है भंगूर जैसे कि अगरे फ्रेज बगर आपने तो फ्रीज से आपको फ्रेजाइल याद रहेगा जाए लिखा रहता है विच्छ ढीस बैजी फ्रोकन है अगला जो वड़ा वह एफ रौट बहुत की फुल आफ इंप्लेजंत फुल आफ़ ऌख अन्स वलेजंट तो यहाँ पे दिल पुलिस के दुबार अगर को फ्रॉड परसन पकड़ा जाता है तो उसके पास से बहुत सारी 鉄ी मिलती है जैसे बंदूक मिल जाता है जाको मिल जाता है और वेपी बहुत सारी चीज़ें जाती है तोmm कॉर्ट का मतलब पकड़ा जाना ठीक है फ्रॉड कॉर्ट तो जो फ्रॉड आदमी कॉर्ट कर लिया जाता है यह नहीं कि पकड़ लिया जाता है तो उसके पास से बहुत सारी जो है अन्प्रेजंट फिंग मिलती है इस तरह से आपको यह याद हो जाएगा नेक्स्ट जो दो being out है एक तो है अब फ्रॉड और फ्रॉड फ्रॉ ओररहिट्रॉरी का मतलब होता है गुस्सा करना दोनों का मतलब होता है घुस्सा ठीक है याद कैसे करेंगा दोनों को यह देखिए जल्थे पहला देखिएगा second word एक तो है फ्रॉरॉरी इसमें और लिखा हो परार ठीक है और फरार हो गये कुछ करने के लिए कुछ क्य़ने के लिए फरार हो गये तो मम्मी पापा क्या हो गुच्सा आएगा ना क्या एगा अंगर आएगा लेकिन इस और गुसे का मतलब को याद रखना है अब यहाँ पे जो है इसका पहला वड़ है वह फ्राउन फर ओटाल होता है अपना ओन्स क्या होता है अपना और फ्र्र याद रखना अपना तो फुरार का मतलब गुस्सा और और का मतलब क्या अपना तो बहु चढ़ा कर देखना कौन अपना बहु चढ़ा कर कि गुस्सा करेगा खुद करूंगा मैं तो वही हो जाएगा फैस पृस्यल एक्स्प्रेसेंट शोइंगर और अनॉयन्स ठीक है तो इस तरह से आपको दोनों प्रार यानि के गुस्टा और ओडब्लू एंज का मतलब अपना यानि खुद का गुस्टा तो इस तरह आपको दोनों याद हो जाएगा नेक्स देखिएगा गैग का मतलब होता है तो पुट क्लोथ याद रखेंगे अब आपको जो है याद हो जाएगा मुँव में कुछ कपड़ा ठोस देना तो हमें न्यूज में अक्सर यह पढ़ने को मिल लाता है जो कि बहुत निंदनीय है चुलिए आगे देखेंगे अगला जो बड़ हुआ है गैलेंटरी गैलेंटरी का मतलब होता है वीरता व्रेवरी तो गैलेंटरी अवार्ड आपने मिलते देखा होगा न तो गैलेंटरी अवार्ड किसे मिलता है तो गैलेंटरी अवार्ड उसे मिलता है जो वीर होता है जो ग्रेव होता है तो देखिए यह जो बड़ है garris 336 देखेंगे garris ठीक है garris का मतलब होता है बुखा तदिक्या होना रंगीन होना और गॉर्डी आप इसको भड़कीला और चमकीला भी बहुत सकते हो garris का मतलब भड़कीला भी होता है बहुत जादा चमकीला भड़कीला ग्यारिस तो इसको कोई निमोनिक नहीं बनी है इसको जो है आप लिख लेंगे copy पे next is gardener gardener का मतलब होता है store up और gather करना इकठा करना तो gardener को आप gardener पढ़िए gardener gardener का मतलब क्या होता है जो माली होता है gardener जो होता है fruit and flowers from his garden यानि कि gardener क्या करता है आपने garden से फूलों को और फलों को क्या करता है इकठा करता है तो इस तरह से आपको याद हो जाएगा इकठा करना गार्नर का मतलब गार्नर गेदर कोई सेमी लग रहा है next whatever gaug gaug का मतलब होता है आप बेवकूफ की तरह देखना steerfully तो गाउं के तो क्या होता है जब हम सहर में जाते हैं तो हम क्या करते हैं ऐसा समझ ये मैं भी गाउं से हूँ हम यहाद करेंगे कि जब भी हम गाउं से जाते हैं सहरों में क्या हूं देखते हैं मतलब मर्कता पूर्न मों हम देखते है चका चौन देखते हैं भूस बैडवी बड़ी building गाउं के लोग तो गाउं के याद रखेगी तो ब्लौन के याद Rडखेगी तो बेउकूफ की तरह देखना steerfully ऐसे याद करा सकते है या फिर ऐसे बोलेंगे कि जब हम सहरों में जाते हैं तो सहर वाले क्या करते हैं कि देखो गाउं का लग रहा है कैसे देख रहा है हर एक चीज को तो गाउं के गौप का मतलब को याद रहेगा क्या तो बेवकूफ की तरह देखना अगला जो बड़ है वह जैंसिस देखें जैंसिस का मतलब होता है तो जीन से आपको याद रहेगा नेक्स जो बड़ है हमारा अगला वो है जाइंटिक देखिए जाइंटिक का मतलब होता है विसाल, एक्स्रीमली लाज, इसको जायन्ट से याद कर लो टीक है giant का मतलब क्या होता है death जो कि बहुत बड़ा विशाल होता है तो यह हो जाएगा gigantic का मतलब का extremely large बहुत बड़ा next glare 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 का मतलब होता है गूर कर देखना a long angry look तो देखो glare को ऐसे याद रखो गले यार, गले यार, ठीक है, तो गले में अगर आप कोई हार पहनते हो, ऐसा समझोगे, महिलाओं पर जाए सूट होगा, कि महिलाओं जब गले में कोई हार पहनती है, तो दूसरी महिलाओं कैसे देखते हैं, घूर घूर करके देखते रहती हैं, कि देखो क्या पहनी है, हार और पहनी इतना सुन्दर फढ़िया करके तो glare का मतलब क्या हो जाएगा Long Angry लुक याni की की खूर करके क्या करना देखना सबस्राइब देखेंगे अनी चोछ मतलब होता है क्या great delight यानि बहुत ज़्याद क्या होना खुसी होना और ग्लीमर का मतलब होता है फेंट लाइट या फिर्स लाइट और साइन आप सम्थिंग कुड ठीक है तो यहां पर ग्ली को याद रखने का तरीका ग्ली को याद रखेंगे जब क्या होता है कि बच्चे क्या करते हैं ग्ली रंटा खेलते हैं आपने बच्चे को ग्ली रंटा खेलते देखा होगा तो बहुत ज़्यादा खुस होते हैं ग्ली रंटा खेलते टाइम में बच्चे बहुत ज़्यादा खुस होते हैं ठीक एक तो क्या हो हो गया सझेक है के आगे देखेंगे अगला अगला इसह वां keeps अग्ले अले करता है या मद्द नुरोफ निर्फनी धेते हैं तो गिल्मरेंग लगा मुझे है असान सा बढ लगा मुझे या फिर एपार साइट को अगला देहिगे अगला जो बढर वह involves ऽे गल एक आप लिए क्लिका मतलब क्या होता है निरायत करए क्लम रहता हैं अगर आप अपने किभी गुलाम बना करके रखा है तो क्या रहेगा हमें सान्यी रहेगा क्मे". अगर किसी को आप गुलाम बना करके रख लो तो क्या रहेगा हमें सब्सक्राइब रहेगा रहेगा इस तरह से आप इसको याद रखेंगे अगला है गले तक टन भर के खाना खाता है टन का मतलब मैं क्वांटिटी के बाद कर रहा हूं एक टन खाना खाता है बस आप इमेजिन कर ले आज़े तो आपको याद हो जाएगा तो गले तक क्या हो जाना वन हो इट्स टू मज नेक्सट वर्ट जो गौर्मेट है वो भी जो है खाने से रहें इन्लेटएट है जिसका मतलब होता है अपर्सन को आप गौड से याद रुखेंगे और गौर से देख देख कर खाना कोटा है मतलब अच्छे अच्छे खानों का क्या है वो सौकीन है अच्छे खाने ये खाने ही खाता है देख देख कर खाता है चुन-चुन कर खाता है तो गवर्मेट का याद हो जायेगा person who knows a lot about food and cooking आगकर फिर स्गस्ता ते यह मतलब होता है आगली तो ऊटमीच यह करना हुतके और तो एक अंट हसादार आ रहे है और हो जाएगा अगला जो है वह है ग्रैपल का का मतलब होता है क्या करना देखिए यहां पर क्या है संघर्स करना किसी भी चीज़ से रेसलिंग करना रेसल करना ठीक है रेसल रेसल का मतलब क्या होता है संघर्स करना तो यहां पर जो वर्ड है हमारा ग्रेपल अगर ग्रेपल को मैं असे दो पार्ट में डिवाइड करूं ग्रेप्स और एपल ग्रेप्स का मतलब अंगूर होता है और एपल का मतलब क्या होता है सेव आपने एक स्टोरी पड़ी होगे ना पोएम कि एक लोमडी थी और लोमडी जो है क्या अंगूर खाने निकल और वो बहुत उचल कूद की, बहुत ज़ादा कोसिस की, लेकिन वो जो है अंगूर तक पहुच नहीं पाई, तो लास्ट में क्या बोलती है, कि अंगूर खटे हैं, खटे हैं, तो बहुत ज़ादा संघर्स करती है, वो बहुत ज़ादा रेसलिंग करती है, बहुत ज़ादा कूदती है लेकिन वो अंगूर तक पहुचने पाती है ठीक है तो वह यह ग्रेप और एपपल याद रखें यहाँ पर बस आप थोड़ा सा एड कर लें कि पहुचने के लिए बहुत जाद संघर्स करती है तो अब आपको याद रहेगा यह वर्ड उसके बाद देखिए हमारा है ग्रीव वर्ड जो है ना ग्रीव का मतलब होता है दुख तकलीव हैं वेरी सीरेस एफेक्ट और कॉजिंग पेन तो इसको हमने याद किया ग्रेव का मत अगर कोई वेक्ति हमारा हो चाहिए कि अभी अगर कब्र तक चला जाता है मतलब मिर्ट्यू को पराप्त हो जाता है तो हमें बहुत दुख होता है तकलीव होता है उसके लिए वेरी सीरेस एफेक्ट और कॉजिंग पेन तो ग्रीवियस का मतलब आपको याद रहेगा नेक् आपको याद रहेगा इसमें वाड़ देगए अगले जो वन हमारा नेक्स जो वर्ड़ हमारा हो है घ्रम्बल का मतलब होता है क्या हो jana तो टू कंप्लेंड About Something in Annoyed Way यानि कि घुस्से में बढ़ बढ़ाना अब बोल सकते हो तो एक वर्ड आ रहा है thamay घरब ऊक्ती जब घरम हो जाता है गुस्ते में आता है तो कुछ बढ़ बढ़ने लगता है तो हम उसको बौलता है जीन होता है जो कि घटा म्योविश वगयरा में रहता है और एक जिन होता है है एक राक्षस रहता है तो बहुत जोर-जोर से हसता है मैं ऐसे दिखाया जाता था था पच्छन में सीरियल वगरा मूवीज वगरा में तो गफ़ो का मतलब ठाहा का नौईजी लाफ्टर याद हो जाएगा नेस्ट वड़ है हैगर्ड हैगर्ड का मतलब होता है यहां पर देखिए क्या हो जाना लुकिंग इल और टायर्ड मतलब ठका ठका देखना या फिर बीमार देखना तो हैगर्ड में देखो एक वड़ारा हगना ठीक है यानि कि जब किसी को क्या हो जाता है लूज मोसन हो जात को सब्सक्राइब होता है Suddenly a Sudden Have a fall off op hey Le तो देखिए क्या है ओला गिरता है ना तो ओले को ओलता है हेल टीक है तोले को हम बोलता है हेल टीक हेल अस्ट्रोम एस्ट्रोम का मतलब होता है to see or feel something or someone that does not exist मतलब वह सारी चीज़े दिखाई देना जो exist नहीं करते मतलब कालपनिक चीज़े दिखाई देना ठीक है मतलब वहाँ पर वह चीज़े नहीं यह फिर भी आपको दिखाई देंगे तो उसी को हम कहते हैं जो है भंटी नहीं बजी और फिर भी आपने पून उठा लिया और आपने हैलो यहो करना सुरूब कर दिया तो मतलब क्या है आपको है लुक्षिनेशन हो गया मतशिभ्रम होगया है क्यूंकि दूसरे त्रब कोयरा है ही कोई नहीं बूल रहा और आप यहूट मुटपा इधर हेलो हेलो कर रहे हो इस तरह से भियात कर सकते हैं आसान सा वर्ड है इसमें आप कुछी महनत नहीं करने पड़ेगी का सब्सक्राइब नैक देखेंगे हैफलेस देखें देखेंगे हैफलेस का मतलब होता है अनलकी और helpless देखो हैपलेस और helpless दोनों सेम वर्ड है। hopeless से भी आद कर सकते हैं आपको जो बहुत ज़्यादा अनलकी हो, helpless हो, सेम वर्ड लग रहा है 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 ना? बिलकोल helpless और helpless आगे देखेंगा heart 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 का मतलब होता है person who is not kind यानि कि एक ऐसा वेक्शिक जो क्या हो kind नहीं हो दयालू नहीं वो इसको हम बोलते है hard hearted तो यहां पर देखो heart का मतलब पत्थर और hearted का मतलब दिल यानि heart का मतलब दिल तो जिसका दिल पत्थर का हो तो तो हम क्या कहते है person who is not kind hard hearted क्लिए नेक्स्ट वर्ट होता है एक्ष्टिमली अप्सेट होना बहुत ज़्यादा परिशान करने वाला उसका है तो क्या करते हैं तो हेरोइंग से यानि यान्य गांजा चरस जो होता है हेरोइंग होता है तो अगर किसी गंज़ेड़ी वेक्ति को या चर्शी को अगर घांजा ना मिले हैरोइंग ना मिलेед। वह हो जाएगा बहुत ज़्यादा उसके लिए UPSET – भाइ अप तो क्या नहीं मिल रहा है है या फिर घारोइन नहीं मिल रहा है तो क्या हो जाएगा वह जाएगा अपसेट हो जाएगा extremely upsetting हो जाएगा so harrowing का मतलब extremely upset next Harry Harry means to annoy annoy means परिशान करना किसी को ठीक है disturb करना परिशान करना और Harry जो है Harry का कोई निमोनिक नहीं बना है ठीक है आप Harry Potter से तो याद कर सकते हैं कि Harry को जो बहुत जाद क्या करता है तो annoy करता है ठीक है मुवी में Harry को जो है बहुत जादा अनौइ किया जाता है Harry Potter मुवी से आप याद कर सकते हैं इसको बाग के आगे देखेंगे हैसन हैसन का मतलब होता है है जल्दी बाजी में जल्दी करना ठीक है आसानता वड़ा है हैसन मिंस क्या हो जाएगा Harry and do think quickly यानि किसे भी चीज़ को जल्दी बाजी में करना उसी को हम कहते हैं कि है नेक्स देखेंगे है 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 का मतलब होता है to make a secret plan अब इसको देखो हैच में अगर आपने छोटा वर्द चलाया वह उसमें ऐसा है है सिंबल आता था एक तरह ऐसा स्टार होता था और बीच में यहां पर जीरो होता था और यह जो है टी है का सिंबल की आतार है ऐसा लिए घ्याल शाया है कोई है के ज्याल है तो किसी को प्लाइब कर न को मतलब होता है arrogant, arrogant का मतलब घमंडी arrogant मिल्स क्या होता है घमंडी और hottie इसका सेनोनेम से, जहाँ पर देखेंगे hottie को आप ऐसे याद करेंगे hottie, अगर आप ऐसा समझो कि मैंने अपनी girlfriend को hottie क्या कह दिया, वो तो घमंड से भर गई मैंने अपनी girlfriend को hottie क्या कह दिया, hot क्या कह दिया वो जो है पूरे घमंड से भर गई तो arrogant का मतलब क्या हो जाएगा, घमंडी और hottie का मतलब, घमंडी जो कि इसका सेनोनेम है, चलिए आगे देखेंगे अगला जो वड़ है, वो है hazardous hazardous का मतलब होता है dangerous यानि कि खतरनाक होना next है headstrong, headstrong का मतलब होता है, stubborn stubborn means क्या, जिद्धी, ठीक है तो सबसे ज़ेज़ेतोg 스बन को याद किते, कि तो born से ही जिन्दी है born का मतलब जन्म, ठीक है, जन से तो born से ही जिन्दी, यानि तो जब से पैदा हुआँ है, अब से जिद्धी ही है stubborn है, और engineer अगला जो वर्ड हमा रहु है हैकल, देखे हैकल वर्ड याद करना बहुत आसान है, इसको आप हकले से पढ़ेंगे हकला जाना, कि जब मीडिया ने सवाल पूछे निता जी से, मीडिया ने ऐसे ऐसे सवाल पूछे निता जी से, कि निता जी जो है हकलाने लगे, तो interrupt with loud, unfriendly question और statement, यह इसका meaning है, तो आसान सा है, आपको याद रखना है कि निता जी हकला गए हैकल, हैकल हकला गए क्यों हकला गए, क्यों हकला गए, क्योंकि मीडिया ने ऐसे ऐसे सवाली पूच दिये निता जी से कि वो हकलाने लगे next है अगला जो वाड़ हो वा रहा है है Ness देखिए Ness का मतलब होता है Atrocious Atrocious का मतलब क्या होता है बहुत जगन्य अपराद देखिए उसको हम बुलते है Ness तो देखो बहुत बार आपको News में सुनने को मिला होगा Ness Crime देखिए उसने क्या कर दिया एक जगन ने अपराद किया है बहुत बड़ा क्राइम किया तो इसको Atrocious कहते हैं और Atrocious को मैंने आपको Mitrocious से यद्प कर वाया है कि Metro में ही जो है Metro cerebral City में सब से जय warto होता है Atrocious होता है यानि कि अपराद होता है जगन्य अपराद होता है तो हेनस आपको इस तरह से याद हो जाएगा नेक्स्ट ए एर एर तो आपको याद करवाने की ज़रूरत है नहीं एर का मतलब होता है उत्तरा धिकारी जैसे राजा का बेटा फिर उसका बेटा वन हूँ लीगली रिसीव मनी और टाइटल उसी को एर कहते हैं हमने हिस्टी में हमने हिस्टी में पढ़ा है कि जैसे कीसी का बेटा जो है कोई राजा है फिर उसका बेटा क्या बनेगा राजा बनेगा फिर उसका बेटा बनेगा राजा बनेगा जैसे हमने पढ़ा है चंदगुप्त मौरी के बारे में उसको बार बिम्भी सार फिर असोक यह सब क्या है यानि उत्तरा धिकारी हैं नेक्स्ट है हमारा अगला वर्ड वह हर्मेटिक देखिए हमेटिक का मतलब होता है एयर टाइट यानि कि जिसके अंदर हवा ना जासे के उसको हम कहते हैं हमेटिक ठीक है तो हमेटिक में एक वर्ड आ रहे हैं इसको अगर मैं पढ़ू हैलमेटिक ह helmet यानि जो हम helmet पहनता है तो वो क्या होता है? एर-tight होता है। उसमें हवा नहीं जाती है वह तो याद रखेएंगे hermatic को आप पढ़ेंगे helmet घूक है और इसके ठीक अगला जोड़ है वह हमारा hermitage हमिटेज जो व्यद़् वड़ है हमिटेज का मतलब होता है कि home of a hermit जहां पर हर्मिट रहता है आप इसको मठ भी बोल सकते हैं हर्मिट के रहने का स्थान को हम बोलते हैं हर्मिटेज तो कॉर्टेज का मतलब क्या होता है घर होता है आपको पता है कॉर्टेज में घर होता है तो कॉर्टेज में लगा हुए तो आपको याद रखना है कि होम से र पर सकते हैं, next देखेंगे अगला जो word है हमारा hide, hide का मतलब होता है भद्दा, extremely ugly और bad, इसमें एक word आ रहा hide, hide का मतलब क्या होता है छुपाना, और हम किसी चीज को कब छुपाते हैं, जब वो भद्दा दिखता है, जैसे आप समझो कि आपके घर में कोई महमान आने वाले हैं और आपके घर में कुछ ऐसे गंदी चीजे हैं, जैसे bad sit गंदा है या पर कुछ और है, तो आप उसको क्या करोगे, छुपाने की कोसिस करोगे, उसके ओपर एक और bad sit डाल दोगे, तो यह हो जाएगा, extremely ugly और bad thing को हम क्या करते हैं, hide करते हैं, तो hideous का मतलब क्या हो जाएग चलिए, आगे देखें, अगला जो है, होबल, होबल का मतलब होता है, लंगणा आगर के चलना, to walk in a way as if the leg is injured, उसको हम क्या करते हैं, होबल करते हैं, तो इसकी कोई निमोनिक नहीं बनी है, तो इसको आप नोट के लेजएगा, अपनी copy पे, चलिए, अगला वड़ देखें हैं, और नहीं भी है, तो ऐसे याद रख लेंगे आप कि क्या करना, home और age, हम अपने home में aged person को, जैसे दाजा हो गया है, नाना हो गया, नानी हो गया है, सबके हम क्या करते हैं, रिस्पेक्ट करते हैं, उनके लिए हम रिस्पेक्ट देते हैं, है ना, तो हम बोल सकते हैं, in याद यानी का देना रिस्पेक्टो देना सर्धान захux आइगला वर्ड हमका वर्ड हूं है अगला वर्ड ह मतलब होता है तो тобой विदाउट सैल्डी यानि जो बिना सैल्डी के काम करें उसको हम क्या कहते हैं तो देखो दो नुवर्ड में यहाँ पर याद करवांगो एक तो 373 और 374 और एक होता है ओन्रेबल ओन्रेबल का मतलब रिस्पेक्टफुल कि क्या हम लिखते हैं ना ओन्रेबल प्राइम मिनिस् जो है सम्मान के लिए काम करता है और वो सर्फ सम्मान के लिए का मतलब क्या हो जाएगा तो to work without सेल्डी चलिए आगे देखेंगे अगला जो वाड़ हमारा ओसे का मतलब क्या होता है और लाज क्टफ doing खेर गोable सिय जाद रएगा होड मच गई कि मच गई दिया के तो पैसे लूटने के लियए होड मच घई ठीक है डहमालम वी देखी हो कि उसमें क्या होता है तो सब लोगों में होड मत जाती है group of people बन जाते हैं ठेर सारे लोग जब जमा हो जाते हैं large group of people इस तरह से आपको याद हो जाएगा next है horrendous, horrendous का मतलब होता है कुछ horrifying होना, horror होना ठीक है, तो यहाँ पर horror है, यहाँ भी horrifying है और ऐसे भी याद रखना है, आपको याद करवाया है मैंने कि horror movie देखने बाद लोग जो है क्या हो जाते हैं, भैभीत हो जाते हैं, डर जाते हैं, horrifying हो जाते हैं, भयावर, भयानक, horrifying, horrendous, चलिए आगे देखें, हल्क, हल्क का मतलब होता है large and heavy, हल्क मूवी से याद रखेंगे हल्क कारेक्टर से, हल्क कैसा दिखता है, large and heavy दिखता है, बहुत बड़ा दिखता है, next hurdle, hurdle का मतलब होता है, obstacle, obstacle मिन्स बाधा, तो देखो hurdle को याद रखने का तरीका, hurdle race आपने सुनी होगी, hurdle race में ऐसा something रहता है, देखें, इस तरह से जो है बिशाया होगा रता है, और जो runner इसे, तो उससे आपको और भी आसानी से याद होगा, hurdle का मतलब क्या, obstacle, बाधा, चलिए, आगे देखेंगे, अगला जो वड़ है, वो है हमारा हशव, देखेंगे, अगला जो वड़ है, 379 देखेंगे, 379 में लिखा हुआ हशव, हशव का मतलब होता है, रफा रफा करना, ठीक है, trying to prevent the discovery of particular fact, और यह जो है, फ्रेजल वब है हशव, इसको आप याद कर लिजएगा, खुझ से, फ्रेजल वब को, next देखेंगे, ideal, दो वर्ड हैं आपे, ठीक है, एक ideal, और एक ideal, पहले वाले को हम पढ़ते है, ideal, ठीक है, और दूसरे वाले को, ideal, तो ideal का मतलब, others पे to be perfect, without fault, you are to be perfect, और इसका मतलब देखेंगे, यहाँ पे जो लिखावा न, idle, id, l, e, idle का मतलब होता है, बेकार, बुरा, not working, ठीक है, idle का मतलब बेकार होता है, तो यह ठीक, इसका just opposite हो जाएगा, id, l, e, ठीक है, और ideal का मतलब का, others, तो बस इतना ही आपको जो है, अंतर याद रखना है, इसमें, चलिए, आगे देखेंगे, अगला जो वर्ड है, वह है, illegal gratification, देखे, illegal gratification का मतलब होता है, unlawful satisfaction, ठीक है, नजायन रूप से, नजायन रूप से जो है, प्राप्त संतुस्थी, उसको हम क्या कहते है, illegal gratification कहते है, यह भी आसान था है, illegal लगा हुआ तो illegal से आपको याद रहेगा, अगला जो वर्ड है हमारा, वह है, eligible, opportunity, अगला जो वर्ड है, eligible, eligible का मतलब होता है, opportunity, which cannot be read, ठीक है, जिसको पढ़ा नहीं जा सकता, उसको हम कहते है, opportunity, तो देखे, ऐसे याद रखेंगे, eligible को, कि हमेशा के लिए याद रहे, ठीक है, तो हम इ लिजिए, जाइए, medical वाले, medical वाले को दीजे, medical वाले आपको दवाई देदेगा, और वो चीज जो हमें समझ में नहीं आती, doctor ने क्या लिखा है, doctor के head writing पता है, आपको नहीं समझ में आती, तो वो किसे समझ में आती है, सिर्फ medical वालों को समझ में आती है, हम क्या गा which cannot be read यानि जिसे हम पढ़ नहीं सकते हैं नेक्स देखेंगे अगला जो वर्ट है हमारा वह है इल्सिट देखेगा इल्सिट का मतलब होता है अवैद टिक है इलीगल डिज अप्रूफ बाइद सोसाइटी तो देखो इल्सिट में इल इल का मतलब क्या होता है बुरा इल का मतलब से बिमार नहीं होता है इल का मतलब बुरा भी होता है तो इल्सिटी ठीक है यानि कि सीटी में कैसे काम होते हैं अवैद काम होते हैं इलीगल काम होता है तो इल्सिट का मतलब डिज अप्रूफ बाइद सोसाइटी भी होता है और इलीगल भी होता है नेक्स देखेंग इसकी जो है निमोल की नहीं बनी है इसकी कोई ट्रिक नहीं बनी है तो इसको आप याद रखेंगे इंवसिलिटी को नेक्स दखेंगे इंबाइब अगला जो वर्ड है हमारा वह है इंबाइब इंबाइब का मतलब होता है क्या करना टू एब्जॉब तो इंबाइब को पाइब से याद रखें पाइब कि जब भी हमें कोई चीज पीना होता है तो हम क्या करते हैं सोखना होता है तो हम पाइप का यूज करते हैं तो इस तरह से आपको इंबाइब याद हो जाएगा इंबाइब कर लेना सोख लेना इंपाइब कर लेना सारा है इंपाइब आई एम पाइप मैं जो है पाइप से जो है क्या पीता हूं तो थमसब पीता हूं पेप्सी पीता सारा सवक लेता हूं अपने पी जो प्रोटी वाला डब्बा आता है और उसमें क्या देता है कि दिया और रहता है पाइप टिक्हे और हम क्या करते हैं अच्छ का मतलब कर लेना सोक लेना आच्छा नेक्स वर्ट देखेंगे, इमर्ज इमर्ज आसान सा वर्ड है, जिसका मतलब होता है डुबाना, to become, completely absorbed, इसी का मेनिंग है, इमर्ज कर ले, आसान सा वर्ड है, इमर्ज, नेक्स वर्ड देखेंगे, इमिनेंट, इमिनेंट का मतलब होता है, तुरंथ, ठीक है, इमि अपे हैं इमेंईली इस सभूब है बिल्कुल एक हैं एक मिनट हैное कि यह द बोलते हैं न कि दिन एक मिनट पहुण कर देटा हूं। निद यहीं कि दी वेरी सून इमिनेंट एक मिनिट चलिए इस तरह से आप याद हो जाएगा नेक्स्ट है इमोलेट देखें इमलेट का मतलब होता है जलाकर बली देना बली देना ऑफर एज़ा सेक्रिफाइस बाइब बर्ली देखो इमलेट जो वर्ड आ रहा है का रहा है वर्ड इमली ठीक है जो है जाने को नहीं दिया जाता था इमली की पेड़ बोलते थे गाउं में कि उत पर भूत रहता है और वहाँ पर जो भूत रहता है वो बली देता है बच्चों की क्या करता है बच्चों की बली देता है बच्चों को पकड़ लेता है खा जाता है तो वह हो जाएगा ऑफ इम्यूर dauर बना को मतलब Member क्या करना चाल्ड उबना देना कई समय का मतलब को बना चाल्ड तो इन वाइस ऊड़ीन healing इसको और तिन बार रिपीट सीचे मैं आपको बताता हूँ कैसे याद रखना है इम्यूर आइम यूर इम्यूर आइम यूर तो हम याद रखेंगे आइम यूर प्लीज इन्क्लोज मी इन यूर हार्ट हम बोलता है ना कि मैं तुम्हारा हूँ मुझे क्या करो अपने दिल में कैद कर लो हम बोलता है चलिए आगे देखेंगे अगला जो वर्ड है वह है immutable, immutable का मतलब होता है अब परिवर्थ नहीं है जिसको हम change नहीं कर सकते mutable का उल्टा mutable दिया हुआ है ठीक है तो इसको आप देख लेना उसके बाद है impairment देखे impairment का मतलब होता है क्या करना तो किसी को handicap या अगया ऑप अपको चलिया अगला जो वर्ड होए है हमारा वर्ड नमबर 394 इंपल पेबल देखिए इंपल पेबल का मतलब होता है यहाँ पर देखेंगे 394 में इंपल पेबल का मतलब हो जाएगा difficult to feel or understand जिसको जो है feel नहीं किया जा सकता है या फिर जिसको feel करना या फिर जो आसानी से समझ में ना है difficult to feel or understand उसको हम क्या कहते है इंपल पेबल कहते है तो यहाँ पर देखेंगे एक word आ रहा है पुरा गर मैं इसको 3-4 पार्ट में डिवाइट के हो तो लगेगा पल पल ठीक है देखेंगे यहाँ पर पल पल दिल के पास एक सौंग है पल पल दिल के पास तो देखें क्या है जब आप 2 या 3 यहाँ के बच्चे को सौंग सुनाएंगे पल पल दिल के पास तो उस बच्चे को क्या वो समझ में आएगा नहीं समझ में आएगा difficult to feel or understand उसको समझ में ही नहीं आएगा क्या है क्या नहीं है तो वह बिलकुल नहीं समझ पाएगा बाकि उसको सुनाओगे नानीति को लेगा तो तुरंट समझ में आ जाएगा क्या सौंग में क्या बोला दा रहा है लेकिन जो पल पल दिल के पास है वह उसको नहीं समझ में आएगा तो इंपल पेबल का मतलब क्या हो जाएगा difficult to feel or understand इस तरह से बस आपको याद रखना है ठीक है next हमारा जो वर्ड है वह है M pass का मतलब क्या हुआ अंधा जहां पर कोई कोई दिखाई नहीं दे रा है ठीक कहा है deblog नेकी कहा इंधा अंधा पर जांद हो वोई दिखाई में दे रहा है तो उसको हम क्या कहेंगे और डेड़ लॉक कहेंगे चलिए नेक्स देखेंगे अगला जो वर्ड हमारा वह है इंपैरियलिज्म असांता वर्ड इंपैरियलिज्म का मतलब होता है सम्राज जिवाद system in which a country rules other countries यानि कि एक ऐसा system जिसमें एक country जो है दूसरे country पर का करती है रूल करती है उसको हम कहते हैं इंपैरियलिज्म असांता वर्ड है सम्राज जिवाद दे नेक्स देखेंगे इंप्लिकेट का मतलब क्या होता है किसी अपराज में फसाना implication कर देना बोलता है न क्या कर देना किसी को implicate कर देना implication कर देना implicate नहीं भी आदू तो ऐसे याद रखना implying case imply करना किसी भी चीज़ पर क्या case किसी पर imply करना case ठीक है तो implicate चलिए आगे देखते हैं next word है हमारा impound word no.398 में देखेंगे क्या लिखा हुआ है impound और impound का meaning होता है seize and take legal position of something यानि किसी भी चीज़ को seize कर देना जब्त कर लेना उसका मोलते है impound चलिए इसको कैसे याद रखेंगे देखेंगे आप इसमें एक पाउंड वर्ड आ रहा है पाउंड जैसे ब्रीटिस मुद्रा पाउंड होती है ठीक है तो आप कहीं से जो है पाउंड लेकर के आ रहे थे बहुत ज्यादा को impound कर दिया गया मतलब क्या कर दिया है सीज कर दिया गया तो इस तरह से आप इंपाउंड का मेनिंग याद रखते हैं सीज करना किसी भी चीज को नेक्ट इंप्रॉंट्ट्व का मतलब होता है डण और सेड विदाउट यानि कि बिना किसी तैयारी के तो देखे यह आसान है यहाँ पर बस आप इतना याद रखे इंप्रॉपर तू क्या याद रखना है आपको इंप्रॉपर तू यानि तुमने बिना तैयारी के बिना प्रॉपर तैयारी के तुमने जो यह भातन दे दिया या कोई भी काम कर दिया तो इंप्रॉंप्ट्यू यानि बीना तयारी के याना विदाउट प्रिप्रेशन याद हो जाएगा इंप्रॉंप्ट्टू नेक्स्ट वर्ड है इंपल्स वर्ड नमबर दो देख रहे हैं आप 400 में लिखा हुआ है इंपल्स इंपल्स का मतलब होता है यानिकुछ करने का क्या होना आवेष होना उस को हम बोलता है इंपल्स अब या पर देखे क्या है पल्स का मतलब क्या होता है नाड़ी होता ह। इसको नस भी बोल सकते हो और नसों में क्या दोडता है खून दोडता है और वो खून जो है क्या होता है एकदम उनमाद में रहता है उनमाद का मतलब है जोस में रहता है कुछ करने को बोलता है ना कि तुम्हारी जो है क्या है तुम्हारा खून खौल रहा है मुझे ऐसा लग जासे free हो जासको हम क्या कहते हैं impunity कहते हैं तो इसको याद रखेंगे impunishment से देखें impunity impunishment impunity impunishment तो इस तरह से आपको याद हो जाएगा मतलब बिना punishment के चली नेक्स्ट वो जो वड़े हमारा foreign to वह हमारा incarnate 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 का मतलब होता है in human form आप इसको अवतार लेना भी बोल सकते हो मानव रूप में अवतार लेना जैसे भगवान मानव रूप में अवतार लेते हैं तो हम बोलेंगे ऐसे कि जो स्री हरी है विष्णु है वो इनकार नहीं करते हैं अपने भगतों के लिए जब भगतों से सहायता मांगते हैं स्री हरीशे विश्णु भगवान से तो भगवान जो हैं इनकार नहीं करते हैं किसी ना किसी रूप में अवतार ले करके आ जाते हैं और उद्धार कर देते हैं अपने भगतों का तो incarnate का मतलब क्या हो जाएगा in human form इनकार नहीं करते हैं कौन नहीं करते हैं तो भगवान क्या लेने में अवतार लेने में चलिए इस तरह से याद हो जाएगा आपको next है incessant देखेंगे 403 में incessant का मतलब होता है never stopping यानि कि आप इसको continue भी बोल सकते हो तो आप इसको ऐसे याद रखेंगे in session तो आप मुझे ऐसा बोल सकते हो sir in session को कभी भी क्या मत करना stop मत करना याना continue चलते रहने देना तो in session का मतलब क्या हो जाएगा तो लगतार टीक है never stopping तो आप बोल सकते हो sir in session को कभी भी रोकना मत हमेशा चलाते रहना वो किप के session को तो in session का मतलब हो जाएगा continue यानि never stopping next word देखेंगे अगला जो word है वो है incision देखें incision का मतलब होता है एक चीरा लगाना body पे an opening made by a sharp door कहीं पर भी देखें surgery होता है तो एक छोटा से body में चीरा लगाया जाता है डॉक्टरों के द्वारा तो उसी को incision कहते है और इसमें एक word आ रहा सीजन सीजर ठीक है सीजर और सीजर का मतलब क्या होता है सीजर मिन्स कैची ठीक है सीजर मिन्स क्या होता है कैची होता है चीरा लगाने के काम आता है तो इन सीजन का मतलब चीरा याद रखेंगे ठीक है रूट वर्ड इसमें सीजन है सीजन का मतलब क्या चीरा होता है आपने Congress के बारे में पढ़ा होगा, जब Congress का गटन हुआ था, अजादी के पहले, तो फिर क्या हुआ Congress जो है, दो पार्ट में, यानि कि दो दल में डिवाइड हो गई थी, एक का नाम रखा गया था गरम दल और दूसरे का नाम रखा गया था नरम दल, तो वही है, यहाँ पर इन Congress, ठीक है, इन Congress, Congress का मतलब क्या होता है, मीटिंग होता है, ठीक है, Congress मीटिंग, लेकिन यहाँ पर क्या लिखा हुआ, इन Congress, यानि क्या हो गया, वो डिफरेंट हो गया है, एक दूसरे से, दो पार्ट में डिवाइड हो गया, एक दूसरे से मध्भेद हो गया, अलग हो हो गया different हो गया बेमेल हो गया गरम दल और नरम दल में तो incongruous का मतलब क्या हो जाएगा unusual या फिर different from others टहिंक है unusual from others या फिर different from others एक तरहसे आपको ये याद हो जाएगा the next word देखेंगे inconspicuous का मतलब होता है not easily notice or seen, यानि आप इसको बोल सकते हो, जो आसानी से दिखाई ना दे, तो हमने कौन से पीक्वश याद किया था, याद करेंगे आप, हमने जो है, कौन से पीक्वश याद किया था, जो इसमें मैंने आपको बताया था, कंस को पिक्चर दिखाई देने लगा था, कंस को पस्ट को क्लियर पिक्चर दिखाई देने लगा था, लेकिन यहाँ पर इन लगा हुआ है, तो इन कौन से पीकुश का मतलब हो जाएगा, और स्पस्ट होना, जो आसानी से दिखाई नहीं थे, not only noticed, और seen, चलिए, उसके बाद देखेंगे, अगला जो वड़ हमारा हो है, incumbent, देखे incumbent का मतलब होता है, बहुत जाला necessary होना, necessary as a duty, देखे, क्या लिखा हुआ uh necessary as a duty, तो हमें आपे बोल सकेंगे, incumbent में आ रहा है, com ground, c-o-m-b, com का मतलब क्या होता है, आपे com लिखा हुआ लेकिन हमें आ पर पढ़ रहे है, com, com का मतलब होता है, kanghah, ठीक है, kanghah जिसने हम kanghi करत हैं तो क्या है कि it is necessary to come in your hair यानि कि आप अपने hair में मतलब यह बहुत ज़्यादा जरूरी है it is very necessary या फिर आप बोल सकते हो necessary to come in your hair यानि आपको अपने बालों में क्या करना चाहिए daily kangha करना चाहिए कॉम करना चाहिए ठीक है तो क्या हो जाएगा incumbent का मतलब क्या हो जाएगा necessary as a duty next देखेंगे incur incur का मतलब होता है जैसे to experience something unusually unpleasant मतलब कुछ appear अनभोग करना जैसे घाटा ठीक है to experience something usually unpleasant देखिए इसकी कोई pneumonia नहीं बनिए ठीक है तो इसको आप note कर लेंगे और ऐसा नहीं है कि जो वर्ड जो है मैं मैंने मतलब जो जो वर्ड वर्ड हमसे नहीं हुए और उनको हम याद नहीं करेंगे उनको हम याद करेंगे उसके लिए मैंने last में कुछ ना कुछ तो जरूर जुगार करूंगा तो वीडियो को है last तक जरूर देखे 702 अगला जो वरड है लगा रहा है कोई व्यक्टि जो है अपना क्या लगा रहा है दुकान लगा रहे हैं कैसको है अस्थाई तर्प सब्सक्राइब अगे देखेंगे, आगला है Inde Straits का मतलब होता है पौवर्टी, गरीवी, इंडी और रखेंगे, इंडियन इंडियन, याद रखेंगे इसे इंडियन जेंड्स, ठीर्मे exist की, इंडियन जेंड्स आर पूर, इंडियन जेंड्स आर पूर, अभर देखें कि कि पहले जो है यहाँ पे जो है मुगलों ने आकर के लूटा आप बोल सकते हो ना कि मुगलों ने जो है मुगलों का मतलब देखें यहाँ पर जो आकरमनकारी है बाहरी आकरमनकारी है जैसे जितने भी इंडिया को पहले सोने की चुनिया कहा जाता था और उसके बाद अंग्रेजियों ने आकर लूटा तो इंडिया कैसा बन गया तो इंडिया एक मतलब पूर कंट्री बन गई तो हमें आप बोल सकते हैं इंडिया के जेंड्स है आज भी जो है गरीबी में यानि की गरीबी हालत में गुजारा कर रहे हैं तो इंडियन्जेंट्स का मतलब क्या हो जाएगा इंडियन्स का मतलब पौर्वर्टी अब आपको यह याद रहेगा चुलिए आगे देखेंगे अगला जो वड़ है वह है इंड्यूजमेंट इंड को लालच देना ञेकर लालच का मतलब होता है किसी को खुसलाना मनाना लालच देना औरक इसकी ठीक है तो इसको भी आप जो है नोट करेंगे अभी चलिए आगे देखेंगे अगला जो वड़ है हमारा वह है इंडल्ज indulge का मतलब होता है allow oneself something enjoyable यानि कि क्या करना किसी भी चीज को लेकर कि क्या हो जाना आसक्त हो जाना यहां पर यहां पर देखेंगे अपने आपको क्या करना allow oneself something enjoyable अपने आपको अलाव करना कि जाओ क्या करो इंजॉय करो है न आसक्त हो जाना किसी भी चीज पर चिसको हम याद करेंगे देखें इंडल्ज लिखा हुआ है ना डल्ज डी उल जी इडल्ज अगर मैं इसको डल जील पढ़ूं डल्ज लिखा हुआ तो इसको मैं डल जी डल्ज हील तो डल्ज हील में लोग क्या करने जाते हैं क्या इंजॉय करने जाते हैं तो बोट इंजॉय करने जाते हैं बोटिंग इंजॉय करने जाते हैं तो ऐसा समझ यह आप गया है घूमने तो डल्ज हील में आप देखा कि बोटिंग हो रही है और आप अपने आपको जो है बोटिंग करने से रोक नहीं पाए और आपने क्या-क्या बोटिंग इंजॉय किया थे इंडल्ज का मतलब क्या हो जाएगा या अलाव वंसल्व सम्थिंग राफ अंजॉयबल इस तरह से आपको यह याद हो जाएगा नेक्स्ट वर्ड देखेंगे नेक्स्ट वर्ड है हमारा इनहीबिटीशन देखिए इनहीबिटीशन का मतलब होता है किसी भी चीज को ले करके क्या होना हीचक होना या फिर अप फिलिंग प्रिवेंटिंग वन प्रॉम एक्टिंग नेचुल यानि किसी भी चीज को करने से अपने आपको रोखना आप बोल सकते हैं आप इनहीबिटीशन का मतलब तेहां पर देखो इनका मतलब क्या होता है नॉट और हिबिट को अगर हैबिट आप पढ़ लोगे आप इनका मतलब क्या होता है नॉट होता है और हैबिट को जो है इस habit से छुडाने के लिए अपने आपको रोख रहे हो कि मैं किसी भी तरह से smoking ना करूं inhibition का मतलब क्या हो जाएगा अपने आप किसी चीज़ से रोखना मतलब प्रिवेंट करना मना करना प्रिवेंट करना का मतलब मना करना ठीक है cesi next in Ran inimme निसमें इसें का मतलब होता है मेंटَّ coral आसान सा वर्द हैं Barbara बोलते हैं इंसें इंसें बहुत बार कमेंट भी देखा होगा आपने कहीं कहीं पर लिखा रहते नेक्स इंस्टीगेट इंस्टीगेट भी आसान सा वर्ड है जिसका मतलब होता है उकसाना आप देखेंं यहाँ पर लिखा हुआ था इंस्टीगेट का मतलब क्या होता है उकसाना तिक है आप किसी को कोई काम करने के लिए उसको उपसा देना उसी को बोलते है इंस्टिकेशन ठीक है तो अगर नहीं भी याद रहे तो आप इसको याद कर तकते हैं इसको याद रखता है वह सैंगे करते हैं वह क्या करती है अपना गुनाह कबूल करने अपना गुनाह कबूल कर लें पुलिस वाले भी जहां उपसाते रहते हैं ताकि आप क्या करें कुछ ऐसा गलत काम कर दें जिससे आपका जो है सच बाहरा आजए तो यह हो जाएगा टूर्च चुडू सम एक्शन इंस्टिगेशन ते आप इसको इन्वेस्टिगेशन ते याद रखते हैं उसके बा करना बाक्चीत करना तो इसमें समवन इंवर्ब इन दकनवर्शेशन देखो एक वर्ड आ रहा है इसमें लोकुवा एल ओक्यू यू यू ए और मैंने आपको बहुत बार यह वर्ड याद करवा है कि जहां पर भी लोकुवा है तो रिलेटेट टू क्या होगा बाक्चीत हो सब क्या होजाएगा वर्तल आप करना यानि कि बाखचीत करना अगला है इंटरमिटेंट का मतलब होता है क्या करके की है नाट हैपनिंग और ।ो सकते हो तो इंटरमिटेंट से आप याद रखेंग को जैसे इंटरमिशन μεवी आपने देखी होगी थीएटर व्गारा एक बीच में क्या होता है इंटर्मिशन होता है इंटर्मिशन का मतलब बीच में जो है मोवी जो है थोड़े दिरकली ब्रेक लिती है उसके बाद जो है continue शुरू होती यानि कि वो continue नहीं दिखाते है कि शुरू से last तक आपको continue दिखा देंगे बीच में गैप देते हैं ठीक है उसमें आप जाकर कि कैंटीन से पॉपकॉन ले आते हो समुसी ले आते हो कॉल्डिंग ले आते हो इंटर्मिटेंट का मतलब क्या होता है रोक रोक कर ठीक है not happening regularly और continuous यानि कि इंटर्मिशन से आप इसको याद रखेंगे चलिए आगे देखेंगे अगला वर्ड जह है वह है इंटर्वाइन देखें आप जो लिखा हो है वर्ड इंटर्वाइन का मतलब होता है गुथा हुआ होना या पर टू भी यहां पर देखेंगे यहां पर क्या लिखा हुआ है यहां पर देखेंगे यहां पर क्या लिखा हुआ है त्विस्ट होता है जिनका मतलब बच्चे जुडवा मूवी आपने देखियोग इसमें भी क्या होता है त्विस्टेड होता है त्विस्टेड होता है तो दुनों को अलग किया जाता है तो वह एक दूसरे से Twisted होते हैं तो Intervene का मतलब क्या हो जाएगा ट्विस्ट्ट होना एक दूसरे में घुत्थम घुत्त होना next लेक्ट देखेंगा अगला वड़ जो है वह है intimidated इंटिमिडेट का मतलब होता है क्या करना फ्राइटन करना किसी को डराना तो देखेंगे इंट्रूडर का मतलब होता है one who enters a place without permission यानि कि कहीं पे किसी के घर में बीना permission के घुर जाना उस पर हम कहते हैं intruder आप इसको घुसपैठिया भी बोल सकते हैं तो देखो लोब ही विक्ति आपके घर में इंट्री कर रहा है कैसे डर करके तो भाइ वह घुसपैठिया होगा तब या अगर वह अच्छा वक्ति होगा तो फूछ कर के आएगा हराम से आएगा वीना डर डर आएगा लेकिन को से ट y ग असान सा वर्ड है आई रेनी बहुत बार जो है न्यूजपेपर में देखने को मिला है वर्ड चुलिए आगे देखेंगे यहां अगला जो वर्ड हमारा वह है ए रिवकेबल का मतलब होता है इंपॉसिबल टू चेंज इसको चेंज नहीं कर सकते अच्छा आपने एक रिवोक बढ़ाओगा नियुह तरो आप बोल सकते हो क्या वोकेब आना बंद नहीं हो सकते हैं अरे अच्छी में जो है वोकेबाना बंद नहीं हो सकते हैं एससें पूछेगा है इसको चैंज नहीं किया जाता, impossible to change है ये, ऐसे भी आद हो जाएगा, अगला जो वट है, isolate, isolate का मतलब होता है, to place apart और alone, यानि कि अलग थलग करना, तो isolation से याद रुको, कोरोना, उसको कोरोना हो गया, इसलिए जो है, उसको isolate कर दिया गया, उसे कोरोना हो गया, इसलिए जो है, क्या कर दिय करना, किसी चीज को उठाना, तो देखो, jack लगा कर कहीं उठाते हैं, गाड़ी वगएरा, जब कार की टायर वगएरा, या फिर ट्रक का टायर वगएरा, जब पंचर हो जाता है, तो क्या करते है, jack लगाते है, ठीक है, एक jack इस तरह का कुछ अस्टूल होता है, ठीक है, लो gathering to have fun, यानि क्या करना, बहुत सारे लोगों का क्या होना, भीड जमा होना, उसका हम बोलते है, jamberi, तो jamberi को हम ऐसे याद रखेंगे, आपने अगर खेल देखा होगा, जैसे बंदर का खेल देखा होगा, या फिर भालू अगरा खेल देखा होगा, तो मदारी क्या बोलता ह है, जो खेल दिखाने वाला होता है, वो क्या बोलता है, बोलता है, जमूरे, सब को क्या दिखा, गुलाठी मार के दिखा, वो उसको ऐसे मतलब संबोधित करता है, इंडिकेट करता है, जमूरे, सब क्या कर गुलाठी मार के दिखा, तो फिर क्या करता है, बंदर गुलाठी देखें, jeopardy, jeopardy का मतलब होता है, in danger, यानि कि खत्रे में होना, ठीक है, in danger, यानि खत्रे में होना jeopardy, तो देखो, jeo per day, मैंने इसको याद किया था, जियो, पर डे, ठीक है, जियो per day का मतलब क्या हुआ, तो जियो per day का मतलब हुआ, कि, जियो जो है, पर डे, दूसरी companies के लिए, क्या बनता गया, खत्रा बनता गया, डेंजर बनता गया, यानि सबको डेंजर में डाल जिया, जियो per day का मतलब होता है, घबराया हुआ, नर्वस और परिशान या पर घबराया हुआ, तो देखो, हम इसको ऐसे याद करेंगे, जीत तेरी योगी घबरा मत, क्या होता है, कि जब भी हम किसी race वगरा में participate करते हैं, या कहीं पर भी किसी पिछे पार्डिसिपेट करते हैं, तो हमारे parents क्या बोलता है, कि जीत तेरी योगी, तू नर्वस मत हो, बस, जीत तेरी योगी, तू नर्वस मत हो, तो जीटरी का मत जब होता है good natured, हस्मुक, तो जोई से याद कर लेंगे कि क्या है वो बहुत जाद जाद जॉइफुल पॉसन है, यानि क्या है हस्मुक पॉसन है, असान सा वड़ है यह चलिए आगे देखेंगे अगला जो वड़ हमारा वो है, जुबिलीशन, देखें जुबिलेशन का सब हो करता है, जुबिली मना आपके, तो सब क्या करते हैं हे जुआए करते हैं, खुछ रहते हैं हैं, यह सब आशान से बड़ है, आप खुद भी आत़ सकते को कि 3 आज हमारा वड़ जुए को है, जुड या फिर जुँए बहुत ही, कि जुँए जुड जुटी यहां पर तो junction जो है एक city को दूसरे city जोडने का काम करता है कोई भी junction है railway station है तो वो क्या करता है एक city से या फिर एक गाहों से दूसरे गाहों को जोडने का काम करता है या फिर गाहों से city को जोडने का काम करता है तो juncture का मतलब आपको याद रहेगा next word है हमारे need नीड का मतलब होता है गूथना आटा गूथना हम बोलते हैं तो प्रिपेर डो हम बोलते हैं ना नीड कर लेना है आपने अगर चैनल देखा होगा कोकिंग चैनल तो उसमें बोलते हैं कि सबसे पहले हो क्या करना है नीड दर डो ठीक है डो को क्या करना है नीड कर देना है या इहां पर लिखा हुआ इसमें भी आपकोлом कुछ करने की जरुए नॉट याद रखेए supporting जैसे फेरे लेते हैं तो क्या होता है उनका एक कपड़ इस तर दे प carnival दिया जाता है तो क्या हो ग्या नोट कर दिया जाता है का को बांद दिया जाता है तो नोटी का मतलब क्या हो जाएगा गाट अगला है वह है लेंगर देखेंगे अगला बड़े वह है लेंगर लेंगर का मतलब होता है सांती पूर्ण या फिर इधर क्वाइट और पीस्फुल क्या क्वाइट का मतलब क्या हो जाएगा जिसमें गुस्से की कमी हो या फिर जो गुस्सा ना हो तो कैसा रहेगा सांत रहेगा पीसफूल रहेगा क्वाइट रहेगा तो लेंगर का मतलब क्या हो जाएगा तो सांत रहेगा या फिर ऐसे याद रखो कि लंगर ठीक है लंगर यहाँ पर क्या लिखा लैंकी का मतलब क्या होता है तो एकड़म पतला दूबल है ठीक है long and thin not attractive हम बोल सकते हैं कैसी लैकी है यहाँ पर देखो लैंकी को फ़रा लैकी पढ़ेंगे लैकी लड़की गाव में बोल देते हैं लैकी ठीक है तो कैसी लैकी है बिल्कुल पत्ली दूबली है ठीक है न्हीं है क्यों क्यों ठीक होता है तो यह प्रीत में ना दो सकते हो यह अगर आप इसको यज़ाया करें है कि ल ear नेश्य लेट यूंस टेंट में तैक कि ले अगर देखार तो बाहर से बिखेंगे աղ कि दीखेंगे नहीं किसी को म бегञा चुप गये टॉर्मेंट होगे तो लेटनत का मतलब क्या होता है डॉर्मेंailable क्या होता है चुप जाना या फिर गुप्त रहना सीः में बना से आपको यह याद हो जाएगा है प्रशुलिए आगे देखिएंगे नेक्ट वर्ड हमारा वह है अगर देखते हैं जो नेक्स्ट वर्ड है वह है लॉरेंज लॉर्एल्स का मतलब होता है और और प्रेज यानि कि तारीफ सम्मान लॉरेल सद ask call अब आपने एक सक्स का नाम सुना होगा राघव लॉरेंज्ट। आपने अगर साउथ की मूवी देखिएंगे कंचना तो उसमें उसके जो ड्यारिक्टर है उसके जो अभिनीत है अक्टर है एक्टर और डिरेक्टर दोनों वही है उस मूवी के रागव लॉरेंस तो वो क्या है मतलब उनके द्वारा बनाएगी जो मूवी है कंचना उसकी लोग क्या करते हैं तारीफ करते हैं उनकी एक्टिंग की उनकी डिरेक्शन की जो है लोग क्या करते हैं तारीफ करते हैं प्रे दुर्ञास आपको याद रख सकते हैं, Lorels को चलिंए, आगे देखेंगे,blex PERLACE, pelamaster a careless, रापरवा अच्छा 이렇게 तो अगर आप relax पढ़ेंगे, तो relax कॉंढ रहता है जो careless रहता है, जो relax है, मानने कि अभी जो पड़हीं नहीं करर में रहे रहा है थो क्या है, अपने future के लेकर के वो careless है क्या है careless है तो लेक्स का मतलब क्या हो जाएगा careless व्याद रखेंगे उसके बाद क्या है leachery देखिए जो leachery word है leachery का मतलब होता है lustful विलासिता जो बिलकुल lust में डूबा हुआ रहे उसको हम कहते हैं leachery देखो तो हम जेनरली बोल देते हैं अपने word meaning बे हम बोल देते हैं तू बहुत बड़ा leacher है ठीक हम क्या बोलते है तू लीचर है तो लीचर है मतलब क्या lustful है अना कोई जैसे मान लो कि कोई वैक्ति है द वल डवली आरवाई लेरी का मतलब होता है suspicious संदिग्द संकित होना संका होना doubtful होना उसको हम बोलते हैं leary अच्छा लेरी को अगर मैं पढ़ो लहरी ठीक है लियरी लहरी तो जो लहरी होती है खाने वाली जो आती है लहरी तो अगर कोई आपको लहरी देर ट्रेन में खाने को तो आप उस पर क्या करोगे आप उस पर संदे करोगे है ना आप उस पर जो है संदे करोगे doubt करोगे कहीं यह लहरी खिला करके मुझे लूट नहीं लेगा ठीक हम ऐसा डाउट लगता है ट्रेन वगरा में जब कोई हमें खाने को देता है चीजी तो लियरी लहरी है लहरी कथा भी होती है लेजंड का मतलब अच्छा व्यक्ति भी होता है मतलब महान व्यक्ति भी होता है लेजंड का मतलब लेजंडरी एक्टर भी बोल सकते हो लेजंड भी बोल सकते हो परसिद्ध कथा पुरानी कथा पॉपलर स्टोरी जो कि पुरानी हो तो इस तरह से आप इसक तो जितने भी लीगल है जैसे लेजिसलेटिव एसेंबली यह सब सारे वर्ट क्या हैं लॉस रिलेटिव हैं तो लेजिटिमेट याद करना आपके लिए बहुत जार डिफिकल नहीं हो जाएगा उसके बाद है लीनियंड लीनियंड का मतलब होता है नॉट अस्ट्रिक्ट जो बहुत ज़्यदila अस्ट्रिक्ट नहीं हो उधार हो आप बोल सकते हुँ लिनियंड लेनी है तो सब्सक्राइब हो आप और र handc Glass लेने है वो फैंट जो है उसके साथ किया लेनी है एक सेलफी लेनी है फैंसे घुमार बाहर निकले है और उनके फैंस जो है बोल्त EC w मुझे आपके साथ क्या लेनी एक सेल्फी लेनी इसको क्या निकरेंगे मना नीकरेंगे तो इसका स्पर्णा लेस मतलब होता है करना यहां है सब के लिए रिखाँ आपको यह ज्यादा करने की जरुरूत है नहीं बस आपको छोटे-छोटे वर्ड याद होने चाहिए जैसे लेस का मतलब कम होता है उसके बाद लेधार्जिक देखें यहां पर लिखा हुआ है लेधार्जिक लेधार्जिक का मतलब होता है लेकिंग, और लेधार्जिक यानि कि कोई व्यक्ति अगर क्या है आलसी है तुछ में लेधार्जिक और कभी-कभी क्या है मम्मी पापा में बोल देता है best stay तो दिन भर लेटा रहता है क्या करते रहता है लेटा रहता है तुन भर दिन भर यानि कि तू क्या है आलसी है निकम्मा है काम चोर है लेकिंग एनर्जी है तुझ में लेजीनेस है तो लिदार्जिक और यह क्या हो जाएगा लेटा रहता है जी टेक है लेटा रहता है जी बो responsible होना किसी भी चीज के लिए legally responsible तो देखो liability responsibility यह सब word same responsibility उत्तर दायत हूँ liability मतलब liable हो आप उस चीज के लिए लायेबल हो यह是啊 up responsible हो दायत तो आपके उपर है तो liability responsibility यह सब same word hr next देखें अगला जो वड है वह है Laubsided की authentic Lopsided का मतलब होता है कोई भी चीज तिर्चा होना With one side lower than other यानि कि एक side जो है lower हो दूसरे की तुलनाना उसका हम बलते है Lopsided देखो side तो आपको याद रहेगा Side यहाँ पर लिखा हुआ है Lop, Lop का मतलब होता है hang लटका हुआ Lop का मतलब क्या होता है लटका हुआ hang होना तो कोई भी चीज अगर एक side से लटकी हुई है एक side से क्या है तिर्ची है लटकी हुई है तो उसको क्या बोलेंगे हम Lopsided बोलेंगे तो with one side lower than other तो इस तरह से आपको याद रहेगा Next देखेंगे अगला जो वड़ है वो है लक्वेसस मैंने पहले ही बताया आपको लोकवा का मतलब होता है बातचीत करना conversation करना तो जो लक्वेसस लिखा हुआ है उसका मतलब है बातुनी talkative और गैरलस दोनों बढ़ा सकते talkative तो आप याद कर लो कि कि भाई talkative का मतलब बातचीत करना होता है गैरलस को याद कर लो girl us तो girl जो है हम लड़कों से ज्यादा बातुनी होती है आप ऐसे याद करेंगे कि girl जो है हम us मिंस हम लड़कों से ज्यादा क्या होती है बातुनी होती है तो गैरलस बस याद करना है आपको गैरलस का मतलब क्या हो जाएगा आगे देखेंगे अगला जो वड़े हुए है लूनसी देखिए लूनसी का मतलब होता है पागलपन इंसेंटी अभी हमने इंसेंट पढ़ा था इंसेंट का मतलब मैंने बताया था एक कॉमन वड़े इंसेंट का मतलब क्या हम बोल देते हैं कि तू तो बिल्कुल पागल इंस ठीक है तो अगर आपका दोस्त आपसे पूछ रहा है कि मैँ लूना ले लू क्या बाईगु li तो लूणसि का मतलब क्या हो जाएगा पागल पने चलिए तो आगे देखेंगे अगला बाटे वुह है SMS प्रचार उता था इसमें को याद मेस्कूलीन के याद नहीं है तो यहाद रखेंगा मैस्कूलीन जंडर-фeminine तो इस तरह से आपको को याद हो जाएगा यह नेक्स्ट है magnitude magnitude का मतलब होता है किसी चीज की जो है तीवरता को बढ़ा देना the large size और importance of something magnitude कर देना magnitude magnitude किससे बना है magnet से बना है और magnet किसी चीज की क्या करता है तीवरता को बढ़ा देता है magnitude याद रखेंगे आप वैसे भी हम फिजिक में पढ़ना है magnitude बगरा अगला है majestic majestic का मतलब होता है powerful और फिर dignified and impressive यानि कि क्या बोलेंगे मजेस्टिक बोलता है ने your majesty राजा महराजा का हम बोलता है ने your majesty तो यह यहाँ पर majestic यानि कि महराजा से रिलेटेड राजा से रिलेटेड याज रखें मजा महराजा majestic चुलें आगे देखेंगे melody melody का मतलब होता है बीमारी illness and illness m-a-l-a-d-y अच्छा आपने melody tablet का भी यूज की होगी माला डी ठीक है यह जो melody tablet है यह जो है बीमारियों में यूज की जाती है माला डी tablet ठीक है तो याद रखेंगे melody का मतलब माला डी tablet जो की क्या है बीमारी से संबंदी tablet है आप एक बार सर्च मारियों माला डी tablet तो आपको और भी ज्यादा दिनों तक जो है मतलब lifetime याद हो जाएगा यह जो melody word है तो mala d जरूर सर्च मारियों आप चली आगे देखेंगे अगला जो वर्ट है हमारा वह है मैल लग गया मैल क्या है नेगटिव वर्ट मैल जो क्या है नेगटिव वर्ट है तो मैल कॉंटेंट का मतलब क्या हो जाएगा तो मतलब content का पॉजिट क्या है मैल कॉंटेंट लिखा हुआ है यह दिखान में रखेंगे आप चली आगे देखेंगे अगला जो वर्ट हमारा वह है और हमने याद किया है तो बैलफोल हो जाता है वो हम्फन हो जाता है और डेडली हो जाता है मलिंगा ठीक है दो याद किया था बीही मोथ ठीक है और बीही मोथ याद किजिए अगर आपको याद होगा तो बीही मोथ हमने याद किया था इसमें मैंने याद करवाया था मैमोथ से और या फिर बहुमत से क्यों भारी बहुमत से जीता हुज बहुमत से जीता यहां पर भी मैमोथ है तो मै अगला जो वड़े हो है मैनियक का मतलब होता है a person who behaves in the uncontrolled manner यहनी कोई ऐसा व्यक्ति जो uncontrolled हो जाए behavior उसका बिल्कुल जो है uncontrolled हो जाए उसको हम क्या कहते है उसको हम कहते है मैनियक ठीक है तो यह से लग रहा इनसान कैसा behave करने लगता है तो uncontrolled behave करने लगता है तो इस तरह से भी आपको याद हो जाए का मानिक चंद से मैनियक चलिए आगे देखेंगे अगला जो वर्ट है हमारा वह है मैनिफेस्टिशन यह तो मैनिफेस्टो से याद होगा मैनिफेस्टो लोगों को जो है पढ़ाया जाता है clear to become noticeable ठीक है मैनिफेस्टो तो देखो मैंने ऐसा भी अगर मैनिफेस्टो आपको याद नहीं रहे तो आप मनी फस्ट याद रखना है ठीक है तो कोई व्यक्ति clear बोल देता है साब साब बोल देते है तो वही है मैनिफेस्टिशन या फिर मैनिफेस्टो चुरी अगला है marine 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 यानि कि related to sea समूझ से related मुंबई का marine drive याद रखेंगे तो आपको याद हो जाएगा marine drive का मतलब क्या हो जाएगा related to sea अगला है मैस्केयर, देखें मैस्केयर का मत्तब होता है, an act of killing many people, यानि कि बहुत अधिक संख्या में जो है, नर सनहार करना, लोगों को मारना, उसको हम बोलते हैं क्या, मैस्केयर, तो मैस्केयर याद हो जाएगा, आपको जालिया वाला बाग मैस्केयर आपको याद हो गा 13 सारी, 1999, चली देखें, क्या लिका हूँ है, 13 अप्रियल, 1919 को क्या हुआ था, कि जालिया वाला बाग मैस्केयर हुआ था, तो इस से लिटर आपको यह वर्ड याद हो जाएगा, मैस्केयर, याद हो जाएगा बिलकुल इसमें बहुत ज़्याद यह नहीं लेना है, आपको, टेंसल नेने वाली बात नहीं है, मैस्केयर का मतलब क्या होता है, तो बहुत ज़्यादा अमांट में जो है, लोगों को मार देना, तो 13 अप्रियल, 1919, याद रखेंगे आप, जब जालिया वाला बाग हत्याकांड हुआ था, मैस्केयर हुआ था, हम हिंदी में पढ़ते हैं जालिया वाला बाग हत्याकांड, और इंग्लिज में पढ़ना होता है, तो हम पढ़ते हैं जालिया वाला बाग मैस्केयर, ठीक है, याद रखेंगे आप, अगला है मेज, मेज, मेज का मतलब क्या होता है, जाल, ठीक है, a complicated set of path और passage, यानि कि बहुत ज़्यादा क्या होना, complicated रास्ता होना, तो देखो मेज, आपको मक्कई मक्कई को मेज बोलते हैं, आपको पता होगा जो मक्का होता है, उसको क्या बोलते हैं मेज बोलते हैं, और जो मक्कई होती है, इस तरह की मानलोई की मक्कई है, उसमें रास्ते देखें आपने अजीव से होते हैं ऐसे ना मtakा जब खाते होगे तो देखते हो गया अजीव होते हैं मक्कई में तो एक न्याग है को मतलब क्या हो जया कि पाल चलिए अगला वर्षा है वह है melancholy, melancholy का मतलब होता है sad, उदास हो दरा, इसको जो दो पार्ट में divide करेंगे, तो ऐसा लगए, यह मेला ना चली है, ठीके, मेला ना चली, अब ऐसा समझे, कोई बच्चा है, बार बार बोला है, कि मुझे मेला जाना है, मुझे मेला जाना है मामी पापा को, और बापा बोला है, नहीं, मेला नहीं चलना है बई, तो बच्चा क्या हो जाएगा, sad हो जाएगा, बच्चों में तो यह जिग्यासा होती है, मेला वगरा देखने की, जाने की, तो वही है, यहाँ पर melancholy का मतलब क्या sad हो जाएगा, अगरा जो वटे हुए है, word number 463 में देखेंगे, मेंस लिखा हुआ है, मेनस, टिक है, म, अ, औ, अ, स, इ, मेनस, तो मेनस को याद करने का तरीका देखो, सबसे फ़रे मिनिंग समझो, dangerous और troublesome person या पर situation, यानि कि खतरनाक person या इस्थेति, या पर situation, उसको हम क्या कहते है, उसको हम कहते है, मेनस, तो मेनस को आप मेंस से भी यह ऐसे asking लेंगे या फिर ऐसे आतं कर लो यह का मतलब क्यों हो यह जो एस लिका हुआ हुआ है ऐस का मतलब होता है एक का मतलब क्या जो मुझना होता है न जब आप कारण खेलते हैं तो यह जो होता है उसको हम Ace बोलते हैं उसको हम मुन्ना बोलते हैं हिंदी में टेका भी बोल देते हैं कहीं कहीं पर तो यह वाला कार्ड विक्ति कब निकालता है में में का मतलब आदमी आदमी जब यह वाला कार्ड कब निकालता है जब बहुत ज्यादा क्या हो जाए dangerous situation हो जाए तब निकालता है यह वाला card क्योंकि यह सबसे बड़ा card होता है तो ऐसे भी याद करेंगे या तो man's से याद कर ले या फिर man is से याद कर ले अगला जो है वह है milestone आसान सा वड़ा milestone का मतलब होता है meal का पत्थर यानि कि an important event in the history of someone or something यानि कि आपकी life में बहुत ज्यादा important event को हम क्या कहेंगे milestone कहेंगे कि आपने यह milestone पार कर लिया आपने वह milestone पार कर लिया इस तरह से आपको याद हो जाएगा अगला है minscule देखो क्या है minscule का मतलब होता है काफी छोटा very small तो यहाँ पर देखो minus कर लो minscule minus कर लो आप अगर किसी चीज़ को भी minus कर लेते तो वो कैसा बन जाता है छोटा बन जाता है minscule हो जाता है तो minscule means क्या हो जाएगा very small अगला जो word है हमारा हो है मर्थ देखी क्या लिखा हो है m-i-r-t-h मर्थ मर्थ का मतलब होता है laughter happiness खुसी तो मर्थ को हम ऐसे याद करेंगे mother birth m for mother और b-i-r-t-h तो mother जब अपने बच्चे को birth यानि कि जन देती है तो मा बहुत ज़्यादा खोस हो जाती है अपने बच्चे को जन देने के बाद है ना तो mother birth मर्थ मतलब बहुत ज़्यादा happiness होना laughter होना अगला देखेंगे अगला जो word हो हो है हमारा miscreant देखें miscreant का मतलब होता है one who behaves badly doesn't obey rules यानि कि एक ऐसा व्यक्ति जो क्या हो कि बहुत badly तरीके से behave कर रहा है या फिर वो rules को follow नहीं करता rules को नहीं मानता तो उसको हम बदमास भी कहते हैं और उसको कहते है miscreant तो इसको ऐसे याद कर जो कि miscreate क्या करना है याद miscreate कि God में ज को जो बदमास व्यक्ति है तो miscreate हो जाएगा या फिर ऐसे याद करो कि कोई व्यक्ति है अगर miscreate कर रहे है तो किसी चीज को गलत बना रहे है तो वो क्या कर रहा है गलत काम कर रहा है तो गलत काम कौन करेगा गलत आदमी करेगा तो one who behaves badly या फिर doesn't obey rules तो इस से भी याद ह हो जाएगा आपको miscreate है अगला वट है वो mitigate है mitigate याद करना बहुत आसान है mitigate काम दबता है to make become less severe यानि किसी भी चीज़ों क्या कर देना कम कर देना तो इस पर हम क्या कहते हैं mitigate कहते हैं तो मिटी के गेट ठीक है मिटी के घर और गेट याद रखेंगे इस तरह से कि मिटी के घर और गेट जो है क्या हो गए हैं आजकल बहुत कम देखने को मिलते हैं गाओं में भी क्या हो गए हैं अब कम हो गए हैं सब के पक्के के मकान हो गए हैं लोहे के गेट लगा रहे हैं लोग कोई भी मिटी का घर और गेट नहीं बना रहे हैं ऐसे भी आद हो जाएगा आप यह भी आसान सा वाट है monster है बोलते हैं कि मतलब किसी की बहुत अच्छी बॉड़ी होती है कोई वेक्टी या फिर लंबा चौड़ा होता है तो मुसको क्या बोलते हैं बिल्कुल monster देखता है monster का मतलब क्या like a monster cruel and or very big बहुत बड़ा देखने वाला जैसे याद हो जाएगा आपको नेक्स देखेंगे अगला जो बट है वह है morbidity देखें मॉर्बिडिटी का मतलब होता है unpleasant and strange यानि कि क्या होना बहुत ज्यादा दुखदाई होना unpleasant होना विक्रित होना अस्वस्त होना यह होता है morbid ठीक है अब जो मॉर्ब है न मॉर्ब का मतलब ही होता है सीख्ड थीख है S I S I K sickness आप बोल सकता है S I S I K N I S sickness का मतब वीमार होता है morbidity होता है तो मुर्व का मतब याद कर लो कि मुर्व का मतब क्या sickness unpleasant और strange चली आगे देखेंगे Morown Morown का मतब मुर्व होता है असान सा यह word है Morown है ना तो Morown का मतब क्या बयोपूफ बहुत आसान से बड़ है जैसे माउंटिंग माउंटिंग मतलब क्या होता है उपर चड़ता हुआ या फिर बढ़ता हुआ इंक्रीज होता हुआ जैसे यहां पर देखो लिखा हुआ है ग्रेजुली इंक्रीजिंग माउंटिंग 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 किया ऊफर चड़ता जाता है उपर चड़ता हुआ उंक्रीज होता क्या होता हुआ या पर नहीं भी यादु तो उसका का जो business है वो mountain होता जा रहा है मतलब खड़ा होते जा रहा है बढ़ता जा रहा है इंक्रीज होता जा रहा है चलिए आगे देखेंगे MOW का मतलब होता है कुचल देना ठीक है क्या करना कुचल देना kill by knocking down with the vehicle यानि कि गाड़ी के नीचे क्या कर देना कुचल देना देखें तो मोग को मैं से याद रखेंगे समझे क्या होता है की एक मा जो है जैसे कुटिया जो होती है वो क्या करती है अपने बच्चों को road by knocking down with the vehicles, याद हो जाएगा आपको इस तरह से, उसके बदिगी क्या है, M-U-L-L, टीक है मल, मल का मतब क्या होता है, to think carefully about something, यानि किसी भी चीज के बारे में क्या करना, बहुत जाला साउधानी पूरबग सोचना, उसको हम क्या कहते हैं, मल कहते हैं, याद करना आसान है, कैसे हम याद करेंगे, आप इस तो पढ़ेंगे मॉल, थोड़े दिल की मॉल पढ़ लेंगे, और मॉल में कपड़े कैसे मिलते हैं, महेंगे मिलते हैं, आप समझो कहीं, मॉल में आप गोस कहा है, वहाँ पे जो अरीबॉक के सूज मिल रहे हैं, जॉर्ड चलिए आगे देखेंगे अगला जो है वह है muster MUSTR मस्तर का मतलब होता है gather together या पर sum of a feeling यानि कि क्या करना किसी चीज़ को एकत्र करना तो उसको हम कैसे याद रखेंगे देखें यह mustard आपने मस्टर्ड ठीक है मस्टर्ड का मतलता है सर्सो तो जब गाउं में किसान मस्टर्ड काटते हैं या पिर मस्टर्ड की जब हर्वेस्टिंग करते हैं तो उसको एक जिखा पर जमा करते हैं मस्टर्ड को सर्सो को गेदर करते हैं तो मस्टर्ड का मतलब क्या हो जाएगा एक जगा हो जाएगा वर्ड चले आगे देखेंगे अगला जो वर्ड है वो है mutilate देखें mutilate का मतब नास कर देना डिस्ट्रॉय कर देना damage कर देना तो डैमेज कर देना तो mutilate को मूर्ति से आद रखेंगे मूर्ति लेट तो क्या किया लोगों ने जो आकरमनकारी आएं उन्होंने क्या की हमारी मूर्तियां जो है तोड़ी हमारी मूर्तियां क्या की तोड़ी उनको डैमेज किया तो mutilate का मतलब क्या हो जाएगा नास कर देना डैमेज कर देना चलिए आगे देखेंगे अगला जो है वह है mythology mythology का मतलब होता है क्या प्राचीन कथा इसको तो याद करवाने की जरूद है नहीं myth is general in general ठीक है mythology चलिए देखें अगला जो वर्ड है वह है myth myth का मतलब होता है ancient story यहां पर लिखा हुआ है Faith इस दिखते हैं मारा हमारा जो next वर्ट हूझ है नाधी देखें नाधीर का मतलब होता है अधर नोफिक होता है टहुऊत है एक तो होता है हमारा the worst moment यानि सबसे बुरा समय और दूसरा होता है the lowest point यानि कि सबसे नीचे वाला point तो देखो इसको दोनों मिनिंग हम याद करेंगे हैं एक तो याद रखो नादीर साह से जिसने भारत protect किया था और पूरे भारत को आटा था यानि डेली पर a attack किया था नादीर साह ने और पूरी दिल्ली को है लूट लिया था और पूरा दिल्ली नाधीर साह ने तो वह दिन क्या था वह कंट सबसे बुरा था भारत वारशी के लिए हरेक जो भारत में रहते हैं सब के रीए सबसे worst moment है जब नादीर सांट भारत पे अटैक किया था पहला मेनिंग हमें याद हो गया दूसरा अगर नादीर को नागीर पड़ें नदी मेना गिर नदी मेना गिर था तो सबसे नीचला point हो गया lowest point हो गया अगर या फिर खाई में ना गिर टिक अगर कहीं पे आप पहाड की चोटी पे खड़े हो और वहां से आप गिर गए तो समझो क्या हो जाएगा आप सीधे लेकिन अगर आपको नहीं याद है तो आप नेव को नाप थोड़ा पढ़ लेंगे ठीक है गर्दन की नाप गर्दन की नाप है न तो क्या है कि आप जब भी कुछ जैसे आप समझो कि सर्ट वर्ट सिलवाते होंगे हाला कि साट में तो गर्दन की नाप की कोई जरूरत नहीं होती है लेकिन समझो किसी को अगर फासी होनी है तो अगर फासी होनी होता है उसका गर्दन का नाप लिया जाता है फासी का फंदा बनाने के लिए बस आप याद करने के लिए असे रखो की गरदन की नाप ली जाती है फांसी का फंद़ा बनाने के यह तो नेब का मतलब खाएगा धबेक फिरल आंप डघंड्ड आफ नेक तेके अगलावड़्ड है अगला वह है वह है नेमसिप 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 का मतलब होता है is difficult to defeat. यानि कि पतिदवनदी जिसे हराना क्या हो, मुस्किल हो. या पर देखो नेम से इसका मतलब सजा देना भी होता है किसी को. ठीक है? किसी को punishment करना, सजा देना वो भी होता है. देखें, आप लिखाव हो है Name Six तो तेखो ऐसे याद करने का तरीका है कि आप Name Six एक Maha भारत का एक बात रहे Call new calling मी वह जब हन्मान जी कहा लंका जाते हैं तो गुल नेमी जो है उनके मार्ग में बाधा बनता रेकाल ने आक्ष्यास होता है तो हनुमान Ji क्या करते हैं उसका पुरा म्रोड देते हैं तोтом का can you've कर दो नियुक्त काम के लिए उसको पनिसमेंट करते हैं तो नियम मत तरक ह supports क्या हो जाएगा सजा देना किसी को पनिस्मेंट देने तिएक हमानि और फाइड दोनों नियो डेखें यह अगला अगलों नियो और बिगनर नयाय वर्ड में जो गाओ है ना रूट वर्ड्र दोनों का मतलस सब में ल Anth Zone यहां पर देखो new logic तो किसी भी चीज का logic तो नया नया ही ठीक है तो यह नया नया है अभी fight में क्या है नया नया है जैसे कोई WWE में उतरा है खेलने के लिए यह कहीं पर भी जो है लड़ाई में उतरा है तो हम क्या बोलेंगा अभी new new है fight में अभी पुराना नहीं हुआ है अभी mature नहीं हुआ है experience नहीं हुआ है मतलब new है तो new है ठीक है क्या होना साटगार्ट होना connection होना तो देखो nexus car से याद रखेंगे इसको nexacar nexacar चले देखें nexus जो है nexus को nexa अगर पढ़ ले थोड़े दिल के nexa car आपने देखा होगा nexa की जो car होती है car company है तो उसका connection बहुत सारी companies के साथ है nexa जो car है nexa car की जो है क्या है बहुत सारी company के साथ connection है साटगार्ट है तब ही तो उतनी बड़ी company चला पा रहा है nexa तो ऐसे याद कर लेंगे ठीक है या पर ऐसे याद करेंगे नेक्स अको पढ़ेंगा next us देखें नेक्स लिखा हुआ next अस तो एक्जाम में क्या होता है जब भी हम एक्जाम देते थे टू में त्री में पॉर में तो हमारे बगल में जो होता थे नेक्स नेक्स का मतलब आगे तो उसे हम क्या करते थे सांडगाट करते रहें कि एक जो भी क्या हो आपके पास तुम्हारे पास जो भी जो है तुम्हें जो लिखा है या फिर जिसका एंसर तुमने दे लिया है question का वो मुझे भी बता देना तो next us हम क्या करते तो उसको अप सांसा वड़ है नाइट मेर का मतलब होता है बुरा सपना नाइट मेर दूस्व अपने भी बोलते हैं इसको फ्राइटनिंग ड्रीम या फिर अन्प्लिजन्ट एक्सपिरियंस ठीक है तो नाइट मेर जो है बहुत सांसा वड़ है इसके लिए कोई निम्मोनिक बनाने की जरू तो नाइट में एक्टिव रहे या फिर रात में होने वाला रात में घटित होने वाला उसको हम बोलेंगे नॉक्टर्नल निसाचर भी बोलेंगे जैसे उल्लू अगरा क्या है यह सिर्फ नॉक्टर्नल है तो हम इसको ऐसे याद करेंगे इसको तीन पार्ट में डिवाइट करेंगे आप no see ठीक है सी का मतलब देखना turn और all ठीक है no see turn all तो हम रात में कोई भी देखना याद रखेंगे हम रात में कोई सा भी turn देखने पाते हैं आपने देखा होगा night में जब आप driving करते होगे car drive करेंगे ऊपने या फिर तो नाइट में जो तर्न आती है वह में दिखाई नहीं देती है तो नॉक्टर्नल का मतलब क्या हो जाएगा रात में जागने वाला निशाचर एक्टिविन नाइट आपको याद हो जाए बस आपको यह याद हो जाएगा चली आगे देखिए अगला जो वाड़ हुआ है नॉमेट्स रखा है जो इदर भटकते रहते हैं जैसे नॉमेडिक सुभम है या फिर और भी बहुत सारे से चैनल है तो नॉमेट का मतलब क्या हो जाएगा भूमना इधर से उदर ठीक है चली आगे देखिए अंगला जो वाड़ हुआ है हमारा नॉनसलेंट का मतलब होता ह है कियालेस और लेकिंग इंटरेस जो क्या हो बहुत ज्याद दो मिनिंग निंकलेंगे कि तो एक तो केरलेस निकलेगा दूसरा निकलेगा लेकिंग इंट्रेस्ट किमनेंकर थे लेकिंग इंट्रेस्ट का मतलब होता है जितने और उची होना तो यह आपको याद रखना पड़ेगा दूसरा मिनिंग इसका है अगला वर्ट जो है हमारा वह है अगलीवियन का मतलब होता है कि यानी कि सबकुछ भूल सा जाना उसका हम बोलते हैं आप लिवाण से यहाँ पर जो लिखा हो है लिवाण औल से आपने अपने मसाज किया सरपे और आपको इतना सब कुछ भूल गए हम थोड़ी देर के लिए तो अवलीवियन लिवॉन ओइल से आपने मसाज किया सर पर और आप सारी चीज जो है भूल गए थोड़ी देर के लिए तो यह हो जाएगा ता स्टेट ऑफ बिंग अन्वेयर और और फॉर्गेटन याद रखिएगा इस बात को झालिये अगला वर्ट है वह हमारा है वर्ड नमबर 492 देखेंग ऑपनौकसस अबनौकसस का मतलब होता है अन्प्लीजेट घरिना यहाँ पे हेड भी हो सकता है अंप्लीजेट भी हो सकता है तो आपनौकसस को याद रखेंगे ऑबनाक्स ते टिक है अब नाक्स अब जो सि है कि of conservatives जो कि क्या हमें लगता है अन प्लिजंट लगता है अगला जो जो का मतलब होता है असलील तो देखिए अब मुवी में सीन कैसे दिखाया जाने लगे हैं असलील दिखाया जाने लगे हैं यह जो सीन दिखाया जाने लगे हैं वो इन डिसेंट होता है अना डिसेंट नहीं होता है इन डिसेंट होता है याद रखेंगे अब सीन यानि कि अब सीन मूवी में अब जो है असलील सीन दिखाए जाने लगे हैं तो इस तरह से याद हो जाएगा आपको नेक्ट वर्ड जो है हमारा वो है अपसेसिव देखें अपसेसिव का मतलब होता है तीवर इच्छा रखना related to thinking about something constantly तो इसकी कोई निमोनिक नहीं बनी है जिसको आप note कर लिजएगा कॉपी पे अलाकि last में जो है सब की जो है जितने भी वर्ड यहाँ पर छूटे है उन सब की sentence मना करके याद करने की कोसिस करेंगे last में चुली आगे देखेंगे अगला जो वर्ड हो आ रहा हमारा वो है obsolete obsolete का मतलब होता है अब परचलेत होना जो कि अब यूज में ना हो not in use anymore यानि कि अब परचलन में ना हो उसको हम बोलेंगे obsolete तो हम ऐसे बोल सकते है कि अब so late so का मतलब बहुत अब बहुत देर अब बहुत देर concrete वाले घर में रहते हैं तो इस तरह से आप relate कर सकते हो तो obsolete का मतलब क्या हो जाएगा not in use यानि कि अब अब पर चलित होना पुराना होना चलिए अगला वर्ड देखेंगे अगला जो next जो वर्ड है 496 वो है obstinate obstinate का मतलब होता है हटी होना, जिद्दी होना अब obstinate का मतलब क्या हो जाएगा जिद्दी, हटी अस्टरबर्न यहाँ पर देखें लिखा हो भी भी होगा अस्टरबर्न, अस्टरबर्न का मतलब जिद्दी अमने पहले भी याद किया है तू तो बौन से ही जिद्दी है जन्लिके हम्त Altern में धाई जिद्दी है तो यादन को याद करने का तरीका है स्टीनिक और हब का मतलता है यह वर्ट जो आपको याद हो जायेगा diab का मतलब होता है जैसे खाना बनाते हैं चूछछा कि उसी को हो होता है हम जब खाना बनाते हैं तो निकलना बहुत मुश्किल हो जाता है तो यह हो जाएगा हमारा कि और बस्ती नेट यानि कि हो और पर क्या हो जाना एसे याद कर सकते हैं तो नेता ने क्या दिया है कि बस्ती खाली करवाने के लिए गुंडे भेजे हैं समझ यह कोई मूवी का सीन चल रहा है और निता जी ने बस्ती में भेज़े हैं कुछ गुंडे बस्ती खाली करवाने के लेकिन बस्ती वाले इतने जिद्धी हैं वह बोल रहे हैं कि भाई हमें यहां पे 20 सालों से रह रहे हैं हमें इस बस्ती को नहीं खाली करेंगे तो इसके दो के एक टो 490 से संधी समय और यहांपर 498 में और यहांं पे और यहांथ रखेंगे यहятं यहां पर यहां पर आप्न्anınよし महीं आपक लूड को सी क्लावड का मतलब क्या होता है बादल मिस्त बादल हमतर थता है बादल कभी कभी क्या करता है बादल जब मन रहता है तो बादल जो है क्या करते हैं पूरे सन को धग देते हैं हाइड कर लेते हैं क्लोज कर लेते हैं ब्लॉक कर देते हैं उसके धूप को निकलने से तो cloud क्या करते हैं बादल को सारी, sun को क्या करते हैं ढग देते हैं तो occlude का मतलब आपको याद हो जाएगा, अब है आप ए आपक ऐक ऐक कर आपक का मतलब होता है तो secret बहुत सारे इसके मिन हिनकलते है, secret है, mysterious है, relating to magical power है, जादू टोना से संबनेत होता है इसको याद कने का तरीका ऐसा है कि occult difficult तो occult चीज़े क्या होती है difficult to understand होती है यानि कि यह सब जादू तोने वाली चीज़े हैं हम समझने से परे होते हैं तो occult difficult to understand occult difficult occult difficult तीन-चार बाइप ऐसे repeat करेंगे तो यह आपको याद हो जाएगा occult का मतलब क्या difficult to understand next word देखेंगे 499 auger auger का मतलब होता है a frightening character of children's story who eats children यानि कि एक story में सुनाया जाता था कि एक राक्षत रहता है ठीक है और राक्षत क्या करता है बच्चों को खा जाता है और ऐसा जो है हर किसी के मम्मी बाबा ने सुनाया ओगर गाओं में कि अगर तु नहीं सुया तो राक्षत आएगा और तुझे खा जाएगा अगर तु अगर तु अगर तु नहीं सुया तो राक्षत आएगा और तुझे खा जाएगा तो फिर बच्चे क्या करता है इंटर से सो जाते है तो इस तरह से आपको याद होगा ओगर आगर देखेंगा अगला जो वर्ड है वह हमारा ओंवूट्स में का मतलब होता है लोग पाल ओफिसेर ऑफिसार वुर य्यूक्न ठिड मिद्ड यानि लोग उसके पास कम्प्लेंघ करते हैं वह सारे कम्प्लेंच को सुलहाथा है उसको हम ombudsman कहते हैं चैसे याद करेंगे है oh man oh man oh man oh man I need an ombudsman for this problem हमें इस problem को solve करने के लिए क्या रखना पड़ेगा एक ombudsman रखना पड़ेगा तो तो ombudsman का मतलब हो जाएगा लोगपाल officer who deals with complaint चली आगे देखेंगे अगला जो वड़े हो है हमारा ominous ominous का मतलब होता है suggesting that something unpleasant likely to happen यानि कि कुछ बुरा होने का क्या होना आभास होना उसके हम बोलते हैं क्या ominous तो देखो यह जो omen लिखा हुआ है omen का मतलब होता है sign of bad thing तो ominous का मतलब कुछ बुरा होने का क्या होना अभास हो जाना ऐसे याद कर लेंगे चली आगे देखेंगे अगला जो है हमारा opportunist, opportunist का मतलब होता है अवसरवादी आसान सा word है अवसरवादी है ना opportunist हमारे पास क्या आई है एक opportunity आई है हम बोलते हैं ना हमारे पास एक opportunity आई है उस opportunity का क्या उठालो तो फाइडा उठालो, तो one who grabs every opportunity, यानि कि जो हर opportunity का लाब उठाता है, उसको हम भोलते हैं, optimist, अगला है optimistic, optimistic opposite है pessimistic का, optimistic का मतलब होता है, आसावादी, one who is hopeful, ठीक है, पहले भी याद कि है, optimist, optimist का मतलब सब्सदीज एसे, कि वो अपने पती को miss करती है, समझेगा, वो अपने पती को मिस करती है और आसा करती है कि उसका पती जो है वापस आएगा जंग से लौट करके तो यह optimistic का मतलब आसा वादी है इसका opposite होता है pessimistic वो भी याद रखेंगे ठीक है pessimistic का मतलब निरासा वादी मतलब होता है skilled speaker यानि की वक्ता को क्या कहता है और करने वाला और होता है चली ओर्डन का मतलब होता है और अफिसेली तो देखो अउडर यहीं पर वर्ड लग रहा है और अवर इन अब मालो किसी ने आपको इन करने का ओर्डर किया और इन तो म बोलता है न मैं एक का मिन उसमें क्या ओर्डर दिया तो और अगे देखेंगे 506 वर्ड जो है यहां देखेंगे 506 बड लिखा हु शोवी ठीक है सो करना तो देखो अस्टंट हमस्टंट क्यों करते हैं और स्टंट हमस्टंट क्यों करते हैं दिखाने के लिए करते हैं या फिलोग अस्टंट क्यों करते हैं दिखाने के लिए करते हैं हम बोलता है न कि वो पब्लिक स्टंट कर रहा है क्या कर रहा है पब्लिक इहां पर अगर मैं जो वर्ड लिखा हूँ है यहां पर यहां पर दाए अगर यहां पर आप यहां से हटा दो क्या लगा यहां किया कर दिया गया हाटा दिया गया उसके पोस्त से आउट कर दिया गया, निकाल दिया गया, तो आउट का मतलब क्या हो जाएगा, किसी को निकाल देना, छोली, आउट रेज, आउट रेज का मतलब होता है, किसी की इंसल्ट करना, बेजिती करना, ठीक है, तो उसी को आउट रेज कहते हैं, यहाँ पर देखे क्या है, रेज का म मतलब गुस्सा और किसी को भी गुस्सा आता है तो वो अपने इंप्लॉई को बहर निकाल देता है बेज्जत करना तो आउटरेज का मतलब क्या हो जाएगा बेज्टी करना ऑफेंस करना इंसल्ट करना अच्छा और किसी को कम आख लेना और कि कम समझ लेना चलिए आगे देखेंगे अगला जो वड हमारा 510 वड देखेंगे हमारा है पैलेट पैलेट का मतलब होता है स्वात परक्षने की सकती और या पिर टॉप पार्ट ऑफ इंसाइड ऑफ यूर माउथ आपरिशेशन फोर फोड और लेन या भोजन की या फिर कुछ चान अपीने की वस्तों की तारीफ करने वाला उसको कहते है पैलेट करसे तालू भी तो यह याद रहेगा आपको palette अच दूसरा जो वर्ड हाँ पैलेशल यह जो लिखाऊ हूँ है 511 पैलेसल पैलेसलका मतलब होता है महल नूमा a huge and splendid house तो देखो इसका pronunciation नहीं लग रहा है पैलेसल तो पैलेसल और पैलेसल और पैलेसल और पैलेसल तो पैलेसल का मतलब क्या तो महल नुमा महल के जैसा आगे देखेंगे अगला जो वर्ट है वह है पल्ट्री पी-a-l-t-e-r-y पॉल्ट्री ठीक है पॉल्ट्री का मतलब होता है कि अब वर्दले यानि कि मुल्ले हिंग तो इसकी कोई निमोनिक नहीं बनी है ठीक है और यहाँ पे जो वर्ट है प पैंसिया का मतलब होता है और रेमेडी फोर ओल्टी इसको हम रामबान भी बोलते हैं तो देखो इसको याद करना आसान है आप पान एसिया याद रखें कि एसिया का जो पान है वो सर्व रोगों का इलाज है आपको कुछ भी हुआ है पान खालो सब कुछ बढ़िया हो जा अगला जो 515 वर जो दिया हुआ है वह है पनेश पनेश का मतलब होता है निपूंता कॉम्फिदेंस टीक है किसी बी चीज में क्या होना ना एलिगेंस होना या पिर अस्टाइल होना उसको हम पनेश कहते हैं और इसकी निमोनिक नहीं बनी है तो इसको भी आप अभी नोट क दिखिएंगे अगला है पेंडेमिक का मतलब होता है वाइड स्प्रेट यानि के पूरा फैल जाना वियापक रोपते तो पैंडेमिक अभी हुआ था ना कोरोना टाइम में पैंडेमिक तो ऐसे याद करने के पैंडेमिक को बाकि अगला जो वड़े हुआ है पैंडेमोनियम का मतलब है अतना हल्ला करना सोर सराबा करना तो अगर इसको आप दो पार्ट में डिवाइड करेंगे तो यह हो जाएगा पांडे और मुनी पैंडे होना अलागे पूजा पार्ट हल्ला नहीं होता है लेकिन आपको याद रखना है यहाप वहाँ से जो है अला मतलब नौइजी ऑर्डर आएगा ही वहाँ पे तो पूजा पार्ट का मतलब क्या हो जाएगा सोर सराबा होना ग्रेट कंफ्यूजन नौइजी डिज ओर याद कर गया तो हमक्या बोते हैं पैनिक मत पार्ट क। यह जाएगा अग्ला दूज जोतेलिज़ के पैरामांन टौ मतलब क्या होता है तो सप्रीम जैनित तो मतलब एक दम उच्छाई सरवोच याद भी कर रहें प्लिंटिवसटेर काषिज यह वह सबसे सरवस्धूिस्ट एप प पार्चड यह जो वर्ड है इसकी निमनिक नहीं बनी है पार्चड की पार्चड का मतलब उतार ड्राइड आउट ड्यू टू हेट ठीक है यानि कि क्या हो जाना सूखा पड़ जाना हलाकि मैंने इसको जो याद किया है तो थोड़ा आपको लगेगा लेकिन आप यहां पर दे पर दी हुआ था है ना मिथाइल आइसो साइनाइट का लिकीज हो गया था तो आप ऐसा समझेगे कहीं पर जो है क्या हुआ कि गैस किसी स्लेंडर में क्या ओगा च्छेद हो गया बहुत बड़ा स्लेंडर था जैसे वहां पर भॉपाल गैस प्रास्टी हुआ था ना लगने के बाद फिर क्या होगा पूरा उजाड हो जाएगा वो जगा पूरा सूख जाएगा है ना पीड़ पॉदे जल जाएंगे ड्राय हो जाएंगे वही हो जाएगा पर छेद होने से क्या हो गया पूरा सूख हो गया ड्राय हो गया ऐसे भी याद हो जाएगा या फिर आगे कि इसमें पानी डाल धाल तो इसमें अगर छेद हो जाए तो क्या हो जाए गा पूरा नाद जो समाज से निकाल देना उसको हम बोलते हैं पहरिया त्यां परी क्या लिखा हुआ परी स्टार्टिंग में वड़ा रहा है पी आराई परी तो परी का मतलब हमको याद रखना है कि काली परी आपने देखा होगा Serial सोन परी का अगर आप 90 के kit होंगे तो आपने अगर सोनपणी का dirij observe अजैक आपने सोनपरी देखा होगा तो सोनपरी में एक परी होती है, काली परी ठीक है और इस काली परी को जो क्या कर दिया जाता है तो आउटकास्ट कर दिया जाता है यानि कि उसको जो है आपरियों के समूह से जो है निकाल दिया जाता है चुकि वह बुरी परी होती है तो आउटकास्ट का मतलब क्या हो जाएगा निकाल देना और यहां पर पेरिया में एक बड़ना रहा पड़ी आतर तो ठाली परी उनिकाला गया था पूरे कोंफ्रेंस यहां पर दिखा हुआ है क्या होता है कि पार्लिय में भी और पॉल्ड आप अगला लहां है हुआ है कि यह बतल रहें संकीन नरौ और Какी अग् ضब्ड यानि कि बहुत ज़्याद संकीन नजर उसको हम बोलते हैं परोकियल को याद करेंगे हमें कि अपने मूवी देवदास पारो तो उसमें पारो की फैमिली के कैसा नजरिया होता है तो पारो का जो फैमिली होता है उसका नेरो आउटलुक नजरिया होता है तो नेरो आउटलुक संकीम नजलिया है आगे देखेंगे अगला वर्ड है हमारा वह है वर्ड नमर 524 में देखेंगे दिया और पैट्र नीज नाज है उन्हेंने जो है हमें अपने पिता पर क्या है हमें अपने पिता पर हमें अपने पिता पर हमें अपने पिता पर नाज है कि उन्हेंने में क्या क्या सपोर्ट किया ठीक है याद रखेंगे हमें यहां पर देखेंगे पैट्र नीज का मतलब क्या हो जाएगा हमें अप प्यादा प्यादा का मतलता है प्यादा मतलता प्यादा क्या मैं प्यादा क्या प्यादा मैं फेपल ऊड़का आप लेटिक एक क्लिक्गु रोते हैं में Griff बliśmy तरह से आपको यह याद रहेगा जैञे यह देखेंगे अगला वड़ हो यह है। आसान सा वड़ है यह वन हूँ ट्रेवल डोर टू डोर टू सेल सम्थिंग यानि कि जो दरवाजे दरवाजे ने घर-घर हो करके जो चीजे बेचता हो तो हम कहते हैं रेडी वाला और उसको इंगलिस में बोलते हैं पैडलर तो हम इसको याद रखेंगे पैडलर जो है पैड दोनों देखेंगे एक तो पैलिट और दूसरा पैल्ट तो यह पैल्ट से आपको वर्ड याथा रहोगा तो और क्या थ्रो करना तो अपने स्टों पैल्टिंग निउजपेपर में जरूर आपने पड़ा वाथ स्टों पैलिंग इनकस्मीर का मतलब होता है कि पत्थ्र आपने जरूर आप एक बार सर्च करना स्टोन पेल्टिंग ठीक है तो आपका जो है आएगा पूरा सेंटेंस लिख करके तो पेल्ट का मतलब क्या फेकना और पैलेट का मतलब क्या तो छोटा गोल तो दोनों वर्ट एक जो से लेटेट है याद रखेंगे चलिए अगे देखेंगे अगला जो वर्ड हमारा दिया है फाइब थर्टी वह है पर्फीडियस देखें पर्फीडियस न मतलब होता है क्या विश्वास घाती तीक है अनेबल टू बे ट्रस्टे यानि कि जिस पर वि फिदा तो पर्फीडियस यानि जो दूसरों पर फिदा हो जाए तुरंट वह क्या होता है पर्फीडियस होता है उन पर विश्वास नहीं ख्यादा सकता है जो दूसरों पर फिदा हो जाए उन पर ट्रस्ट मत करना तो पर्फीडियस का मतलब क्या हो जाएगा अनेबल टू persevere का मतलब होता है मेंद करना मुझकिलों के बाउजूद कि इसके बाउजूदभी अगर कोई continue महनद करता है तो उसको कहता है यहाँ इसका है continue in spite of difficulty याद रखेंगे यह दिया हुआ हमारा persvere persevere का मतलब क्या हो जाए गां का यहीं की नीओ नहीं बनी धाया निये 531 की उसकत बहुत यह दोर सब्सक्राइब पर्सोनिफाई का मतलब होता है present in human form तो पर्सन यहां पर ही लिखा हुआ पर्सन के फॉर्म में क्या करना रिपर्जेंट कर देना तो यहां पर ही लिखा हुआ पर्सोनिफाई इसके लिए तो अलग से हमें कुछ देखने ही जरुवत है नहीं पर्सोनिफाई को अगला जो वड़ है भॉर है पर्स्पार फिफेक पर्स्पाईईर का मतलब होता है को सब्सक्राईर यानि कि स्वेटिंग करना पसीना भाना महनत करना तो यह भी आप नौट कर ले जैगा पर्सपायर को उसके बाद है पा किसी को डिस्टर्ब करना तो पार्ट रिकली इंग अगला है हमारा वर्ड वो है 500 36 नमर में देखेंगे लिखाओ है पर वर्ड का मतलब होता है क्या कर देना विक्रित कर देना किसी चीज को भरस्ट कर देना इसको भी आप नोट कर लिजएगा कि यह जितने भी वर्ड है ना जिसकी निमोनिक नहीं बनी है और सबको हम सेंटेंस से याद करेंगे लास्ट में जो भी सारे कंप्लीट हो जाएगा हमारा चलिए आगे देखेंगे पैसिमिस्टिक आपको मैंने बताया था अप्टिमिस्ट अप्टिमिस्टिक का मतलब आसावाधी और इसका आपोजिट मैंने बताया था उपको पैसिमिस्टिक वह अपने पतीको मिस्स करती है आसिए और हैर कि Caribbeanिस्ट ciao जाता है यद रखेंगे पैसिमिस्टिक आप। allora opposite of pessimistic यानि कि optimistic का मतलब आसावादी और pessimistic का मतलब निरासावादी यानि कि one who is not hopeful by nature चलिए अगला बट है पाईस अंदे के पाईस का मतलब होता है पवित्र रिलीजियस धार्मिक याद रखेंगे पाईस पाईस को याद रखेंगे प्यास से तो जितनी भी धार्मिक नदियां हैं ठीक है रिलीजियस नदियां है रिलीजियस रिवर्स है वह हमारी प्यास बुझाती है जिसे घंगजा नदी है यमना नदी है तो सब के सब क्या है तो रिलीजियस रिवर्स है यानि कि क्या है मुखह old comments तो पिविटल जोइंट आपने पढ़ाऊगा। क्या हो जाएगा central and important चले आगे देखेंगे अगला जो है वह है plant, plant का मतलब होता है illegal complaint तो यह पर देखो complaint लग रहा है, c-o-m, p-l-a-i-n-t अगर इसके पहले मैं co लगा दू तो क्या हो जाएगा c-o-m लगा दीजे plant बन जाएगा complaint बन जाएगा com और यहाँ पर देखो लिखाओ और p-l-a-i-n-t तो यहाँ पर लगा मैं लिख दू, p-l-a-i-n-t तो क्या बन गया complaint बन गया और यहाँ पर भी क्या लिखा हुआ है, अना complaint लिखा हुआ है तो plant और complaint, plant और complaint दोनों सेम है, चले आगे देखेंगे अगला जो वर्ड है वो है हमारा है 541, 541 में जो वर्ड है वो है plight plight काम सब होता है, परिसानी, दुख, unpleasant condition आप बो सकते हैं इसको तो plight को ऐसे याद रखेंगे, p for पढ़ाई याद रखेंगे और फिर l for light यानिके light यह आप लिखा हुआ है, तो plight, p for पढ़ाई और light, ऐसा imagine कि जी आप बिल्कुल पढ़ाई के mood में थे, कि आज पढ़ाई करना है, ठीक है, चार-पांच यहंटे लगातार रिजम बैठोंगा पढ़ाई करने night में, और sudden जो यह क्या चली गई, light चली गई, और क्य आगे देखेंगे, अगला है polygaming, देखें, गेमी से वर्ड याद करेंजे, पहले यह तो poly जो लगाऊ है, poly का मतलब होता है mini, बहुत, और gaming, gamers, gaming जो बना है, root word gamers से बना है, gamers का मतलब होता है विवाह, marry, तो जो बहुत सारे विवाह करें, उसको हम कहते है polygaming, और एक होता है हो जाएगा एक, तो जो एक विवाह करें उसको हम कहेंगे क्या, mono gaming, जो दो विवाह करें, उसको हम क्या कहेंगे, by gaming और जो बहुत सारा विवाह करें, उसको हम क्या कहेंगे, poly0, तीनो याद रखेंगे, चली, आगे देखेगा, यहाँ पर दिखा हुआ है, पॉंप, का मतल मतलब होता है धूम-धाम से splendid and colorful ceremony ठीक है पॉंपस पॉंप याद रखेंगे इसका मतलब धूम-धाम से होता है तो इसकी जो कोई निमोनिक नहीं बनाई है मैंने आसान सा वड़ है पॉंप ठीक है पॉंप का मतलब धूम-धाम से splendid and colorful भी बोल सकते हो आप इसको ceremony जब भी कोई ceremony मनाई जाती है पार्टी वगरा तो वो पॉंप तरीके से मनाई जाती है ठीक है कैसी पॉंप तरीके से चलिए आगे देखेंगे अगला जो वड़ हो है पॉप्यूलस पॉप्यूलस का मतलब होता है आम जंता ordinary people याद करना बहुत आसान है पॉप्यूलस ऐसा पॉपॉलेशन से चलिए अगला जो है वह है पॉस्ट्यू मसली का मतलब होता है कि कोई भी ऐसा अवार्ड या पिर कोई भी ऐसी मतलब जैसे बुक पब्लिस हुआ तो उसके मरने के बाद जैसे समझे का है आपर किसी को अगर मरने के बाद क्या आवार्ड दिया गया तो उ और यहां पर हम याद रखेंगे क्या तो पॉस्ट्यू मसली रिखावा तो हम पढ़ेंगे पॉस्ट्यू मिर्त्यू पोस्ट मिर्त्यू यानि मिर्त्यू के बाद कोई भी चीज़ अगर हो रही है तो इसका हम बोलेंगे पॉस्ट्यू मसली याद हो जाएगा अब आपको ने अगला जो वर्ट है वो हमारा है वर्ड नंबर 547 और यह लिखा हुआ livelihood का मतलब होता दस जो इसको मिसाल बन गया तो वही अक्सन जो कि पहले लिया जा चुका है तो प्रेसेडेंट का मतलब जो होता है वो पूरवर्ती भी होता है यहने कि पूर्व गामी देखेंगे आगे देखेंगे प्री का मतलब पहले तो आपको पता ही होगा तो उसे बिलेट कर सकते हैं और यहां पर क्या है अगला जो वड़ है प्रेसिंग प्रेसिंग का मतलब होता है जहां कार इत्यादी ले जाना वर्जीत हो या फिर पार्ट ऑ प्रेडिक कमंड का मतलब होता है एक neden क्या पूलते हैं एक करते जैसे बुद्स जी कहीं कभी कि Аपकी रेखा देख लेंगे और बोलेंगे सय क्या होने वाला है कि तुम्हारे परिक मुस्किल आने वाली चाहिए और तुम जो है मुजकिल से निकल नहीं पाऊगे तो तो चाहिए यह अंगवूठी ले लो या कुछ ऐसा देते हैं जो कट जाता है तो बोलते हिए ले लो तुम इससे नि कल डावे तो प्रेडिक्ट करते हैं वह तो प्रेजुडाइस का मतलब होता है unfair opinion यानि कि आप इसको पक्षपात भी बहुत सकते हैं तो मैंने इसको याद किया था था थे प्री का मतलब पहले और यह जूडिसियरी पहले ही क्या हो गई बिग गई ना बिग गई मतलब क्या इसे तो उसने जो है unfair opinion दिया यानि कि अनफेर judgment दिया याद रखेंगे प्री का मतलब पहले और यूडिसियरी तो पहले ही विक एस उसने क्या दिया तो इस तरह का unfair opinion दिया या इस तरह का unfair जो है क्या कि दिया जज्ज्मेंट दिया इस तरह आप इसको याद करक्ते चलिए देखते हैं हमारा नेक्स्ट वर्ड हमारा जो अगला वर्ड है 551 प्रीपस्टेरस का मतलब होता है 551 देखेंगे वर्ड नम्बर इसका मतलब होता है वेरी फुलिस और रिडिकुलस तेक है रिडिकुलस यह फिर बहुत ज़्जादा क्या होना मैं बोल देता है ना को सबस Tot sé Talking यानिए के वर्ड में एक आरा है प्री स्पर्ट के मतलब क्या होता है पहले और पोस्ट क् gost यहीं में तो इसिंगे तो या रहा है इसमें और इसमें ओर पोस्ट भी आ रहा है मतलувати स्थ हमें पेहले स्थर्ट को ने है सब्सक्राइब है कैसा ही शुर्ण सिकार होता है बहुत आसा वड़ है इसकी जो है ना तो नीमोनिक बनाने के ज़रूरते ऐसा वर्ड जो है आपने बहुत बार Store अपने पड़ी होगी उस्टारी में परेख बी पर नहीं का मतलब क्या होता है सिकार तो है एकला जो वर्ड है हमारा 553 हो है इस दोनों वर्ड को देखिते देखी देखिए ऊहाँ चीज के प्रप्रणवर्पी क्या होना तरह तो देखिए यहाँ पर प्रोपेंगे क्या वरेट हैं प्रॉपेंगे सिप्र सुतिट यहां पर याद रखेंगे दो पीपल है लोग फीपल जो है वो प्रोाइफ के चक्र में तिख प्रोलाइफ के नीकिके बात कर रहा है कि गाउव के लोग जो गाओं के पीपल जो है लोग जो है वह प्रो-लाइफ के चक्कर में जो यह कहा जा रहे सिटी की तरब बढ़ रहे Kate का जुकाओ कहां हो रहा है सिटी की तरफ बढ़ रहा हैं कि चलो सीक्ण magaz मिलेगा रोजगार मिल जाएगी इन्सब के चलत λे देखें इसके सील्ट रखरें प्रतिव को क्या का मात वार देखें कि अगरा ब्रॉपरिशन जो यानि कि क्या होना तो बहुत संख्या में बृधि होना या पिर हम इसको बोलते हैं बहु जनन भी हिंदी में बोलते हैं जो कि हमें साइंस में पढ़ना है यानि कि पूरा जो मीनिंग इसका निकल के आता है वह निकल sign और being successful in future यानि कि आसा जनक होना ठीक है मतलब किसी भी चीज की आसा होना मतलब success का sign होना तो देखो कोई भी promise करता है जैसे मालनों किसी करना है कि मैं यह करके दिखाऊँगा मैं यह करके तो आप क्या कर रहे हो मतलब सक्सेज की आस रख रहे हो तब ही आप प्रॉमिस्ट कर रहे हो आप समझेगा अगर आप में आसा ना होती तीके आप में जो है सक्सेज पाने तो आप किसी से प्रॉमिस नहीं करते तो आप यहाँ पर प्रॉमिस क्यों कर रहे हैं क्योंकि जो है आपके सक्सेज का जो है जादा है फ्यूचर में वह ही यहाँ पर दिखा रहा है चुलिए आगे देखेंगे अगला जो वर्ड है हमारा 557 हमने प्रॉमिस की याद कर लिया है अब 57 में लिखाओ प्रोकेटिव देखिए प्रोवोक प्रोवोक एक वर्ड आता है प्रोवोक ठीक है प्रोवोक का मतलब क्या होता है किसी वह भड़काना किसी वह क्या करना भड़काना प्रोवोक करना तो ही आप प्रोवकेटिव बना होता है wisdom यानि के समझधारी और मैंने आपको Prudent से याद करवाया है Prudent का मतलब होता है wisdom समझदारी और Prudent को हमने याद किया Student से कि आज के time में student को कैसा होना चाहिए तो Prudent होना चाहिए यानि कि wisdom बुद्धि मता होनी चाहिए student में तो Prudent याद रखेगा पुरुडेंट और एक है हमारा स्टूडेंट ठीक है तो पुरुडेंट सेम वर्ड है पुरुडेंज का और यह स्टूडेंट तो आज कल के स्टूडेंट को कैसा होना चाहिए पुरुडेंट होना चाहिए ठीक है याद रखेंगे चुलिए आगे देखेंग पी-उ-जी-ए-न-ए अगर मैं इसको पंगा पढ़नूँ देखोँ यहाँ पर पंगा मतलब उसको पंगा लेने का सौक है उसको जो है लोगों से पंगे लेने की सौक है तो पंगनेसस का मतलब क्या हो जाएगा मतलब जो बहुत ज़ादा लडाकू हो कुवेरल का उतर तुछ हम नें इंप्वुनिटिव पढ़ा थे इंप्वाइव हो जाए गार के अगला जो वर्ड है वो है हमारा वर्ड नमबर 561 देखे 561 में लिखा हुआ पर्ज पर्ज का मतलब होता है तो गेट रिड़ आफ पीपल यहां पर तुमेक फ्री फ्रॉम फॉर हामफुल देखते यानि किसी चीछ को स्वक्ष बना देना किसी वक्ते से छुटकारा मिलना उसको हम कह पर्ज का मतलब क्या स्वक्ष चीज को तो इस तरह से आपको याद हो जाएगा या फिर ऐसे याद रखेंगा जो देना लेकिन पर्ज का मतलब यहाँ चुटारा पा लेना अलग अलग हो जाना तो पर्ज भी याद वहाँ आपको दोनों मिनिंग याद हो गया से चलिए आगे जो वर्ड है वह हमारा है पाइयर देखिए पाइयर का मतलब होता है चिता लाज पाइल ऑफ वूड ऑन विच और डेड़ बॉड़ी इस ब्रंड यानि कि जहां पर जो है लास को जलाई जाती है डेड़ बॉड़ी को उसक से आप यहाँ प Hugosin कि आपने बनाया होगा तो क्या होता है प्वान्टम का मतलब होता है कि इसी चीज की काई और यूनिट ऑफ संथिंग तो क्वांटम तो आपको पता ही होगा मैथ आपने बनाया होगा तो क्या होता है देखो क्वांटम आपने फिजिक में पढ़ा होगा ना सब्सक्राइब क्वांटम सिध्धानत आपने पड़ा होगा तो वही यह क्वांटम का मतलब क्या सबसे चोटी ही का है ठीक है यूनिट ऑफ सम्थिंग चुलिए आगे देखेंगे क्वेल का मतलब होता है रोकना ठीक है क्या करना किसी को रोक देना चुलिए आगे देखेंगे क्वेल क्या क्या होता है संचा यह सवाल doubt तो हम बोलते हैं ना कि आपकी कोई query है class में भी सरम से पूछते थे क्या आपकी कोई query है मतलब क्वेरी का मतलब क्या होता है संग का या फिर सवाल आगे देखिए अगला वह है क्वेसंट का मतलब होता है डॉर्मेंट या फिर अध्र निसके रहे आप बोल सकते इसको ठीक है यहाँ पर सुप्त लिखा हुआ है लेकिन यहाँ पर निसके दिखे दिखा है टार्मेंट या फिर एट्रेस्ट ढोर्मेंट भी हमने पढ़ा है य तो याद होगा आपको इस तरह से आपको याद हो जाएगा आपको टीक्टशान का होगी तब होगी तो और आपको याद करवाया है कि अन्धर कि पहरेदार क्यों रखते हैं सुकता की अंदर की लोग जो है अराम से सो सके है न निश्चिन्द हो करके तो ये भी याद हो जगया है चैनल आगे देखेंगे अगला जो वर्ड है हो एक quietude देखो quietude का मतलब क्या होता है quiet है पहला और quietude का मतलब हो जाएगा सांती जैसे हमने क्वाइट याद किया है कि क्वाइट का मताब सांत होता है तो यह ये पर क्वाइट क्यूड लिखा हुआ है तो यह भी याद हुजाएगा आपको और यह tranquility याद रखेंगे च्रेंक्पिलिटी का मतलब सांती होता है चलिए आगे देखे अगला वर्ड है हमारा वह 569 लिखा हुआ है कोटीडियन का मतलब होता है common या फिर ordinary साधारन कोटीडियन तो कोटीडियन टीक है तो कोटीडियन में वर्ड आ रहा हमारे का थे हैं वह क्योंट को सेंड आथू जाएग आगे देखेंगे अगला जो वर्ट है हमारा वह है racial रेश्ल का मतलब होता है देखें यहां επे कनेक्टे तेपाटीक्लर रेस और कंट्री ठीक है नसलवाद से संबंदित यह आपको जो है आपने साउथ अफरीका में पढ़ा होगा साउथ अपरिका में अपार्थाइट था और रेसल था यानि कि धर्म जाती की अधार पर जो है गोरे काले का अधार पर जो है वहाँ पर सिस्टम बटी हुई थी पहले तो सब्सक्राइब को बोलते हैं तो आपने पढ़ा होगा रेसलिज्म इन अफरिका नसलवाद से संबंदित आपने यह टॉपिक ज़रूर पढ़ा होगा तो उसे लेटिट है यह चलिए अगला वर्ट है रैंकर का मतब होता है बिटरनेस या फिर हैट्रेड नफरत आप बोल स होता है अलागि इस होना नहीं चीज़िए लेकिन हो जाता है कि यह यह रैंक लेकर के कैसे आ गया सहरे दलकर चाहिं हेट होता हैाना तो तो रहा पर ना-फर टाइप का लगता है वही यह आ पह लिखा हो ए रैंकल अगला जो वर्प्रण और ए रैंकल धेंगे यह वड़ तो रिंकल और रिंकल रैंकल का मतलब कि इरिटेटिंग आपको याद रखना है इसी तरह से दोनों बढ़ का मतलब रैंकर से करना और रिंकल का बोर रिंकल इरिक़ेट करता है इस तरह से आपको यह याद हो जाएगा अग्या जो है 573 वह हो है रैपर्ट KapPad का मतलब होता है हारमोनी टालमेल होना सो डाल मेन है मिनिग यह निमोनिक नहीं बना सुनिए यह अब ज शरीदने यह आप कहीं पर समझे कि ब्झोटे खरीदने यह और आपने पूछा कि भाई क्याorama To तो आपने जो है डन कर लिया चलो भाई ठीक है है ह। है रेट तो क्या करो 10 मक के पैख कर दो तो आपने क्या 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 उसके साथ agreement किया क्या है क्या क्या कर दो इसी पे हम sign कर लेते हैं इसी rate पे मतलब स्विकार कर लिया आप इस तरह से भी आप इसको याद कर सकते हो, ठीक है, रेट 5, या पर ऐसे याद रखो, कि रेट, रेट का मतलब क्या होता है, ठीक है, रेट, चूहा, और 5 से याद के लो 5, तो आपके घर में समझी कि बहुत सारे चूहे हो गए, और एक चूहा पगणने वाला आदमी जो है, आ पर लगेगा, तो आपने बोला कि यहाँ बई, चलो ठीक है, पगड़ लो, मैं तुम्हें पर चूहा, पर रेट जो है, फाइबर पे दे दूँगा, तो रेटिफाई का मतलब क्या हो जाएगा, सुविकार करना, आपने सुविकार कर लिया, कन्फर्म कर लिया, चलिए, इत तरह से एक सर है, जो हमें इतनी भूख लगती है, हमारी, मतलब हमारा एक सर है, हमारा एक मूँ है, जो हमें इतना भूख लगता है, अब रावन के तो दस सर हैं, तो रावन को कितनी भूख लगती हो, यूब हो सुचो, तो रावन को कितनी भूख लगती हो, तो रावन को क ज़्यादा जो है भूख लगती होगी तो रावनस बहुत ज्यादा भूख आपको चलिए आगे देखेंगे रेज रेज़ का मतलब होता है नस्ट कर देना रेज का मतलब क्या हो जाएगा नस्ट कर देना कि भी चीज को देखेंगे हमारा जो एगला जो वर्ड हो है 570 ते डेज का मतलब जा होता है नस्ट कर देना अब नस्ट का मतलब कैसे याद रखेंगे उसको देखेंगे रेज से रेजर याद रखना रखना कि रेजर रेजर जिससे सेविंग की जाती है दाड़ी बनाई जाती है उस रेजर की बात कर रहा हूं तो रेजर क्या करता है तो हमारी दाड़ी को बहुत असान है Sigल नो भेस्ट ऐसे को भूलते हैं वह सब्सक्राकर णिवर्फ को मतलब होता है और पोरे सिस्टम से को जाता है इंकार कर देन करना है उसको कहते हैं रिफुफफ तो बुफए system क्या होता है कि आप जाते हैं ठाली लेकर ठीक और वहाँ पर खड़े रहते हो और खड़े रहे के जुए वह खाना खाते हो तेखें आप खुद से खाना लेते हो जो भी निकालना होता है डिस वगरे जो भी रखा वरता है वह खुद निकाल कर ले लेती हो और यहां पर क्या करना आपने सहाईता लेने से सजेसन लेने से मना कर दिया किसी का तो ही होजाए हाग्या कर देखे रेज़िएर रेब्यूक का मद्ली डाटना बहुत बार हमने यह देखा है और असांस आवड़ा रिब्यूक करना किसी को तो रिब्यूक और ऐसे भी मैंने याद करवाया कि अगर कोई बच्चा बोलता है कि भाईया मुझे रिबॉक का सूच चाहिए तो पैरंट्स क्या करने लगते हैं डाटने लगते हैं नहीं बहुत महेंगा सूझे अगला वड़ा है रिकल्सी ट्रेंट रिकल्सी ट्रेंट का मतलब होता है हमारा वन विज अन्विलिंग टू ओबे ओर्डर यानि कि जो उदंड दूसरों की बात ना माने उसको हम कहते हैं रिकल्सी ट्रेंट ठीक है यह आपको नोट कर लिजेगा इसकी भी निमोनिक नहीं बनी है हलाकि मैंने जिस तरह याद किया वैसे आपको याद हो सकता है लेकिन आपको थोड़ा लगेगा चली देखें आगे देखेंगे रेकलेस का मतलब होता है असाउधान असान सा वर्ड है हम बोलते हैं न कि रोड को कभी भी रेकलेसली पार मत करो नहीं करना चाहिए मत एक्लूस का मतलब होता है अकेला लुद जो लुद र॑न अकेला रह तो अगर आपको कोई इंतने फिलकरोगे तो इसको अगर को फिल करोगे तो बिल्कुल अचेला फिल करोगे रुद क्या हो जाएगा एकलुस का मतलब क्या हो जाएग वन Cóुलेग् une उन जो अकेला रहता है अगले वह रीपे ना बीमारी से और तु रिकावर सॉइन्स तो देखो आप इसको ऐसे याद करेंगे रृका मतलब री दोबारा रिकावर परेट के बाद के बाद किसके बाद याद रखेंगा रिकोपरेट री कोपरेशन री ओपरेशन इसे पढ़ेंगा ना रीखोप्रेड री कोपरेशन ठीक रीरकोपरेड री कोपरेशन तो आपको याद हो जाएगा कि क्या होना recover from illness चलिए आगे देखेंगे अगला जो वडेव हो है redundant देखे quart redundant होता है अनने से सग्डूम या फिर आप इसको बोलब क्या हो कि अन्यूस्फूल ठीक अननेसेसरी देखो क्या है याद करना कितना आसान हो जाएगा आपके लिए यह रिजंडेंट आपने एक वर्ड याद किया था मतलब हो जाता है मतलब प्रशूर मात्रा में मतलब जरूत से ज़्यादा एक यहां पे यहां पर यहां पी इसका मतलब क्या हो गया गयर जरूरी अन्यससरी मतलब आपके पास बहुत ज्यादा हो गया तो चीज अनेसेसरी हो गए आपके लिए ना तो रिदंडन का मतलब याद रहेंगे अबंडन ठीक है और अगर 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 आपको नहीं याद है तो आप इसको ऐसे याद रखेंगे एक बंडल पैंसिल आपको जरूरो थी एक पैंसिल की और आपके पापा जो है वो एक बंडल पैंसिल लिखर क्या आगा तो वही हो गया एक ही वर्ड है यह सब अगला वर्ड देखेंगे 586 जो वर्ड है 586 में देखेंगे रेजिम लिखा हुआ है अब यहाँ पर दोनों में एक वर्ड देखेंगे आप आप आर ए जी लिखा हुआ है और रेज का मतलब क्या होता है रेजिसाइड याद किया होगा राजा की हत्का को क्या बोलते हैं रेजिसाइड कहते हैं तो यहाँ पर रेजि लिखावा है रे टीक है जी आई और यहाँ पर आर आई जी अन तो दोनों का मतलब है एक तो रूल आफ ठीक है यानि कि सासन और दूसा दा मोनार्क पिरियड आफ रूल ठीक है रेन तो दोनों याद रखेंगे इसी रूट वर्ड से रेटेड है चले अगला जो वर्ड है रे आई एन ठीक है यह रेन का मतलब होता है लगाम ठीक है आप किसी पर लगाम लगाना पीस ऑफ लेजर विश हल्प यू तुक कंट्रोल दा हेड गियर ऑफ होर्स और तू ब्राइडल ब्राइडल कम दा चाबुक लगाम होता है ठीक है तू रेस्टर चुले आगे देखेंगे अगला जो वर्ड है रेलीोःड का मतलब होता है कि क्या कडर अवनती करन पैते हैं तो यानिए ट्रेन के sensor लटक कर सिद्द लटका कर वैठते हैं आपको कहा बैठना चाहिए आपको सीट पर बैटना चाहिए लेकिन आप कहां बैट रहे हो Genau Shaka यानि की यान Ihr भी आहने वाला है बस मैं जो जो बोरह रहा हुए अगला है reluctant का मतलब होता है अच्छुक होना ठीक है unwilling होना यानि कि किसी भी काम में जो है उसकी इच्छा नहीं होना उसको reluctant कहता है तो याद रखेगा इसे भी चलिए आगे देखिए प्रफिए रिमोर्स का मतलब होता है feeling of guilt और regret feeling of guilt और regret तो रिमोर्स का मतलब याद रखेंगे अपसोस याद रखने का तरीका देखिए अहला कि असान सा वर्ड है बहुत जादा लेकिन अगर फिर भी नहीं याद रहे तो री कम मतलब दोबारा याद रखेंगे और वर्स ठीक या फोस क्या होता है आपसोस होता है क्याद मैंस बोल सकते हैं अगला है रीन्यूडबूी रीन्यूड रीन्यूडब का मतलब होता है ब्च कैन विज्ट अगेन अन अगेन घे agreements में पढ़बाए यह सब चीज क नोन्येंबल डिनी रिसॉर्स आसे रेनी डिता याद रखेगा होता है पस्टाना होता है असान सा वर्ड है रिपेंट रिपेंट का मतलब करना अफिक्राइंड मैंने बताया था तो इसारी 594 सम्टिंग पर यहां पर भी है और इमयोड क्या होता है रिग्रेट करना पस्टाथ करना चलिया आगे देखेंगे 594 जो वर्ड हमारा वह है रिबकर्शन देखें का मतलब क्या होता है consequence यानि कि परिणाम निकलना है ठीक है हरी percussion या फिर reflection तो इसको भी आप note कर लिजाएगा अपनी copy में ठीक है जितने भी word छोट रहे हैं उन सब की हम sentence बना बना करके हम याद करने वाले हैं हुब ऑँह उना उसके हम बोलते हैं रेप्लिका चाहता असान है reply का कभी गभी देखा ऊगा आपने की कुछ इरिटाइटिंग बच्चे होते हैं या फिर कुछ ऐसे मतलब नॉटी बच्चे होते हैं कि हम जो बोलते हैं हो रिप्लाइगे है तो भी तो नकल करते हैं तो reply का वो मेरे reply का नकल कर रहा है वो मेरे reply का क्या कर रहा है नकल कर रहा है तो replica का मतलब क्या हो जाएगा an exact copy of an object चलि आगे देखेंगे अगला जो वह है reprehensible reprehensible का मतलब होता है निंदनिय deserving condemnation क्या करना अगर कोई जो है 18 से नीचे का कोई बच्चा जो है जाकर कि कॉंडम का डिमांड करें मेडिकल में तो सब उसके निंदा करेंगे कि तुअभी इस लाइक हुआ नी है तो वहीं है यहां पर कोमप्रियानसेबल का मतलब क्या होता है समझ तेक है जयानी के जिसको हम आसानी से समझ सके उसको मैं क्या कहेंगे Comprehensible कहेंगे, यहाँ पर क्या है, Reprehensible, ठीक है, यानि कि ठीक उसका क्या हो जाएगा, Opposite हो जाएगा, समझी इस बात को, मैं क्या समझा रहा हूँ, जैसे exam में अगर Comprehensible वाले question आते हैं, और आप वो करके आ जाते हो, तब तो आपकी लोग तारीफ करेंगे, लेकिन अगर आप नहीं करके आए, तो आपकी क्या करेंगे, और रिप्रेहंसेबल करेंगे, यानि कि निंदा करेंगे आपकी, क्रिस तरह से आप इसको याद रख सकते हैं, अगला जो बड़ ह i.e. वह हमारा 597 वह है रिप्रीव, रिप्रीव का मतलब होता है क्या करना बचाव करना and escape from a bad situation, रिप्रीव करना, तो रिप्रीव का आप रिलीव से याद कर सकते हैं, रि रिलीव का मतलब क्या, किसी चीज़ से आपको रिलीव मिल गया यानि कि आप क्या होके किसी पिर्रीव और रेलीव। चलिंगे अगले जो वर्ड हाह Behchez 598 पısल नि वर्ड आ रहा है किया तिक है यहwriter Allah आ रहा है यह प्या पांपी बहेईवियर ऑर विलीफ यह जो आपको पसंद ना हो चीज वह यहां पर निरासयत सब्सक्राइब करने सब्सक्राइब तो वो क्या बोलते हैं कि मुझे पग बिल्कुल पसंद नहीं है कि क्या है बिल्कुल अन्प्लिजेंट लगता है मुझे इसका बिहेवियर किसका तो पग का ठीक है कोई लैबराडर पसंद करते हैं कोई गोल्डन ड्राइवर पसंद करते हैं कोई हस्कीज पसंद करते हैं ले यानि कि ना पसंद करना, Resentiment, तो Resentiment याद करना बहुत असान है, अगर आप किसी को दुबारा जेल हो जोगे, समझो कि कोई वेक्ति को आपने जेल भेज दिया, किसी वेक्ति को आपने जेल भेज दिया, वो जेल के बारे में सब कुछ जो है, वो experience करके आ रहा है कहे जेल में अथनी तकलीफ होती है और आपने उसको दुबारा send कर दिया चीए? दुबारा उसको recent कर दिया जेल में उस man को recent man यहनि उस man को आपने दुबारा जेल में send कर दिया तो उसको कैसा लगेगा? उसको जाना पसंद होगा या लगेगा कि ना पसंद करेगा वो दुबारा जेल में जाने के लिए तो Receptrement का मतलब हो जाएगा feeling of dislike ठीक है अगला है respite respite का मतलब होता है क्या बचाओ करना really from something किसी भी चीज क्या करना बचाओ करना ठीक है तो आसान से बड़े रिस्पाइट देख लीजेगा बहुत हल्ला हो रहा है वीडियो बंद करना पड़ेगा आगे देखते हैं हमारा नेक्स जो बड़ें वैस 601 रिसर्जंस देखिए रिसर्जंस का मतलब होता है अन्यू इंक्रीज ओफ यहां प्ते के निया राजा इलाज करता है उसको सर्जडरी करते हैं सर्जरी करने करने कब वह क्या करता है निस अन्यूण और अट्ट योई न चीर euUP सब्सक्राइब और लिगा गया किंगे तो यहां पर यहां पर देखेंगे अगला अमण support 602 वो है हमारा देखे और हमारा जो 602 है वह है reject देख लेंगे यहां पर resurrect का मतलब होता है फिर से जीवित करना गया फिर से जीवित करना है या फिर से to bring someone back to life क्या लिखा हुआ है और शर्जेक्ट यहां पर ऐसे लग रहा है आगला है रेटेक्ट का मतलब क्या होता है खढा हो तो वेई ही बो देंगा their dakika मतलब क्या हो जाया कोई जीवित होना यानि 2012 उटकर मतलब क्या हो गया मतलब क्या हो गए वह से अगला है खुद देखेंगे, retrieve, receive, जब तीन चार बार इसको relate करके पढ़ेंगे, retrieve, receive, तो receive का मतलब भी क्या होता है, प्राप्त करना होता है, retrieve का मतलब भी क्या होता है, प्राप्त करना होता है, तो receive और retrieve जो है, याद रखेंगे, तो इस तरह से आपको यह वर्ड याद हो जाएगा, हमेशा हमने ऐसा ही याद किया इस वर्ट को river और हम अपने rivers की क्या करते हैं संब्मान करते हैं हम अपने नदियों का संब्मान करते हैं तो याध हो जाएगा आपको चले आगे जो वर्ट है वह है rhetoric, rhetoric देखे rhetoric का मतलब होता है effective a speech but not essentially sincere यगे की बहुत zajsupport is legit LAUGH ना लेकिन इमानदार नहीं रिकर के इमानदारी भरा नहीं बस हम भो सकते हैं कि भासन होना तो लेकाव कभी कभी नेता जो हैं आकर के भासन देता है कि इसबार हैट्रिक लगाएंगे इसबार भी हम गाएंगे हैट्रिक लगाएंगे तो बढ़ा चड़ा करके भासन किया तो यह अगले साल भी चुनाव जीतेगा क्यूंकि यह अच्छा काम कर रहा हुआ तो हैट्रिक लगाएगा तो हैट्रिक लगाना मिन्स क्या नेता अपने तरफ से तो बोल रहे हैं कि हैट्रिक लगाएंगे लेकिन उसने अच्छे काम करके लगाएं हैट्रिक या बुरे काम करके लगाएं यह हमें नहीं पता तो यहां पर प्रभावसाली भातन ठीक है तो र डेट कर रही है या फिर वो उससे डेट कर रहा है यही सब चलते रहता है बॉलिवड में तो रूमर का मतलब क्या होता है अब हुआ पीस ऑफ नियूज डाट में और मैं नॉट भी ट्रू नेक्स्ट वर्ड इस अधेकलो रूदलेस रूदलेस भी असान से वाड़ है रूदलेस का मतलब होता है कठोर कुरुवेल निर्दई बो सकते है रूदलेस ठीक है रूद से याद रखेंगे तो रूद रूद तो आप इसको बोल सकते हैं पवित्रीकरन करना ठीक है किस भी चीज को पवित्र करना के से क्सी पी चीज को हो जाएगा पवित्र करना कैसे भी चीज को religious करना तो याद हो जाएगा आपको next is sadist sadist का मतलब होता है one who obtains pleasure by hurting others यानि आप इसको sadistic भी बोल सकते हैं जिसका मतलब होता है पर पीड़क यानि दूसरों को पीड़ा पहुँचा करके जो है खुसी महसूस करना उसका हम बोलता है sadist तो याद करेंगे देखो ऐसे कि sadistic person enjoy making people sad with his stick जैसे यहाँ पर क्या है sad और a stick दो पार्ट में डिवाइट करिएगा sad और a stick तो वो दूसरों का stick से पीड़ करके ठीक है और दूसरों को sad करके क्या हो जाता है खुस हो जाता है जैसे teachers पहले हमें sadistic का मतलब क्या हो जाएगा पर पीड़क यानि जो दूसरों को मतलब दूख पहुँचा के खुच जो है सुखी हो या पर दूसरों को हर्ट करके अगला जो वर्ट है हमारा salubrius salubrius का मतलब होता है good for health तो यहां पर देखो पहला वर्ट आ रहा है हुआ रहा है salu कि कि salu salu याद रखेंगे तो salu salu नाम से ही सल्मान खान का नाम लेते ही क्या रहा है तो salu और salu का मतलब क्या fitness जैसे है इस salu सल्मान खान की बात आती है तो हमारे माइंड में क्या आता है सबसे पहले fitness है न तो salu बूरियस का मतलब क्या हो जाएगा तो good for health good for health याद रहेगा आपको अगला जो वर्ट है हमारा 611 वो है salvation देखे salvation का मतलब होता है the act of saving someone from danger या फिर lost scene देखो क्या है इस salvation बहुत असान सा वर्ड़ है यह आपने movies बगरा में सुना होगा भूत वाले movies में खास करके जब Christian वाले Christian धर्म में किसी पर से चूड़ायल हटायने का जो process होता है उसको हम salvation कहता है यानि कि Christianity में देखा होगा आपने church में जो है क्या होता है चूड़ायल को भगाया जाता है किसी पर से तो उसको salvation कहता है याद रखेंगे salvation का मतलब क्या होता है the act of saving someone from danger किसी पर से जो है चूड़ायल का साया हटाना ये भी meaning होता है अगला जो वर्ड है वो sanctity sanctity का मतलब होता है पवित्र करना ये भी जो है sacred related word है ठीक है sanctity the quality of being holy तो sanctity में word आ रहा है cent cent का मतलब क्या होता है साधू ठीक है cent याद रखेंगे saint cent का मतलब क्या साधू याद हो जाएगा आपको cent की quality ठीक है cent की quality है cent की quality है means उसमें क्या साधू की quality है पवित्रता है holy है next word is 613 sang win sang win means optimistic आप बोल सकते है hopeful optimistic भी हो सकता है आसावादी जिसको बोलते है sang win से याद रखेंगे sang और win तो देखो sang win का मतलब मैं कुछ ऐसा बोल रहा हूँ जिससे आपको याद होगा महाभारत के युद्ध में अरजुन ने कहा भगवान के संते की माधव आप मेरे साथ हैं तो हम win हो जाएंगे आप जब मेरे साथ हैं तो हम क्या हो जाएंगे win हो जाएंगे जीत हो जाएंगे जीत जाएंगे हमें ऐसी आसा है मुझे क्या है ऐसी आसा है कि जब तक आप हमारे साथ है, संग है, हम विन हो जाएंगे, यानि जीच चाएंगे तो संग मिन का मतलब अर्जुन आसावादी थे, चलिए, आगे जो अगला वड़ है, 6814, वो है हमार सैकेजम, देखे सैकेजम का मतलब होता है, असकॉनफुल रिमार, कि यानिन की मजाग करना किसी से, मतलब किसी पर आप बोल सकते हो, व्याग करना, ताना करना, एना, सरकैjin में सरकसम से, से मतलब क्या हो जाएगा, वयंग करना, असकॉन फूर्ग जिकाइगो है हुई है हमारा सकन्ट देखिये सकन्ट का मतलब होता है हमारा अपर्याप्त होना कोई पिचिश कम होना barely enough का मतलब होता है कम होना तिक यादकरन आप बहुत आसान है चाहिवे लिखा हुए है क्लाट जो लिखा हो हो इसको अस्पढ़ेंगे और कआब तो अगर कोई हमसे पैसे मांगे Given कि हमारी पास चीज की कम होि सान्हां। ठीक है तो हम नहीं कर सकते हैं अग्र होता तो हम दे दिस मतलब कम होता है एक बोलते है ना कि यह तो square में बिके गी aja मतलब क्या में बिखेगी तो हमारा असकम देखिए असकम का मतलब होता है गंदगी डर्ट अन्द सर्फेस अफ लिक्विट एक है तो असकम भी जो है हम लाफ में ही याद करेंगे अभी इसको रहने दीजेगा नोट कर लिजेगा आप चुलिए आगे देखेंगे सिजन का मतलब होता है है having a lot of experience नहीं कि बहुत ज़र एक्स्प्रियांस होना किसी वेक्टी को तो असको हम बोलेंगे सिजन क्या भूत आसान है देखो क्या है कि बोलते हैं हमारा दादा जी या कोई भी बोल देते हैं कि हमने जिन्दिग में बहुत सारे मौसम देखे हैं हमने जिन्दिग में बहुत तो देखो यहां पर यहां पर इसंज है, तो यह सांस रिलेटेट वर्ड है, यानि कि हमारी ज्यान इंद्रियों से रिलेटेट वर्ड है, इंद्रियों से, चली देखें, severity, severity भी आसान सा word है, इसका मत्लब होता है किसी भी चीज की गंभीरता को और बढ़ा देना, तेज कर देना, तीवर कर देना, extremity, extremity, severity, severity चीज को कितना relate लग रहा है, extremity और severity, यानि किसी भी चीज को क्या कर देना, तीवर कर देना, बीमारी वगरा को भी तीवर कर देना, वही ये लिखा हुआ है symbols, symbols का मतलब होता है state of confusion और untidiness देखो untidiness का मतलब होता है बिलकुल बुरे हालात में होना untidy होना और state of confusion, sembles ठीक है इसको भी जो है आप अभी note कर लेंगे sembles को बागे आगे देखिए अगला जो word हमारा हो है सर्क, सर्क का मतलब होता है to avoid work duty, to avoid work या फिर duty यानि अपने duty से avoid करना अपने work को avoid करना तो सर्क को हम याद रखेंगे ऐसे सर्क avoid work, सर्क avoid work, 4-5 बार आप मेरे पास साथ पढ़िए सर्क avoid work, सर्क क्या करता है तो avoid करता है, क्या तो work सर्क avoid work, याद हो जाएगा आपको सर्क avoid work यानि duty चली आगे देखेंगे दो वर्ड है हमारे यहां पर एक तो है Shrewd, Shrewd दूसरा है Shroud और Shroud Shroud का मतलब होता है Based on Clear Understanding and Judgment दूसरा है Shroud Shroud का मतलब होता है Hide करना यानि कि छिपाना ठीक है इसका मतलब होता है Clear और इसका मतलब होता है Hide ठीक है दोने एक दूसरे क्या हो जाएंगे अपोजिट लग रहे है कि इसका मतलब होगा Based on Clear Understanding और यहां पर होगा Hide तो Shrewd का मतलब याद रखेंगे क्या हो जाएगा Clear आगे देखेंगे स्रग का मतलब होता है to raise and then lower the shoulder to sow lack of knowledge और interest यानि कि क्या करना कंधे उच्का करके जो है अब देखें आपने जो है जिम में जिम में एक workout होता है ठीक है तो स्रग का मतलब क्या होता है जो स्रग होता है तो उसको कंधे raise करके जो हम उसका workout करते है उसको स्रग करना कहते है ठीक है अगर आप जिम बड़ी होगे तो आपको यह असानी से याद हो जाएगा आपको पता भी होगा पहले से स्रग का मतलब चुलिए आगे देखेंगे site, site का मतलब क्या होता है तो place where something is built. हम बोलते ना कहां जा रहे हो तो site पे जा रहे है site पे जा रहा है कहाँ जहां पर आपका घर वगशं et तो site बोलते आपने यह भी तो construction site, construction site का मतलब जहां पर construction हो रहा था उसके यह उसके बादब देखेंगे का मतलब ना क्वूड का फूड का और फूड में का हीशिंग साउंड धैने 22 छो एक साउंड आती है उसी को फूड को जो तो कोई बीची तो गर्म होती है ना सिजाने के बाद सिजाने का मतलब होते है वो तो गर्म होती है तो सिजल का मतलब क्या हो जाएगा to make a handsome sound when pride cry करना चलिए आगे देखेंगे skeptical skeptical का मतब संदेवाद ही होता है बहुत बार हमने यह देखा है याद किया doubtful skeptical ठीक है इसको याद करने का तरीका जो है मैं आपको बताता हूँ ऐसे याद रखेंगे आप इसको skeptical को a skip article ठीक है यूट्यूब पे भी टीवी पे भी आता है कि 10 दिन में fat loss कर लें ठीक है दो दिन में 10 kg वजन कम करें तो यह सब एड क्या होता है तो यह सब संदेवादी होता है हमें doubt होता है कि दो दिन में 10 kg वीट कैसे कम हो जाएगा ना बिना workout के कि वे एक बेल्ट लगा लो असे कम हो जाएगा पेट आप ऐसा नहीं होता है तो वह सब सबसा चीजह को हम e skip कर देतेैं क्या कर देते है तुरंद트 कर देते हैं क्योंकि हमके doubt होता है यसा हम भटा रते है क्योंकि हम अ से भरोसा यह वर्ड ठीक है तो निउस्पेपर पढ़ने के आप भी आदर डालिए जो आपको भी जो है बहुत सरे वर्ड याद हो जाएंगे और जैसे यह तो लेस्ट देना किसी को क्या करना कंफर्ट देना हमने कंडॉलेसंस पड़ा है ठीक है उसमें भी क्या होता है कि हम किसी को क्य आदेते हैं कंडॉलेंस देते हैं यानि कि संतावना देते हैं तो उसी स्लेटिट वर्ड है तो लिस्ट का मतलब क्या होता है दिल्लासा देना ठीक है यह भी दोनों बड़्ट जो है आप लिख लेजेगा इसका भी हम लास्ट में देख लेंगे अगर आपको याद नहीं है अगरा देखेंगे अगला बडा हमारा है सॉलेटिय। का मतलब समर्थन सपूट में। जो और आप देखेंगे इसमें सॉलिड आ रहे हैं। किया रहे हॉँ unit isolide का मतला है आपने जो साइन पड़ा होगे लिक्विध ऑन गाश सदिग में जो मॉलीकॉल्स होते हैं वह बहुत सपोर्टी वह क्षा सपोर्टकर सब्सक्राइब लेकिन видео में दे लोग कोई पार्टी है ठीक है पॉलिटिकल पार्टी है तो इस बार उस पार्टी को जो है सॉलिट सपोर्ट मिलने वाली है आप ऐसा बोल सकते हो तो सॉलिट्री का मतलब क्या हो जाएगा सपोर्ट और यहीं पे एक वर्ड है अगला जो वर्ड है हमारा सेक्साने 32 देखेंगे वह सॉल्ट्री सॉल्ट्री का मतलब होता है अकेला तो ऐसे बोलेंगे अगर तो आपकी ढांस करना चाहिए तो ऐसे भी आता सकता है आपको सॉल्ट्री नहीं तो यह याद रखना पड़ेगा हाला कि मैं यहां पे बोल रहा हूँ तो आपको इन दोनों में यहनुहां का नियुक्त नहीं होना है इसलिए मैं बोल रहा हूं ॥ा यह सॉल्ट्री सि तो सोलो तेरी तेरी वाली जो है वो सोलो डांस कर रही है तुम्हें जाकर करके तुम्हें भी उसकेसा डांस करना चाहिए तो solitary का मतलब हो जाएगा the only person thing in given place चले आगे देखेंगे अगला जो वड़ हो है हमारा suspect का मतलब क्या होता है तो संदेह करना तो यहां पर देखो क्या है suspect हम इसको लिख देए s-u-s-p-e-c-t यहां देखेंगा उसमें already s-p-e-c-t लगा हुआ है पहले से और हमने सिर्फ suspect लगा दिया तो यह root word है suspect का मतलब क्या होता है संदेह करना the idea of something unpleasant that may happen in future संदेह करना suspect करना क्या दो जाएगा आपको चलिए आगे देखेंगे नहीं भी आदो तो inspector से आद करें आपके inspector जो है क्या करता है सक ही तो करता है सब पर जो इंस्पेक्टर होते हैं कोई गुना करेगा तो फिर सक करेगा next देखो अगला जो वड़ है है हमारा a spencer का मतलब होता है कुवारी महिला a woman who is not married यानि जिसका अभी विवाह नहीं हुआ है उसको हम बोलते है a spencer ठीक है इसको ऐसे याद रखेंगे देखेंगे a spin का मतलब क्या होता है घूमना तो वह महिला जो है आप समझेगी कि इसी की भी अगर साधी हो गई किसी महिला की तो घर रस्ती में उलग जाती है वह उसको इधर दुर घूमने का वागा नहीं मिलता लेकिन यह महिला जो अभी आविवाहित है वह a spin का मतलब क्या होता है घूमना तो यह महिला जो है अभी तक क्या करेंगी not married है अभी तक साध नहीं हुई है next 635 देखेंगे asparadic asparadic का मतलब होता है occurring at irregular intervals यानि कि क्या होना कि कभी कभार होना irregularly होना & asparadic को जो है asparadic को पेयर सबबन सपस्क्रा सपपेए इसा ही मैं चानेको याद कर वागा था इक होता है asparadic का मतलब होता है नेंड आने वाला थो व को याद खिया हूए अगर दूसरी सी videos में पर दिखेंगे ऐसे us- nosotros याद खरभाए आसउपारी खाने साने के बाद उस कभी-कभी यह आता है वो डेली नहीं आता है सपेरा कभी-कभी आएगा आपने देखा होगा अवा आ सपोरा डिक की याद रख लेंगे आप सपोरा दिखता है यानि सपेरा दिखता है कब दिखता है तो इरेगुलर्ली दिखता है a spouse असान सा वड़ा है spouse spouse का मतलब होता है क्या जीवन सा थी life partner अपने form भरा होगा तो form में भी आता है spouse name है ना जब आप चाहिए bank account खुलवाने जाते होगे वहाँ पर भी आता है spouse name spouse name का मतलब क्या होता है पती या पत्नी का नाम लाइफ पार्टनर का नाम चलिए आगे देखेंगे अगला जो होगा अस्पूरियस अस्पूरियस का मतलब होता है संदेहास्पद यानि कि false and not what is happened to be कि false false का मतलब क्या होता है नकली भी होता है तो इसको हमने याद किया था कि हमें नकली नकली नोटों से भरा हुआ बैग मिला है, पूरी तरह से भरा हुआ, नकली नोटों से पूरी तरह से भरा हुआ एक बैग मिला है, ठीक है, पुलिस वाले न ऐसा बताया, तो bogus का मतलब ही का होता है, false मतलब नकली, और spurious का मतलब ही क्या होता है, नकली, तो पूरी तरह से नक नेक्स देखेंगे स्कौर्म लिखा हुआ है स्कौर्म का जो है कोई निमोनिक नहीं बनाया तो इसको आप लिख लेजएगा और हम लास्ट में देखेंगे इसका मतलब होता है छट पटाना तो मूब फ्रॉम साइड तो साइड इन अउक्वर्ड वे विकॉज अफ दा नर्वसनेस और पेन हाला कि एक मूवी आये थी 1975 में अस्कौर्म ठीक होलिवड मूवी थी तो उससे मैंने याद किया था इसको अस्कौर्म का मतलब क्या होता है तो छट पटाना कीड़ वगर है के दार्ण वजहार बचले आगे देखेंगे अगला जो है वुआ स्टैक अस्टैक का मतलब होता है पाइल on विन यानि की ऐक की 69 कि वे चीज रहना स्फौंब अस्टेक से याद रहके बहुत जाद सीमलर मिनिंग इसका है क्ट्रसते अन एक क्रते ह reflection जैसे जेसे कोहीं पर समझो किसी माल का स्टॉक है या या चावल होटा गिसा किया गया is तो देखते हैं कटे को एक के उपर एक के उपर एक के स्टॉक करके रखा है तो स्तैज मतलब क्या हो जाएगा एक कीऊ पर एक करके रखना is के पाइल ऑन वन अनदर नेक्स्ट है अस्टेगर देखेंगे अस्टेगर यानिकी 640 नंबर वर्ड अस्टेगर का मतब होता है लड़ खडाना ठीक है क्या करना लड़ खडाना टू वॉक सोईंग इंबैलन्स ठीक है इसको याद करेंगे हम कैसे स्टेज से स्टी एजी तो द याद जखेंगे कि अफ्टर हैविंग रोयाल स्टेग विस्की और पीपल स्टार्ट अस्टेगर यानि पीपल जो है लड़ खडा करके चलने लगता है रोयाल स्टेज पीने का बात ऐसे याद हुजाएगा आपको इस तरह से चली आगे देखेंगे अग्ना जो वह दैमार या पिर अस्मोदर अस्मोदर इसका जो है वह सिम्नम्स हो जाएगा जैसा अस्मोदर का मतल मैंने आपको क्या बताया था गला घोट करके मानना ठीक है अस्मोदरिंग कर देना तो उसने अपनी स्टेप मदर क्या ठीक है गला घोट करके जो है मडर कर दिया उसने अपनी या पिर यहाद रहा है उसकी अस्टेप मदर ने उसका गला घोट करके जो है मडर कर दिया तो असमोदर भी याद रखेंगे अस्ट्रेंगल का और अस्ट्रेंगल यहाँ पर देखेंगे स्ट्रेंगल का मतलब हो जाया गला घोट करके अगे देखेंगे अस्ट्रेंजंट का मतलब हो जाया गला घोट करके मार देना तो किल बाई प्रेसिंग दा थ्रोट चलें आगे देखिए अस्ट्रिंजेंट अस्ट्रिंजेंट का मतलब होता है कठोर टिक और यह स्ट्रिंग से याद किया है जो पतंग जो हम उड़ाते हैं तो उसकी अस्ट्रिंग जो है अगर आप टाइट नहीं रखोगे तो वह कट ज नेक्स्ट्रोक का मतलब होता है थपकी या फिर घड़ी की घंटे की घंटी एक्ट ऑफ हीटिंग या फिर साउंड ऑफ ट्रिंकिंग क्लॉक देखो याद करो इसको अस्ट्रॉक जब ब्रेन अस्ट्रॉक होता है दिमाग पर तो दिमाग पर थपकी सी लगती है किसी को ब्र से जो है दिमाग में मारा है किसी ने और दध होना सुरू हो जाता है तो फ्रोक का मतलब थपकी या फिर घड़ी की घंटी अगला देखेंगे सब्ड्यू सब्ड्यू का मतलब होता है तो डिड्यूज दा फॉर्स ऑफ संथिंग अजब किसी भी चीज की तिवरता को क्या कर द कर दूंगा क्लियर कर दूंगा जितना बिड्यू है सब्ड्यू ठीक है जितना बिड्यू है मैं सब कम कर दूंगा और जितने भी ब्याद चड़ रहा है मेरे पर वह भी मैं कम कर दूंगा तो सब्ड्यू मैं क्या कर दूंगा कम कर दूंगा इस तरह सा आपको यह याद हो जाएगा next word है हमारा अगला 645 देखेंगे सबस्टेंसल और एक है सब्टर्फ्यूज दो वर्ट को आप यहां पर नोट कर ले जाएगा ठीक है इसको जो है हम लास्ट में देखने वाले हैं सब्टर्फ्यूज और सबस्टेंसल आगे देखेंगे अगला जो वड़े है सब्टल सब्टल का मतलब होता है अस्मॉल बट इंपर्टन कोई भी चीज छोटी दिखाए देना या फिर अस्मॉल होना ठीक है आप याद रखें कोई भी चीज क्या होना बहुत ज़रा स्मॉल हो सब्टल का मतलब क्या हो जाएगा स्मॉल बट इंपर्टन अगला वट देखेंगे अगला जो है वह सकर सकर का मतलब होता है help given to someone इंड यानि कि समय पर क्या करना सहायता देना अच्छा यहां पर सुनिए अगर आपकी कोई समय पर सहायता कर दे कोई आपकी help कर दे जब आप जब आपका कोई help कर दे तो आप क्या बोलेगे सुकर है कि आपने हमारी क्या कर दी help कर दे या फिर आप भगवान को सुक्रिया करते हो कि सुकर है भगवान ने हम यह से भीज दिया हमारी help करने को तो सकर का मतलब क्या हो जाएगा समय पर सहायता help given in someone in need अगला जो वट है व reputation पर दाग लगाना अस्टेन या फिर स्वाइल संवन्स पर्फेक्ट रेपूटेशन याद रखेंगे सूली पर ठीक है तो जो भी ऐसे याद रखो कि जो भी महिलाओं की दामन पर आच लगा उसको सूली पर चड़ा तो तो सली का मतलब क्या हो जाएगा तो किसी पर दाग लगाना त्याद हो जाएगा स्थरस आपको यह अगला देखेंगे अगला जो वर्ट है हमारा वह है सल्ट्री ठीक है सल्ट्री का मतलब होता है warm and moist यानि कि क्या होना उमस भरा होना ठीक है इसको भी जो हम लास्ट में देखेंगे इसको भी आप जो है आपके नोट कर ले ज देखते हैं अगला वर्ट हमारा तो नेस्ट वर्ट है वह है 651 संप्चूस का मतलब होता है लग्जूरियस और स्वाइंग वेल्थ तीक यानि कि धन संपती से लेस यानि कि पूरा लग्जरी बोलता है लग्जरियस लाइफ हो जी रहा है तो लग्जूरियस यानि यहाँ संप्चूस अब देखो इसको याद करने का तरीका क्या है यहाँ पर ऐसा लग रहा है संपती लिखा हुआ है स्यू एम पीटी संपती संपती अब जिसके पास संपती होगा तो लग्जरियस लाइफ ही तो जीएगा ना तो सोइंग वेल्थ यानिकि क्या संप्चूस नेक्षट वड़स फ्यू स्योंटस टेकर सो मोटो का मतलब होता है खुद ही और ऑन इट्स टेर यहाँ पे देखो यह जू है पुर्ष वॉसको याद रखेंगा है ऐसे कि मोटो का मतलब क्या है आप मोटर याध के इस मोटरं मोटरवाइक आप खुद्से चला रहा है it's on next है हमारा search search का मतलब होता है तीवरता से बढ़ना या फिर a sudden or great increase यहाँ पर देखो search में एक word आरा urge u r g e और हमने urge याद किया है urge का मतलब होता है तीवर इच्छा ठीक है किसी भी चीज के लिए क्या होना तीवर इच्छा होना search का मतलब तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है search ठीक है तो urge का मतलब क्या होता है तीवर इच्छा होना तो search का मतलब क्या है sudden or great increase यानि कि कि किसी भी चीज में क्या होना तीवरता से बढ़ना किसी भी चीज का मतलब सरन इंक्रीज हो जाना next word is swate swate का मतलब होता है broad strip of a cloth या फिर land यानि कि जमीन या फिर कपड़े का टुकड़ा उसको हम बोलते हैं swate तो देखो swate में अगर मैं swate को swate पढ़ूँ swate swate का मतलब क्या pacina swate मिन desperation और पसीना हम किससे whether to तो कपड़े से पूचते हैं तो सवेट का मतलब क्या हो जाएगा पसीना याद रखेंगे यानि कि सवेट मिल्स पसीना और कपड़ा जिसने क्याम पना पोच्टें पसीना पोच्टे हैं चलिए आगे देखेंगे अगला जो वाड़ है वह साइको फ़नी का मतलब होता सिख पुदी सिख फंसी का मतलब हो जाएगा चाप लूसी करना अटेंट रिवर और यो गणि किसी का फेवर जीतना कैसे करके यहां पर देखो आप ऐसे याद कर सकते हो कि साइकोफैन अगर कोई साइकोफैन है किसी का साइकोफेन तो वो क्या करेगा चाप लूसी करेगा तो वो उसका क्या करेगा चाप लूसी करेगा उस एक्टर की सब्सक्राइब करना अगला वह नमबर 556 देखेंगे symposium symposium का मतलब होता है official meeting symposium तो देखे symposium का जो है कोई निमोनिक नहीं बनाया तो इसको आप नोट कर ले जागा symposium को इसको हम last में याद करेंगे चुरे आगे देखिए अगला जो वड़ हो है synchronize synchronize का मतलब होता है to happen at the same time देखो सबसे पहले तो time को याद कर लो कि time time का जो root word होता है वह होता है crony देखो यहाँ पर chroni लिखा हुआ है हमने one word में भी याद किया है chronical यानि कि कालकरम समय से related जो जो crony word है na crony का मतलब क्या है वह related to time और यहाँ पर sim लगा हुआ है same sy same ठीक है sy sim तो sy m का मतलब सेम हो गया और crony का मतलब time हो गया तो synchronize का मतलब हो जाएगा एक ही समय पर होना यानि to happen at the same time चलिए आगे देखेंगे अगला जो word हो है tangible देखें टेंजिबल का मतलब होता है real which can be touched or experience यानि जिसको छुआ जा सके उसको हम बोलते है tangible तो तेंजेंट आपने पढ़ा होगा tangent क्या होता है तो tangent टेंजेंट का मतलब as-pers रेखा tangent को हिंदी में क्या बोलते है अस-pers रेखा बोलते है जो कि circle के area को यानि कि जो circle है इस circle के जो है इस पार्ट को छुआ करके निकलता है इसको हम tangent बोलते हैं इसको हम tangent बोलते हैं तो tangent का हम तो as-pers रेखा जिसको छुआ जा सके तो वहीं यहां पर tangible का मतलब है real which can be touch or experience श्री आगे देखेंगे अगला जो वर्ड है वह है टॉड्री टी एडबलू डी आरवाई जिसका मतलब होता है सस्ता एवं भड़कीला चीप और गौडी इसकी भी कोई निमोनिक नहीं बनिए तो इसको भी हम last में याद करेंगे इसको भी आप नोट कर लेजेगा देखेंगे नेक्स्ट वर्ड जो है वो है टमेरिटी टमेरिटी का मतलब होता है तेरे में इत्ती हिम्मत क्या हो जाएगा? प». Ouch आगे देखेंगे…चलिए आगे देखेंगे. तो ऐसे याद रखो temperate temperate का मतलब क्या होता है गुस्सा और कोई व्यक्ति अपना temper अगर खा जाए गुस्से को खा जाए पी जाए तो उसको कैसा व्यक्ति मानेंगे हम उसको Tempeptuous का मतलब होता है Full of a strong emotion यानि कि बहुत जादा क्या होना emotion से भरा होना देखो एक word है यहाँ पर Tempest T E M P E S T Tempest का मतलब क्या होता है तुफान तुफान होता है तुफान आएगा किसी के अंदर तो क्या हो जाएगा मतलब full of a strong emotion's हो जाएगा याना यानि कि उसमें वाइंट 664 लिखा हुआ है टेनमेंट टेनमेंट का मतलब होता है निवास अस्थान लाज utility divided इंटो अपार्टमेंट तो तो टेन मेंट अपार्टमेंट एन्य सेम वड लग रहा है टेनमेंट और अपार्टमेंट याद हो जाएगा आपको टेनमेंट और अपार्टमेंट अच्छली आगे देखेंगे अच्छा एक वर्ड शूट गया पर 663 भी देख लेंगे वो लिखा हुआ है क्या हमारा 663 में टेंडेंसस टेंडेंसस का मतलब होता है सपोर्टिंग और पार्टिकुलर अपीनियरन जेखेंगे दो वर्ड हहाँ पर देखेंगे एक तो देखे 663 में लिखा वयर टेंड़स्ट का मतलब होता है किसी का पक्ष लेना और प्लाःट इससी के प्रती जब हमारी जुकाव होती है तो हम उसको support करते हैं उसी के पक्ष में हम होते हैं तो उसी का root word बनाके meaning बनाए गया है tendencies जिसका मतलब होता है supporting a particular opinion चलिए tenement मैंने याद करवा दिया आपको compartment tenement याद रखेंगे चलिए आगे देखेंगे अग्ला जुवर्ट है हमारा 665 टर्स टी ए आर ऐसी ठीक है टर्ज टर्ज का मतलब होता है संचिप्त कोई concise ठीक है concise करना चोटा करना using few words अच्छा concise आपको नहीं याद है तो आप इसको याद के लिए कम साइज ठीक है concise कम साइज यानि कि कम कर देना किसी चीज के साइज को तो कम साइज जब आपको याद रहेगा आप देखें टर्स लिखा हुआ है ठीक है टर्स टर्स का मतलब क्या है संचिप्त तो आप ऐसे याद रखें समझे इसको कि लिखा हुआ टेरेसा आपको ऐसा अब बोल रहे है क्या सिर्फ टर्स का मतलब क्या संचिप्त कंसाइज यूजिंग फ्यू वर्ट्स यूज़ कर रहे हो तो इस तरह से आपको टर्स मिनिंग याद हो जाएगा थंपिंग थंपिंग असान चावटेज इसका मतलब होता है इंपॉर्टेंट ठीक है एक्स्ट् अगर ऐसे नहीं आद हो तो आप इसको थंडर और थंडर बोल थंडर का मतलब क्या होता है इन्द की आसमान से जो गड़गड़ाट की आवाज आती है अगर थंडर कहते हैं और थंडर बोल्ट का मतलब क्या होता है कि बिजली कड़कना और फ्लेस ओफ लाइटिनिंग एंड साउंड अवड़ दोनों याद्पिलिज देगा टीमेट भी आसान सा वड़ड़ होता है लेकिंग करेज और कावाड ली कावाड का मतलब भी डरपो अगर अगर देखेंगे अगला जो वर्ट है वह है टॉर्मेंटर का मतलब होता है सोसन करने वाला तो अरी सोसक ठीक है 671 में देखेंगे टॉर्मेंटर का मतलब होता है जिसके वजह से सब्रिंग सो परिसानी हो उसको है तो टॉर्मेंटर जो है आप इसकी कोई नीमोनिक नहीं बिए टॉर्मेंटर को भी उप लिख लेगा और अगला वड़ है टाउट, टाउट का मतलब दलाल होता है, असान सा वर्डे टाउट, ठीक है, एक ब्रोकर होता है, उसी तरह से ब्रोकर की जैसा same meaning इसका निकलता है, the act, the person, incurring, sale, or anything, जो भी एकती sale, sale को encourage करता है, लेन दिन का काम करता है, उसको हम क्या करते हैं, टाउट करते हैं, टाउट का मतलब क्या होता है, दलाल, याद रखेंगे, टाउट, अलाकि last में जो है, मैं include कर दूँगा, sentences भी, चाहे हो असान वर्ड हो, चाहे हो डिफिकल्ट हो, तो और भी ज़्यादा अच ट्राफिक का मीनिंग दो होता है, एक ट्राफिक जो ट्राफिक लग जाती है, जाम लग जाता है, और दूसरा होता है, illegal trade, ठीक है, मतलब अवैद तरह से जो बिजनस किया जाता है, उसको भी ट्राफिक बोलते हैं, गहर कानूनी चीज का वैपार, तो आप यहाँ पर नॉर सकते हो, illegal trade भी होता है, ठीक है, याद रखेगा, ट्राफिक का मतलब, चलिए, आगे देखेंगे, अगला जो वड़ हो है, ट्रेल, ट्रेल का मतलब रास्ता होता है, तो देखो, ट्रेल, आर फो रेल, ठीक है, लगा हो है न, ट्रेल, और रेल के लिए क्या करना, रास्ता बन धीरे-धीरे चलती है, बस इतना याद रखना है, और चाहिए जैसे चले, अस्पीर में चले लेकिना, आपको धीरे याद रखना है, नेक्स्ट है, ट्रेल, ट्रेल का मतलब गदार होता है, हम बोलता है न, टेरिरिस्ट, तो यहाँ पर ट्रेल है, आसान सा वड़ है, परसन तो वो कॉमा में चला गया, क्या चला गया, ट्रॉमा, कॉमा, वो कॉमा में चला गया, तो कॉमा में क्यों जाते हैं लोग, जब उसको सौक लगता है, इमोशनल सौक जब लगता है न, तब ही वो कॉमा में जाते है, तो ट्रॉमा का मतलब हो जाएगा, इमोशनल सौक, चलि याद रखेंगे इसको prison का मतलब क्या गद्धारी है नहीं याद रहे तो ऐसे याद रखेगा कि जो मुवी हो बादल मुवी में क्या होता है कि देखा होगा आपने बौई दवर की मूवी एक बादल मूवी उसमें क्या उसके पिता जी के पिता जी पर लिख दिया जाता है कि यहाद हो जाएगा आपको ट्रिंफ का मतलब होता है ग्रेट सकसे यह मुझे याद हुआ था मैंने स्टोरी पढ़ाई थी ठीक है एक 10th क्लास के स्टोरी यह है त्रिम्प औफ सरजरी उससे मुझे याद हुआ था ड्रिम्प औप सरजरी का मतलब होता मेरा हाथ फड़क रहा है तो उसी को बोलता है twitch any part of body making sudden a small movement उसको बोलता है twitch तो एक sound आती है देखना जब भी कोई फड़केगा हाथ बगरा तो एक sound आएगा twitch का ठीक है twitch sound आएगा तो उसी को बोलता है क्या body का फड़कना अगला है अगला जो वर्ड है हमारा वो है 681 यानि कि unanimous देखिए unanimous का मतलब होता है to agree or support together यानि कि सर्व सम्मती तो देखिए इसको ऐसे याद करो unanimous ठीक है unanimous तो अगर आपका कोई दुस्मन नहीं है तो सब आपके सम्मती में होंगे आप जैसे समझो कि कहीं पर meeting चलती है कहीं पर parliament में अगर आपका कोई enemy नहीं है कोई दुस्मन नहीं है तो सब ही तो आपके सम्मती में होंगे सब आपको support करेंगे तो unanimous का मतलब क्या हो जाएगा unanimous का मतलब agree और support together अगला जो वर्ड है वो है हमारा 682 देखिए uncanny जिसको हम कहीं नहीं पाएंगे उसको explain कैसे करेंगे तो uncahy uncanny तीक है यानि कि क्या हो जाएगा impossible to explain चलिए next word देखिए underprivilege underprivilege का मतलब होता है poor आसान सा word है privilege वर्ड अगर आपको याद होगा तो यह आसानीत याद हो जाएगा privilege का मतलब क्या होता है सुक्स विधा मिलना तीक है विसेश अधिकार मिलना तो और यहाँ पी क्या है poor है तो underprivilege poor याद रहेगा अगला है underestimate दो वर्ड है तीक है एक मैंने आपको याद करवाया था overestimate overestimate कर लेना यानि किसी भी चीज़ को ज्यादा माप लेना उसको हम क्या बोलते हैं overestimate कर लेना और किसी भी चीज़ को कम करके आखना उसको हम बोलते हैं underestimate करना तो हम बोलते हैं कभी भी अपने दुसमन को क्या मत करो underestimate मत करो यानि कि छोटा मत समझो छोटा मत आखो inferior मान लेना ठीक है understimate कर देना दूसरा है un-interested un-interested का मतलब होता है दिल्चस्पी ना होना not interested opposite, opposite interested का हम बोलते हैं कि क्या आप interested हो इसमें तो हम बोलते हैं नहीं हम भाई नहीं interested है तो हो जाएगा un-interested अगला वह है Unison, देखिए Unison का मतलब होता है एक साथ, टिक है, Two or more things happening at the same time, तो यूनिशन का मतलब याद रखेंगे, unity, sun, unity, sun, sun में क्या है, unity है, sun में क्या है, unity है, तो ये भी याद हो जाएगा, Two or more things happening at the same time, टिक है, एक साथ, चली आगे देखेंगे, Unruly, Unruly का मतलब होता है, Unyunt is Not easy to control, पर रूली का मतलब क्या हो जाएगा, control जो की rule में हो, control में हो, लेकिन Unruly लग गया मतलब, Uncontrol हो, चली आगे देखेंगे, अगला जो वड़ हो है, Upbeat, Upbeat का मतलब होता है, आसावादी, Cheerful, Optimistic, है न, Upbeat का मतलब, Optimistic मैंने बताया है, Optimistic का मतलब क्या होता है, आसावादी और Optimistic opposite क्या होता है, pessimistic, निरासावादी, तो यहीं यहाँ पर Upbeat लिखा हो है, Upbeat का मतलब क्या, आसावादी, आगे देखेंगे, Uproar का मतलब होता है, क्या करना, सोर सरावा करना, Allowed Noize of Disturbance, सब के सब यह सब आसान वर्ड़ है, देखिए, रोर का मतलब क्या होता है, जैसे स इस एदेर जो है, रोरिंग कर रहा है, यहीं कि Da 그럼, Uproar मतलब हल्ला कर रहा है, तो Uproar का मतलब क्या हो जाएगा, हल्ला करना, Noize करना, Uproot का मतलब होता है, जड़, जड़ को क्या कर देना, Up, यानि कि उपर कर देना, तो आपने क्या क्या-क्या जड़ को उखाड कर के, लिग वो है वेग, वेग का मतलब होता है और सपस्ट होना, not clearly और expressed, याद करना बहुत आसान है, गाड़ी इतनी वेग में निकली, कि मैं उसे clearly जो है उसका number plate नहीं देख पाया, तो याद रखेंगे कि गाड़ी इतनी वेग से निकली, कि मैं उसका number plate clear तरीके से नहीं देख पाया, तो not clearly expressed, अगे देखें, अगला जो वड़ है, वो है, वैले डिक्षन, वैले डिक्षन का मतलब होता है, a speech in which one says goodbye, यानि कि, विदाई भासर, ठीक है, दोनों वड़ को हम साथ में याद करेंगे, एक हमने हमारा सेक 92, और सेक 92, वैले डिट का मतलब होता है, परमानित करना, वैले डिटी होना, confirm, ratify, confirm या, ratify, और यहाँ पर क्या है, कि कोई वैक्ति जब जाता है, फेर वेल होता है, तो उसके फेर वेले में जो विदाई भासर होता है, उसे को वैले डिक्षन कहते है, तो देखो, ऐसे याद रखेंगे, जब किसी की वैले डिटी खतम हो जाती है, जैसे मालनों कि किसी की जॉब थी, दस साल की, बीस साल की, और बीस साल के बाद उसकी वैले डिटी कम हो गई, तो फिर क्या हो गया, कि उसको जो है, उसके लिए विदाई भासर गाया गया, तो वैले डिटी खतम होने के बाद ही तो विदाई भासर गाया जाती है, अगला ह वर्ड वह वेंडलिस्म का मतलब होता है crime of damaging property यानि कि सरकारी संपत्य को निकसान पहचाने वाला उसको हम कहते हैं वेनडाल को हम याद रखेंगे चंडाल से हैं जो चंडाल लोग होता है वही क्या करते हैं तो सरकारी प्रोपर्टीज है वहनी पहुंचाते हैं बसों में आग?!" अग चंडालिज्म चंडालिज्म चलिए आगे देखेंगे अगला जो बड़ है वह है वेल का मतलब होता है नकाव या घूंगट थिंग एक चुपाने का काम करना इसे भी चीज को फेस वगरा उसको हम कहते है वेल इसकी जो निमोनिक नहीं बनी इसको आपको है नोट कर लिजएगा कॉपी में उसके बाद है वेंजेंस और दूसरा है वेंजफुल दोनों का मतलब होता है रिवेंज बदले की भावना To have a strong desire to punish someone who has hurt one or one's dear ones और दूसरा क्या है revenge देखिए दोनों के पहले अगर आरी लगा दो आरी, revenge और revenge पूल तो दोनों का मतलब वही है revenge लेना, बदला लेना, कि क्या तो दोनों आसान सवर्ड है बिल्कुल दोनों के पहले आरी लगा दो बस venom, venom का मतलब जहर होता है, जहरीला, जैसे सांप वगरा क्या होता है, venomous होता है, जहरीले होता है, poisonous होता है तो venom का मतलब क्या हो जाएगा, जहरीला, और नहीं याद रहे तो ऐसे याद रखेगा कि वनों में जहरीले सांप पाया जाते है तो क्या दो जाएगा, उसके बाद है हमारा अगला word, वह है verbose, देखे, verbose का मतलब होता है, बातों से भरा हुआ, तेक है, using more words than necessary, यानि जितना necessary हो से ज्यादा word use करना, तो ऐसे याद करेंगी, हमारे जो boss है, तेक हमारे जो boss है, वो हमेशा जो है, बढ़ा चड़ा करके चीज seven words जो है, वह है, वेरिली, वेरिली का मतलब क्या होता है, सत्यता, या फिर in a complete truthful way, ठीक है, उसका हम सत्यता बोलते हैं, तो देखो यहाँ पर क्या है, हम ऐसे पढ़ेंगे इसको, verify करा ले, क्या करा ले, verify करा ले, तो बहुत जारे से document है, जो हमें क्या करवाना पड़ता है, verify करवाना पड़ता है, college में, university में, तो हम क्या बोलेंगे, क्या कर ले, verify करा ले, जितने भी document है, क्या करा ले, verify करा ले, तो वेरिले, वेरिले का मतलब क्या हो जाएगा, तो सत्यता, या फिर completely truthful way, चलिए, आगे देखेंगे, अगला जो बड़ है, वह है, vestige, vestige का मतलब क्य हुआ हुआ चीज, क्या बोलते हैं, कोई चीज बच गई है, तो ऐसे भी आद हो जाएगा आपको, और दूसरा अगर नहीं आद होता, तो vestige को यहाँ पर पढ़ो, investigate, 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 investigate में हम किसकी जाच करते हैं, तो जो कुछ चीजे, particles बच जाती है, जैसे dead body, कोई जला दी गई, किसी dead body को जला दिया गया, तो CID क्या करते हैं, उसके dead body में जो remains बचता है, उसकी जाच करते हैं, investigate करते हैं, तो vestige का मतलब क्या हो जाएगा, अवसेज, चलिए, अगला बड़ देखेंगे, veteran, veteran का मतलब होता है, a person who has a lot of experience, यानि कि ऐसा व्यक्ति जिसके पास बहुत सारा experience source का हम कहते है, veteran person, तो देखो, दो होते हैं, एक तो novice होता है, novice का मतलब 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 ह यानि कि यह जो वेटर है वो क्या है बहुत ज्यादा इसका मतलब experience चाहिए अच्छा वेटर है तो इसी के पास जो है इसको कहां भीजा जाएगा तो जहां पर बड़े लोग जो आएंगे फाइव का स्थार में वहां पर भीजा जाएगा कि जाओ वहां पर order ले लो तो नोव विकेरियस का मतलब होता है experience in one's imagination rather than directly तो देखो विकेरियस जो वर्ड है विकेरियस में आप देखेंगे यहां पर क्या है सीधे तौर पर नहीं की बात हो रही है मतलब परतिनिद्धी की बात हो रही है किसी चीज के लिए indirectly बात हो रही है तो विकेरियस को देखो विकेर अस we care आप आप ध्यान दिज हैं विकेर अस तो विकेर अस का मतलब कहा समझों कि मतलब आपका कोई friend है और क्या हो गया मतलब हम करेगा we care ओ के और तो यह क्या होगा इंडारिक्टली हम केर कर रहें तो एसे भी आप इसको याद कर सकते हैं बाकि आपको जैसे भी याद करना हो याद कर लेजेगा इसे चलिए आगे देखेंगे अगला जो वड़ हो है वीसस का मतलब होता है बुरा वाइलेंट और एग्रेटिव तो द we 하는 तूममें तूम में किया बहुत जासर विस का मतलब क्या होता है जहर विस मिंस जहर तो बोलते हैं ना तुममें तू बस पहुत जासी अगरसी पीडित या पीडिता भी बोलते हैं, तो victim का मतलब सताना, to treat someone in a cruel and unfair manner, अगला देखो क्या है, अगला जो वड़ है, वह है vigorous, vigorous का मतलब होता है energetic होना, ठीक है, उर्जावान होना, इसको मैंने हमेसे आपको याद करवा है वियागरा से, कि वियागरा के tablet लोग क्यों खाते है ताकि जो है energetic हो जाए थोड़ा, energy आजए, तो vigorous का मतलब याद रखेगा energetic और जावान, अगला जो वड़ है, वह है virtuous, virtuous का मतलब होता है having good moral qualities, जिसमें बहुत जदा moral qualities हो, अच्छा परतन हो, उसको हम क्या कहते हैं, virtuous कहते हैं, तो इसको याद करो virtuous हो है, तो किसी का वर्चस वो कब फैलता है पूरे विसमें, जब वो अच्छा होता है, जब वो good होता है, तभी तो उसका वर्चस हो जो है पूरे world में फैलता है, तो virtuous और वर्चस में, यानि कि नैतिक गुनवाला है, having good moral qualities, अगला जो वड़ है, वो है volatile, देखे, volatile 708 में देखेंगे, volatile का मतलब होता होता है छनिक, जो थोड़े दिर के लिए हो, likely to change suddenly, और तुरंत वो change हो जाए, तो वो little, volatile, वो little, वो little time के लिए था, टीक है वो क्या था, little time के लिए था, फिर वो change हो गया, तो volatile का मतलब क्या हो जाए, का likely to change suddenly, वो little time के लिए था, तीक है, आप इसको याद रखेंगे, अग बहुत ज़ादा है मतलब क्या बिनकुल भारी भर पर कम है जैसे एक हाथी है तो हाथी का volume का होता है बहुत ज़ादा होता है अगला है वाउ वी-o-w बॉ माउ का मतलब होता है कसम 106 europa मतलब क्या होता है कसम और इसका निमोनिक नहीं वाव की इसको आप लिख से जाएगा, वल्नरेबल, वल्नरेबल का मतलब होता है, prone to physical emotion या फिर emotional hurt, prone to physical या फिर emotional hurt, यानि कि किसी को आसानी से चोट पहुचाया जा सकता है, उसको vulnerable कहते हैं, तो देखो, इसको याद रखेंगे, भूलने से जो है उसके डॉक्टर्स जो यह होते हैं उसको गन लेके देते हैं अजब वो पकड़ा जाता है अमिर खान तो पुलिस वाले को बताते हैं कि गन जो है मैंने इसलिए दिये इनको इनको भूलने की बीमारी है और इनको जो आसानी से चोट पहुचा सकता है कोई भी तो इसलिए वल्नरेबल का मतलब होता है जिसको आसानी से जो है क्या पहुचाए जासके चोट चलिए आगे देखेंगे 712 में VIEY का मतलब होता है क्या करना competition करना to compete with other people to obtain something तो देखो भाई-भाई में competition भाई-भाई में क्या होना competition जैसे आपने पढ़ा होगा न असोक के बारे में असोका के बारे में पढ़ा होगा वेन का मतलब क्या होता है कमजोर हो जाएगा वीक हो जाएगा पेल हो जाएगा टायड लुकिंग हो जाएगा तो वेन को आप याद कर लिजिए ऐसे कि वन में ठीक है वन में अगर आपको कोई वन में छोड़ दिया जाए या फिर आप वन में अगर गुम हो जाए कहीं पर त तो वेन का मतलब क्या हो जाएगा? कमजूर तीक है? आगे देखेंगे. अगला जो है, वह है वेंडर लस्ट. वेंडर लस्ट अब बहुत असाने दोनों बड़ याद करना देखें. वेंडर का मतलब क्या होता है? इदर उदर भटकना. ये भी मैंने आपको याद करवाया है क कि Vendoring, Vendoring Parson, यानि की दर दर भटकने वना, LUST, LUST का मतलब क्या होता है, लालसा, तो गूमने की उस जिसकी इच्छा हो, लालसा हो, उसको क्या कहेंगे, वेंडर LUST कहेंगे, अगला वट है, which wholeheartedly, wholeheart का मतलब होता है, पूरे दिल से, तो WHOLE whole का मतलब भी होता है, पूरा, विटी का मतलब होता है using word in a clever manner, यानि कि वाग पटूता, बहुत यह बोलता है न, विटी answer, विटी answer का मतलब क्या, बहुत जादा जो है वाग चातुरे answer दिया है, मतलब विटी answer दिया है, टीक है, विटी का मतलब देखे, विट्स का मतलब भी बुद्धी होता है, टीक है, ड सब सब आसां से वर्ट है दुख सवरो और डिस्ट्रस कोई नीमोनिक नहीं है रेज का मतलब अभागा होता है यह सब याउन का मतलब हुथा है उभासी लेना तो हम बोलता है ना मुह से हमारी आवाज निकल जाते हैं तो हम याउन का मतलब उभासी लेना तो यह दोनों वर्ड जो है यह वाले वोज और रिच इसको जो है आप नोट कर ले जाएगा इसको हम लास्ट में देखेंगे और यहां पे जो अगला वर्ड है हमारा वो है यर्न देखिए क्या है यर्न यर्न का मतलब होता है क्रेव क्रेव का मतलब क्या लालसा किसी भी एक लालसा होती है, वह बहुत अच्छे खासे पैसे क्या कर ले, कमा ले, तो यर्म का मतलब क्या हो जाएगा लालसा, ठीक है क्रेव, और जो लास्ट वर्ड है इसका 722 वो है जिलस, जिलस का मतलब क्या होता है, उत्साही, इंथ्विस्टिक, कॉजिंग, एससाइटमेंट, द Z-E-A-L-O-U-S तो दोनों में confused नहीं होना है तो जयलस का मतलब यह तो हो जाएगा हमारा जलन लेकिन यह जयलस का मतलब उत्साही होता है इसको याद रखेंगे जयल से आने के बाद वो बिल्कुल क्या हो गया उत्साही हो गया अब उसको किसी बात का डर नहीं रहा बिल्कु कर लिए पूरे अब इसमें जितने भी वर्ट छूटे हैं या फिर जिसको जो है हम याद नहीं कर पाएं जिसकी निमोनिक नहीं बनी अब हम उसको देखेंगे sentence में use करके और याद करेंगे छोलेएं अब देखते हैं हमारे चूटे वे वर्ट स्कें जिनकी नीमोनिक नहीं बन पाई थी या फिर जिन यहां इस विडिंग इस वर्ड का मेनिंग जो है यह होता है जासे देखिए हमारा जो पहला बड़ जो चूटा था वह था 70 नंबर का एटेन्वेटेट और टेन्वेट का मतलब होता है सांथ करना किसी भी चीज को सांथ कर देना या फिर कोई प्रभाव को कम कर देना इंग्लिस मेनिंग इसका है तु काम और सूर देखिए संडेंज क्या है रिडिएशन फ्रॉम इज एटेन्वीटेड बाई और एट्मोसफेर और के अट्मोसफेर के वज़े से जो है सन का जो रिडिएशन निकलता है सं का जो radiation होता है उससे जो है सं के radiation को कम करने काम कौन करता है तो हमारा Earth का atmosphere उसी के बज़े से सं के classification होते हैं किरनों के कम हो जाते हैं और कम घातक होते हैं हमारे लिए तो attenuated का मतलब क्या होता है किसे भी चीज़ को सांथ कर देना या फिर प्रभाव को कम कर देना चेलिया न धूसरा जो वरड हमारा चूटा था वो था बैक बाइट का मतलब होता है चुगली करना पीट पीछे जो हम चुगली करते हैं to speak something at the back of someone तो उसी को हम क्या कहते हैं बैक बाइट करना कहते हैं आपने देखा होगा कॉलेजों में अस्कूल में बैक बाइट होते रहता है गाउं में मुहलों में तो वही आप लिखा हुए सेंटेंट टीनेज डॉल्स टेंड टू बैक बाइट इच अधर एंड टॉक मेस्वें दे आर विद अधर प्रेंट क्या करते हैं जैसे आप या प इसकी बुराइए कर रहे है क्या क्रहarta बैक बाइट कर रहे है है चुगली कर रहे है ठीक है तो इस तरह से आप जो इसको याद कर लेंगे और ध्यान में रखेंगे संटेंस को अगला है बिगेट का मतलब होता है पैदा करना तो ग्रो यह हमारा चूटा था वर्ड का मतलब उत्तराधिकारी होता है या फरी जनम देना चाता है पहलों की जना होता है तो तो आप इसको याद एसते हो benutल्त का मतलब क्या करना। पैदा करना अगला है commute commute का मतलब होता है यात्रा करना जो नीमित हो to make the same journey regularly तो देखे क्या है they commute between Kolkata and Bihar every day, मतलब कुछ ऐसे लोग है जो क्या करते है कि daily commute करते है, कहां से तो Kolkata से Bihar, पिर Bihar से Kolkata, उनका daily का ये journey है daily का ये काम है, तो याद हो जाएगा आपको commute का मतलब क्या करना तो यात्रा करना, ठीक है, commute मित क्या करना यात्रा करना, तो इस तरह से जो है, आप words को relate कर सकते हैं sentence बना सकते हैं, और आपको ये इस तरह से याद रहेगा, चलिए आगे देखते है next word जो हमारा अगला छुटा है वो है credential, credential का मतलब होता है योग्यता एवं अनुभाव तो देखो, credential जो word है इसका जो sentence में हम यूज कर सकते हैं कि he has the perfect credential for the job यानि उसके पास क्या है, एक perfect योग्यता है, इस job के लिए या फिर आप बोस सकते हो, he has perfect credential to make an officer, यानि कि एक officer बनने के लिए इसमें क्या है बहुत प्रफेक्ट जो है, योग्यता है योग्यता, अनुभाव आप बोसकते हो, तो credential का मतलब क्या होता है योग्यता और अनुभाव बाकि यहाँ पर भी always sentence है, इसको पढ़के जो है, आप इसको learn कर सकते है सीख सकते हैं, वर्ड का meaning अगला जो वर्ड हो है, curve देखे, curve का मतलब होता है, क्या करना अंकुस लगाना चेक करना, रेस्ट्रेंड करना, रोकना, अंकुस लगाना एक curve का meaning होता है तो sentence में आप इसको याद कर सकते हो जो ऐसे की, we can curve juvenile, juvenile का मतलब क्या होता है तो बाल अपराद, ठीक है बाल अपराद मतलब जो बच्चे अपराद कर देते हैं कम age में उसी को juvenile कहते है delinquency by education ठीक है, juvenile delinquency by education, यानि कि बाल अपराद को कैसे रोका जा सकता है तो या फिर बाल अपराद पर कैसे जो है अंकुस लगाया जा सकता है तो ये education के थूरू लगाया जा सकता है ठीक है, यानि कि आप educate करके जो है बाल अपरादियों को कम कर सकते है इस तरह से है, दूसरा जैसे आप sentence दे सकते हैं कि counseling acted as a curve on his violent behavior ये भी आप बोल सकते हैं उसके बाल बोल सकते है इसके put a curve on her spending यानि उसने जो है उसके spending पर यानि कि खर्च पर क्या लगाया अंकुस लगाया, रेश्टेन लगाया तो curve का मतलब क्या हो जाता है अंकुस लगाना कैसी भी चीज़ पर अगला जो है हमारा word वह है debunk ये 202 word है यानि कि 202 number का word है debunk का मतलब होता है कम महतवपूर्ण ठहराना ये के भी चीज़ को कम value देना कम महतवपूर्ण ठहराना तो देखे his theories have been debunked by recent research यानि कि उसकी जो theories थी वो हाल के research के वज़ा से क्या हो गई debunk हो गई मतलब कम महतवपूर्ण हो गई पहले महतवपूर्ण ठी लेकिन अब जो new research जो है theory पे theory पे research जो हो है उसने उसके theory को कम महतवपूर्ण बना दिया ऐसा ही तो होता है कि कोई भी theory अगर पहले प्रूब हो गई तो थो थोड़ा महतवपूर्ण होता है लेकिन जब उसके बाद उसी पे जब new theory आती है तो वो पहले वाला जो है कम महतवपूर्ण हो जाता है इस तरह से आप इसको याद कर सकते हैं अगला जो बड़ होए decimate decimate का मतलब होता है अगला जो बड़ था हमारा वो था decipher decipher का मतलब होता है किसी लिखित दस्तावेज को पढ़कर अर्थ को असपस्ट करना यानि कि किसी भी चीज को read करके जो है उसका sense clear करना उसी को बोलते हैं आप decipher देखो यहाँ आप लिखा हुआ है sentence में कि I can't decipher what is inscribed on the pillar यानि कि मैं नहीं describe कर सकता कि पिलर पर क्या लिखा हुआ है तो यहाँ पर decipher का मतलब क्या होता है किसी लिखित दस्तावेज को पढ़कर के clear करना यानि कि उसका जो है sense निकालना कि क्या लिखा हुआ है जैसे second sentence देखो can anyone decipher his handwriting क्या को इसकी handwriting को जो है पढ़कर पस्ट कर सकता है कि इसने क्या लिखा है यही सब है उगला देखेंगे 218 में deplorable deplorable का मतलब होता है granite very bad आप बोल सकते हो many of them live under deplorable condition यानि कि उन में से बहुत लोग अभी भी क्या है तो इस तरह से आप deplore का यूज कर सकते हो sentence में और आप इसको याद रख सकते हो अगला जो है desperate desperate का मतलब होता है किसी चीज के लिए क्या होना तीवर इच्छा होना तो यह आसान सा वड़ था desperate फिर भी मैंने इस पुलिया है और फैसर इंडस्ट्री इस ओल्वेश्ट टू इनवेट यानि जो फैसर इंडस्ट्री है वह innovation के लिए हमेंसा क्या रहती है क्या होना चाहिए निव्यशन होना चाहिए इनवेटीव तरीका वह अपनाते हैं कुछ नया करने आप याद रहेगा अगला जो वर्ड है देस्पिकेबल अनप्लेजेबल होता है का मतलब भी देखे डिस्पिकेबल जो वर्ड्नमबर वो है 223 जिसका मतलब होता है अनप्लेजेट कौजिंग a strong feeling of dislike, आप ये भी बोल सकते हो, it's a despicable the way he treats those kids, यानि ये बहुत क्या है, unpleasant है, मतलब घ्रिनास पर्द है, कि वो इस तरीके से उन बच्चों को treat करता है, इस तरह से भी आपको जो है despicable का मेनिंग याद हो जाएगा, अलाकि ये भी आसान सा वर्ड है, despicable, ये भी बहुत बार आपने newspaper में, या फिर news बगरा में सुना होगा, अगला जो वर्ड हो है, dis impact, dis impact का मतलब होता है, जहाज से उतरना, या फिर कहीं पर bus से उतरना, dis impact का मतलब, जैसे यहाँ पर sentence मैंने लिखा है, कि the passengers dis embarked from the night flight, यानि passenger किस से उतरे, तो night flight से उतर गए, तो dis impact का मतलब होता है, किसी भी flight से उतरना, train से उतरना, बस से उतरना, आगे देखेंगे, drowsy, drowsy का मतलब होता है निंद्रालू, यानि कि जो अभी पूरे तरीके से जगा ना हो, मतलब आध्या नीन्द में हो, उसको हम पोलते हैं drowsy, तो देखो, I feel drowsy after lunch everyday, यानि कि हमेशा लंच करने के बाद जो है, मैं drowsy feel करता हूँ, मतलब निंद्रालू, ठीक है, मुझे नीन आती है, मैं निंद्रालू feel करता हूँ, दूसरा है, what a drowsy summer afternoon, यानि कि summer देखा होगा, चैसे अभी गर्मियां आ रही है, तो गर्मी में हमेशा कैसा आलस का अनुभाव रहेगा, लगेगा हमेशा सोय रहूँ, तो drowsy का मतलब हो जाएगा sleepy, अगला जो वर्ट है 247, वो है, ecstasy, ecstasy का मतलब होते है, authentic hussy, तो देखो क्या है, my father was in ecstasy when I won my scholarship, यानि कि मेरे पिता जी क्या थे, बहुत ज़्यादा खुस थे, जब मैंने क्या जीता, scholarship जीता, तो इस तरह से आपको ये याद रहेगा, next है effigy, effigy का मतलब पुतला होता है, this effigy is decorated with old newspapers and firecrackers, यानि जो ये पुतला है, किससे decorated किया गए, जैसे रावन का पुतला होता है न, तो रावन का पुतला, कुमकरन का पुतला किससे decorate किया जाता है, तो newspaper वगरा से, पटाके वगरा से, firecrackers का मतलब पटाके होता है, उन 305 305 में जो वर्ट है वह है फार्स F-A-R-C-E देखेंगे आपर फार्स का मतब होता है तमासा के जैसी घटना यानि आप इसको absurd event भी बोल सकते हो an absurd absurd का मतब बेतुका होता है तो an absurd event तो देखो no one had prepared anything to meeting no one had prepared anything so the meeting was a bit of a farce यानि कि किसी ने भी meeting के लिए preparation नहीं की थी सयारी नहीं की थी इसलिए meeting कैसा हुआ तो बिल्कुल तमासे के जैसा हुआ absurd event हुआ किसी ने complete preparation की ही नहीं थी तो meeting कैसा होगा बिल्कुल absurd होगा next जो हमारा word है वह है fox pass देखे fox pass का मतलब होता है समाजिक गलती talking business देखें यहां पर क्या लिगा और talking business at dinner is a fox pass in France France में जो है dinner के table पे business की बाते करना जो है समाजिक गलती फॉक्स पास है तो fox pass का मतलब हो जाएगा समाजिक गलती चले आगे देखेंगे अगला जो वड़ है वह है फ्लेयर फ्लेयर का मतलब होता है भड़कना फ्लेयर मिंस क्या हो जाएगा भड़कना तो इसको याद रखेंगे sentence हमारा बनेगा a gust of wind made the candle's flare यानि कि एक हवा का जोका होता है ठीक है गस्ट of wind का मतलब हवा का जोका एक हवा का जोका जोका जो है क्या कर सकता है तो candle को भड़का सकता ह यानी कि क्या कर सकता है और भी ज्यादा उसको भड़का सकता है, बढ़ा सकता है, तो flare का मतलब कैं होता है भडकना, ठीक है, flare में भडकना, आगे जो वट है, 336, 36 में दिया हुआ है क्या, कि geris, geris का मतलब होता है, बहुत अधिक रंगीन हो ना, लगेंग का मतलब overbright हो जाना या फिर गॉड़ी हो जाना थीक है याद रखेंगे overbright और गॉड़ी यानि उसने अपने shirt के अंदर जो है एक गैरिस T-shirt पहना है मतलब कहांता है चम्कीला सा जो है ती-sert पहना है अपने shirt के अंदर जो बहुत जादा गौड़ी है, गौड़ी का मतलब भी क्या होता है, ओवर ब्राइट, चमकीला, अगला वर्ड जो है, वह है हैरी, हैरी का मतलब होता है, परेशान करना, और इसका लगता है, मैं भूल गया sentence दिखना, ठीक है, तो हैरी का मतलब परेशान करना याद रखेंग the old man hobal along with the aid of his stick, aid की मतलब सहायता, add का मतलब क्या हो जाएगा, सहायता, help, तो old man जो है कैसे चल रहा है, तो अपने stick की सहायता से जो है, चल रहा है, तो hobal का मतलब क्या होता है, लंगला करके चलना, ठीक है, चलिए, आगे देखेंगा, आगले जो वड़े होग है, इंबेसल को हम जो है, use करेंगे sentence में, इसका भी जो है मैंने नहीं किया है, ठीक है, तो ये भी देख लेंगे आप, इसका भी, इंबेसलिक मतलब मुरुकता, ठीक है, फुलसनेस जो है, हो जाएगा, तो इसका भी जो है, आपको से use कर लेना, चलिए, आगे देखें, immutable, immutable का मतलब हो नहीं कर सकते हैं यागे देखेंगे के इनकर का मतलब होता है कुछ अपीर अनुभाव करना तो आप कुछ ऐसा बुरा अनुबाव करना जैसे घाटा तो घाटा हमारे लिए बुरा फीलिंग है अच्छा फीलिंग तो होगा नहीं तो इनकर का मतलब और इसको ऐसा निमॉनिक बनाना चाहिए तो आप ऐसे याद कर सकते हैं कि हर कोई इंकार करता है घाटा सहने से एक जाता है और आगे देखिए लिए मो का मतलब होता है कुचल देना का मतलब करता यसे घास को क्या किया जाता है तो उसी का यहाँ पर मिनिंग है M-O-W-M-O का मतलब क्या होता है कुचल देना तो देखो क्या लिखा हुआ है early so early mo early so so का मतलब होता है बोना जैसे हम बोते हैं धान वगरा बोते हैं सबजिया वगरा बोते हैं तो उसी को son कहते हैं s-o-w-n so so early so early mo यानि कि जल्दी से क्या करो बून दो और जल्दी से क्या करो काट लो या फिर कुचल दो वही है चाहें आपर देखेंगे और भी but if you but if your men attack we shall move them down बस्ता में यहां पर बोला जा रहा है सेंटेंस में तो हम क्या करेंगे हम भी उन्हें कुचल करेंगे ऐसा सेंटेंस में लेकिन इसका जो यूज होता है वह होता है घास वगएरा पिड़ पॉदों को कुचलने काटने के अगला जो बड़े हुए है अपसेसिव का मतब होता है तीवरी इच्छा और इसकी जो है सेंटेंस नहीं लिखी गई है अगला जो है पैन पैन का है का मतब कठिक खाना प्सक्राइब पाइन का मतबशना करनाई अगला जो है फाइफ और लेटिद देखेंगे वरड़ जो है वह पार्चट पार्चटट का मतब होता है सुखा अलाकि मैंने इसकी निमोनिक आपको बताई थी कि छेद जी कि बहुत लंबी कहानी भी मैंने सुनाई थी दुबारा जो सुनाने जिरुवत नहीं है बाकि सेंटेंट देखेंगे यानि उसने अपने सुखे होटो तक जो है क्या वाटर बोटल को मतलब ले गया हो तो क्यों ले गया ताकि उसके होट क्या उसके गीले हो सके तो इस तरह आप इसको याद कर सकते हैं बाकि देखेंगे पेक पी ए सी के पेक का मतलब हलका चुम्मन होता है तो ही गेव हर अब फ अगला जो word है वो है perceiver देखे, perceiver जो word है perceiver का मतलब होता है महनत करना, मुस्किलों के बावजूती तो perceiver जो है ऐसा हम बोलेंगे कि you will need to perceiver if you want the business to succeed अगर आप business में सफल होना चाहते हो, तो आपको महनत करना होगा मुस्किलों के बावजूत पुर तो persevere का मतलब क्या होता है महनत करना Persistent आसान सा word है ये Persist Persist का मतलब क्या होता है जारी रहना Persist means जारी रहना ठीक है तो ये आसान सा word है जिसका मतलब होता है continue last Last तक बिल्कुल continue रहना जारी रहना So if the symptoms ध्याद दो सुनिएगा If the symptoms persist, consult to doctor अगर symptoms अगर जारी है किसी भी बिमारी के तो आपको क्या करना चाहिए डॉक्टर से जो है consult करना चाहिए अगला जो वर्ड है हमारा वह है 534 में देखेंगे परस्पाई है देखें परस्पाई है का मतलब होता है पसीना बहाना कि felt hot यानि उसे जो है गर्मी मैसूस हुई and awkward and started to perspire और वो जो है पसीना बहाने लगा गर्मी के वज़े से अगला देखेंगे 548 में जो वर्ड है वो हमारा है pressing प्रेसिंक प्रेसिंक का मतलब होता है जहां पे वाइलेंस यानि उसका जुकाव जो है वाइलेंस की तरफ है उसका जुकाव बोलते हैं ना इंट्रेस्ट होना जुकाव होना तो प्रोक्लिविटी का मतलब भी जुकाव होता है अब प्रोपेंसिटी का मतलब भी जुकाव होता है हाला कि प्रोपेंसिटी का निमोनिक मैंने आपको बताया था और आपको याद भी हो गया होगा he has a propensity for drinking too much alcohol यानि कि उसका जो जुकाव है कि इधर ज्यादा बढ़ गया तो drinking too much alcohol मतलब सराब ज्यादा पीने लगा हुँ अगला देखेंगे रैपट रैपट का मतलब तालमेल होता है आसान दावड़े ठीक है उसके उसी काओं कहता है रिकैल्सेट हों से बनांग डन्की को उत्थ से जाना जाता है तो तौर पर जाना जाता है या पर दूरसा सेंट्रैंज देखेंगे गारुणि वर्सिंट्य ती जो बाहर आकर के परदर्शन करते हैं उनको क्या किया उन लोगों को इसको रिवीजन कर लेना है देख लेना है वीडियो को तो आपको यह याद रहेगा अगला है रेन र टाइट रेन रकते हैं यानिकि एक लगाम रखते है चैले आगे है रिपरकुर्शन कर परीनाम तो what repercussion will the war have on the economy यानि economic पे जो है वार का यानि युद्ध का क्या परिनाम होगा तो हमेशा जब कहीं पे क्या होता है युद्ध वगरा होगा तो परिनाम जो है बुराई होगा एकनॉमिका अगला जो है वो है रेपगनेंट रेपगनेंट का मतलब होता है निरासा जनक निरासा जनक आप इसको बोल सकते हैं वर्ड नम्मर जो है 598 जिसका मतलब अनप्लेजन्ट बहेवियर और पीलिब भी होता है यानि मुझे क्या लगता है कि तुम्हारा जो बहेवियर है वोमन के यानि इन महिलाओं के प्रती वो क्या है रेपगनेंट है यानि कि अनप्लेजन्ट है निरासा जनक है हलाके मैंने इसकी निमोनिक आपको बताए थी कि पग से याद रखना है आपको पग वाले खुत्ते से उसके वाद है रस्पाइट असा वर्ड है रस्पाइट का मतलब बचाओ होता है यानि कि बहुत जादा जो आपको पेइन हो रहा है उससे जो है आपको यह टेदेगा रिलीफ देगा यानि की बचाओ कर देगा टेम्परोरी के लिए तो respite का मतलब क्या होता है, बचाओ, salvation अगला वर्ड है, salvation भी मैंने आपको याद करवाया था, कि church में क्या किया जाता है, यानि कि संकट हर लिया जाता है, जैसे किसी अगर पे भूत हो, किसी पे आत्मा हो, तो उसी process को, जो भूत हटाने वाला process जो होता है, चर्च में, उसी from salvation कहते हैं, तो Christian hope and pray for salvation, चलिए, आगे देखेंगे, असकम, असकम का मतलब होता है, गंदगी, और there was green असकम over the pond, यानि कि pond में तालाब में आपने देखा होगा, तालाब में सैवाल वगरा हो जाता है, काई वगरा जम जाती है, तो गंदा देखता है वो, तो असकम का मतलब क्या होता है, तो गंदगी, the, there was a green असकम over the pond, यानि कि pond में क्या है, बेल्कुल green, green से क्या है, असकम है, यानि कि गंदगी है, अगला वड़ है, सैंबले का मतलब होता है, बुरी हालत में, the fighting reduce the city to assemblies, आप इसको बोल सकते हैं, या पर, की, जो fighting है, fighting reduce the city to assemblies, यानि कि बुरी हालत में छोड़ दिया पूरे city को, याना, तो सैंबले का मतलब क्या होता है, बुरी हालत में, एक होता है, हमारा अगला जो व business matter, यानि वो इतना सुरूड है, धूरत है, कि उसको उस पे जो है, business matters में trust नहीं किया जा सकता, ठीक है, उस पे जो है, business matters में trust नहीं किया जा सकता, और shroud, shroud का meaning होता है, छिपाना, hide करना, it looks like a man wrapped in a shroud, यानि कि shroud में क्या है, ऐसा लग रहा है, एक man को जो है, wrap करके छुपा दि की जो आरी है, अगला जो है, slay, slay का मतलब होता है, हत्या कर देना, murder कर देना, तो will you slay a man because he is the victim of fear, क्या तुम क्या कर दोगे, क्योंकि he is the victim of fear, यानि क्या है, यह victim है, आगे देखें कि solace का मतलब दिलासा होता है, मतलब किसी को confront देना, दिलासा देना, comfort देना, confront नहीं, comfort किसी को comfort देना, किसी को जो है, आराम देना, दिलासा देना, condolence देना, क्या, उसे को बोलते है, हम solace, तो देखो, music or music was a great solace to me during this period, मतलब music मेरे लिए क्या थी, तो music मेरे लिए जो है, एक solace था, solace का मतलब कहा है, वो मुझे क्या कर रहा था, तो comfort दे रहा था, जब मैं कि दिलासा मिलना था, ascom का मतलब छट पटाना होता है, एक movie से भी बताया था, कि movie आय थी, 1978 में ascom, तो उसमें भी जो है, दिखाये गया है, ascom का meaning क्या है, I print, so I pretended everything was fine and tried not to ascom, मतलब pretend का मतलब दिखावा करना, कि मैंने दिखावा किया, कि सब कुछ क्या है, बढ़िया है, अ अगला जो बड़े हुआ है, सबस्टेंसल, सबस्टेंसल का मतलब होता है, वक्तव्य को प्रमानित करने का मतलब है, यहाँ पे, कि किसी चीज को सपोर्ट करना, ठीक है, क्लेम करना, तो देखो, the company receive a सबस्टेंसल government subsidy, यानि कि उसको क्या है, गवर्मेंट का सपोर्ट है, कि इस एक कमपनी को, तो यह भी आपको जो है, इस तरह से याद रखने है, सब्टर फ्यूज का मतलब होता है, कुछ हासिल करने का गलत तरीका, तो जर्नलिस्ट और यूज सब्टर फ्यूज, जर्नलिस्ट क्या करते हैं, कि कुछ भी जो है, न्यूज माटीरियल वगर लाने क लिए कुछ भी गलस दिखा देते हैं, देखा होगा आपने न्यूज में, कि कुछ भी जो है, वो दिखा देते हैं, बारबर स्थूरी में, जूर से भी अपने आपसे मंघणत कानियां जोड़ करके जो है, वो कानी बना देते हैं, ताकि टी आर्पी वड़े, तो उसी को साथ बहुत ज़दा है और सल्टरी यानि कि उमस भरा है सिंपोजियम का मतलब होता है विचार गोस्थी सिंपोजियम में विचार गोस्थी का मीनिंग जैसे मीटिंग वगरे के बात होती है तो आप यहाद रखे का आगे में इसकॉलर से सबके सब कहां है हैं सब के सब प्रेजेंट हुए कहा सिंपोजियम में यानि की मीटिंग में कहा से तो all over the country ठीक है all parts of the country all over the country आगे देखेंगे चीप भी बोल सकते हो तो आप इसको याद रखेंगे आगे देखेंगे थंपिंग इंप्रंट होता है महत्रपून होता है इसार है जहार मैजुरेटी से जीता जैसे सब्सक्रategoria कि से मेसार इरग सब्सक्रापे सब्सक्राइब जैसे में धधाए ये यह मारकना पहला है, आगे धेखेंगे एक जो Tormentor का मतलब होता है सोसक, Tormentor means सोसक याद रखेंगे, ठीक है, तो देखो क्या है, Tormentor का जो English meaning वो समझेगा, कि one who causes suffering, तो इसको भी जो है आप देख लिजेगा, sentence का बना लिजेगा, Twitch, Twitch का मतलब होता है फड़कना, जैसे हमारे body का parts फड़कता है, Twitch करता है, I filter twitch at my sleeve, ठीक है, तो ऐसा समझो कि जब भी हमारी body फड़कती है, तो Twitch की एक sound आती है, तो ऐसे आपको याद रह जाएगा, Twitch का मतलब फड़कना, बाकि जो है, वो है हमारा wheel, देखिए, V-E-I-L, wheel का मतलब होता है नकाब या घूंगट, तो after the ceremony, the bride lifted up her wheel to kiss her husband, यानि कि bride ने क्या किया, अपना घूंगा ठटा है, अपने husband को क्या करने के लिए, किस करने के लिए, मतलब ceremony के बाद, तो इस तरह से आप इसको वेल को याद रखते है, जिसका मतलब होता है नकाब, उसके बाद है वाव, वाव का मतलब होता है कसम, फिट्टू का वाव to abstain from alcohol, smoking या फिर sex, उसने जो है कसम खाई किया मैं क्या नहीं करूंगा, alcoholic drink नहीं लोगा, abstain का मतलब होता है परहेज करना, abstain means किसी चीज़ से परहेज करना, तो उसने कसम खाया कि वो कभी भी alcoholic drink नहीं करेगा, smoking नहीं करेगा, अगला जो अध है वावान, वावान का मतलब होता है, कमजोर, weak, she gave वान a smile, या फ व इन वन का मतलब कंजोर वीक भी बोल सकते हो तो यह होता है इसका मेनिक अगला वोज वूज का मतलब होता है दुह तो एक अपने सारे जुख यानि वोज बता होता है अभागा तो गंदे कपड़ पहने तो इस तरह से बना करके याद तो नहीं कर सकते लेकिन आप ध्यान में आपका मेनिंग रह जाएगा कुछ देर के लिए तो एक्जाम से हमारे हम आरे Total शाब 22 वड हमने देख लिए जो वडशूते थे वह भी देख लिए और इस तरह से वीडियो पूरी ख़तम होती है तो वीडियो अगर आपने यह उवीडियो देख लिना तो आपके लिए तो झो है तालीीो बनती हैwnież आपने पूरी वीडियो देख किये हैं तो आते ही है एक्जाम में डेफिनेटली आते हैं एक्जाम में अपसेट भी लगाओगे तो आपको यहां से वर्ट्स मिल जाएंगे तो आपको याद हो गए वीडियो को जो है आप यह वीडियो कॉंप्लीट कर ली उसके बाद थी कंटे बात भी तुरंत बाद ही टुरन्थी बनाके अपलेटार दूंगा और आप इसको यहीज़ी-णाउलोड करेंगा से टेलीग्राम का लिंक में दे दूँगा और अगर टेली घ्रम नहीं भी खुले सब्सक्राइब so चैनल का नाम है तो आप वाहाँ पेढ़े में तो आपको आपकी पडियुए अजीए टब ड्रे चाहिए किये वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल तो नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मैं अगले वीडियो में, तब तक लिए बाइगे